हेलो स्टूडेंट्स, मैं यतेंद्र उपाध्याय टीम CLC से फिर से आपका स्वागत करता हूं। तो आज का अपना जो बायो DTS number 7 था, है ना, उम्मीद है आप लोगों ने अच्छा किया होगा। हम लोगों ने पूरा प्रयास किया कि इसमें आपके जेनेटिक्स और इवोल्यूशन के NCERT based जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उनको इसमें कवर किया जाए, और पूरा इस चीज़ का भी ध्यान रखा गया है कि इसमें कोई क्वेश्चन जो वो रिपीट ना हो। हम लोगों ने मैक्सिमम प्रयास किया है कि पूरा का पूरा जो टॉपिक्स हैं NEET के अकॉर्डिंग ये जो 180 क्वेश्चन है वो कवर करें, है ना। और उम्मीद है आप लोगों ने अच्छा किया भी होगा। फिर भी अगर कोई डाउट आपका रहा है तो हम लोग इसको वन बाय वन यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। और आपको इस डिस्कशन के दौरान जो है NCERT के अंदर भी आप लोग देखते जाएं कि कहाँ पे ये लाइनें जो वो लिखी हुई है ना, जिससे आपको NCERT भी साथ साथ क्लियर होती जाए अगर आप लोगों ने वो कोई पर्टिकुलर लाइन वहाँ से मिस की है, ठीक है। तो करें शुरुआत, आओ फिर। तो अपना <clears throat> सबसे पहले 1 से जो 90 क्वेश्चन है उसमें आप लोगों ने जेनेटिक्स की बात करेंगे, और उसके बाद में 91 से 180 तक हम लोग जो इवोल्यूशन वाला टॉपिक है उसके क्वेश्चन कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, why does an elephant always give birth to baby elephant? कि एक एलिफेंट हमेशा एक बेबी एलिफेंट को ही जो है जन्म क्यों देता है? या हम लोग कहें कि एक मनुष्य जो है उसके बच्चे उसकी तरह ही नजर आती। कोई भी जीव हो, कोई भी प्रजाति हो, उनके जो जीव हैं उनकी संततियां उनकी तरह नजर आती है, तो ऐसा क्यों? तो बिल्कुल अंडरस्टूड सी बात है ये कि ये सब जो है वो जीन लेवल पर नियंत्रित होता है, और जनकों से उनके जो संततियां हैं उनके अंदर 99% से भी ज़्यादा जो जीन है वो सिमिलर जाते हैं, और ऐसा इसी वजह से होता है। कुछ डिफरेंस उनके अंदर ज़रूर होता है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर वगैरह जो है वो उन्हीं अपने जो जनक है उनकी तरह ही होती है। कुछ डिफरेंस जो होता है वो वेरिएशन की कारण होता है, जो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के दौरान जब होमोलोगस क्रोमोसोम के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में जो जीन एक्सचेंज होता है उस वजह से क्रिएट होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लोग देखें कि सबसे पहला ऑप्शन है कि there are inherited trait that transfer from parents to progeny, ठीक है। They are 99.9% same as that of parent, only 0.1% is differentiated. और यही कारण है जिसकी वजह से जो है जो संततियां हैं वो अपने जनकों के समान नजर आती है। जैसा ये क्वेश्चन, ये जो लाइन है वो NCERT के अंदर ही आपको सबसे पहले ही पेज के ऊपर ही जेनेटिक्स के अंदर पूछी हुई है, ठीक है ना। तो कुछ वंशागत होने वाले लक्षण जो जनकों से उनकी संतति में स्थानांतरित होते हैं वो 99.9% जनकों के समान होते हैं, केवल 0.1% ही उनके अंदर भिन्नता पाई जाती है। तो ये जो है आपको पूछा हुआ है और उसी के ऊपर ये क्वेश्चन जो बना हुआ है। बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं कि it is due to inheritance of all acquired variation From parents to their progeny, कि ये जनकों से संततियों में सभी उपार्जित विभिन्नताओं की वंशागति के कारण होता है, और ऐसा नहीं होता है। सभी उपार्जित जो वेरिएशन है, विभिन्नताएं हैं, वो अगली पीढ़ी के अंदर नहीं जाती। आप लोग जानते हो, केवल वही वेरिएशन जनकों से अगली पीढ़ी में जाती है जो कोई पर्टिकुलर जीव अपनी जनन कोशिकाओं के अंदर जो है उपार्जित करता है। सोमेटिक सेल वाली जो वेरिएशन वो अगली जनरेशन में नहीं जाती, क्योंकि जनन कोशिकाएं ही, जर्मिनल सेल ही गैमेट्स का निर्माण करती है, ठीक है ना। तो ये वाला स्टेटमेंट वो रॉन्ग हो गया। थर्ड वाला देखें, due to certain environmental factor, ऐसा कुछ नहीं है। ड्यू टू मतलब कुछ वातावरणीय कारणों के कारण ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं होता है। हाँ, जीन की जो अभिव्यक्ति है वो एनवायरनमेंट पे जरूर डिपेंड करती है, लेकिन जो जीन्स जनकों से संततियों में जा रहे हैं वो इसको नियंत्रित करते हैं। फिर due to genetic makeup of female gamete only, कि ऐसा जो है वो केवल मादा जो है उसके जो युग्मक के अनुवांशिक संगठन के कारण ही होता है, ऐसा नहीं है। ऐसा जो है वो दोनों ही जनकों के जो युग्मक हैं उन की वजह से जो ट्रेट है वो अगली जनरेशन के अंदर, मतलब उनकी संततियों के अंदर जाते हैं। क्योंकि आपको पता है कि जैसे ह्यूमन की हम लोग अगर बात करें, हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम है, तो 23 जो है वो नर से आते हैं और 23 जो है वो मादा से आते हैं, जिसके अंदर 22 पेयर ऑटोसोम बनते हैं और जो 1 पेयर फीमेल में एलोसोम का XX है और मेल के अंदर वो XY allosome की फॉर्म में स्थापित होता है, ठीक है ना। तो केवल एक जनक नहीं, दोनों के गैमेट की वजह से ऐसा होता है। तो इसके अंदर आंसर अपना हो जाएगा फर्स्ट, ठीक है। चले आगे, अगला क्वेश्चन देखिए, given below is a list of some pair of contrasting trait in pea plant with some blanks। यहाँ पर जो पी प्लांट है, जो मटर का पादप है, उसके कुछ लक्षण जो वो दिए हुए हैं और उनके साथ ही कुछ जो है खाली जगह भी इसके अंदर रखी गई है और उन्हीं को आपको पहचाना कि वहाँ पे क्या आएगा। और आपको पता है कि मेंडल ने मटर के ऊपर जो एक्सपेरिमेंट किए थे उसके अंदर 7 जो है लक्षणों को उन्होंने लिया था और 7 लक्षण के अंदर आपको पता है कि हर लक्षण के जो है दो अल्टरनेटिव जो ट्रेट पाए जाते हैं, दो अलग अलग उनके जो है वो विशेषक होते हैं। जैसे मैं कहूँ कि हाइट जो है, ऊंचाई की अगर बात करें तो उसमें टॉल भी होते हैं, उसमें डॉर्फ भी होते हैं। इस तरीके से मेंडल ने 7 करेक्टर लिए और शुद्ध जो किस्में थी वेराइटी वो कितनी होगी, 14। तो उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे बात करनी है कि जो 7 ट्रेट है उसमें कौन कौन से वो ट्रेट है, कौन सा डोमिनेंट है, कौन सा रिसेसिव है, और इसके अलावा एक चीज हमने इसके अंदर और ऐड की है जो एक्स्ट्रा आपको याद भी रखनी है कि ये जो 7 ट्रेट मेंडल ने जिन पर वर्क किया था पी प्लांट में क्रॉस के दौरान, ये कौन से गुणसूत्र पे है, ये कौन से गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं, तो वो सब हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। आपको याद रखना है कि यहाँ जो क्रोमोसोम नंबर 1, 4, 5 और 7, ये जो क्रोमोसोम नंबर है इन पर ये जो 7 लक्षण वो पाए जाते हैं, जिसके अंदर क्रोमोसोम नंबर जो 1 है इसके ऊपर 2 लक्षण के जीन होते हैं, क्रोमोसोम नंबर 4 जो है उस पर 3 लक्षणों के जीन हैं, और क्रोमोसोम नंबर 5 जो है उस पर 1 लक्षण का है, और क्रोमोसोम नंबर 7 पर भी 1 लक्षण का जीन पाया जाता है। जैसे क्रोमोसोम नंबर 7 है तो उसके ऊपर सीड शेप, बीज का जो आकार है उसका जीन पाया जाता है, गोल या झुर्रीदार, राउंड या रिंकल्ड। क्रोमोसोम नंबर 5 की अगर हम लोग बात करें तो वहां पर जो पोड है उसके कलर से संबंधित जीन होगा, और क्रोमोसोम नंबर 4 की अगर बात करें तो उसमें हाइट, फ्लावर पोजीशन और जो पोड शेप है उसके जीन होते हैं, और क्रोमोसोम नंबर 1 जो है उस पर सीड कलर और फ्लावर कलर के जीन होते हैं, ठीक है ना। और इसके अलावा अगर हम लोग देखें कि जैसे सीड शेप की बात करें तो उसमें डोमिनेंट है राउंड और रिसेसिव जो है वो रिंकल्ड, गोल प्रभावी है और झुर्रीदार अप्रभावी है। फ्लावर कलर की बात करें तो उसके अंदर पर्पल डोमिनेंट होता है, बैंगनी प्रभावी है, और व्हाइट जो है उसके अंदर रिसेसिव होता है। इसी तरीके से टॉल डोमिनेंट है, ड्वार्फ रिसेसिव है। इसी तरीके से एक्सियल फ्लावर पोजीशन डोमिनेंट है और टर्मिनल जो है वो रिसेसिव है। इसी तरीके से पोड शेप की बात करें तो फुल इन्फ्लेटेड डोमिनेंट है और कॉन्स्ट्रिक्टेड जो है सिकुड़ी हुई वो रिसेसिव होती है। और इसी तरीके से अगर हम लोग उसके पोड कलर की बात करें तो वहाँ पर जो है ग्रीन जो है वो डोमिनेंट है और येलो जो है वो रिसेसिव है। और इसके अलावा एक कलर और रहा है सीड वाला, सीड कलर वाला, और सीड कलर के लिए अगर हम लोग देखें तो वहां पर येलो डोमिनेंट है और जो ग्रीन है वो रिसेसिव है। येलो और ग्रीन दो जगह है, येलो और ग्रीन दो जगह है, जहां पर एक जगह येलो डोमिनेंट है और एक जगह येलो जो है वो रिसेसिव है। तो कहां पर येलो डोमिनेंट है तो आपको याद रखना है कि सीड कलर की बात करें तो येलो डोमिनेंट है, और अगर येलो डोमिनेंट है सीड कलर के लिए और जो ग्रीन है वो रिसेसिव है। और इसके अलावा अगर हम लोग पोड कलर की बात करें तो वहां पर येलो जो है वो रिसेसिव है और वहां पर ग्रीन जो है वो डोमिनेंट होता है, ठीक है। तो इस इंफॉर्मेशन के साथ हम लोग अगर इसको देखें तो जैसे यहाँ पर करेक्टर है सीड शेप, पहला करेक्टर, तो सीड शेप के लिए अगर देखें तो राउंड डोमिनेंट है, तो फर्स्ट के अंदर क्या आना चाहिए, रिंकल्ड, और क्रोमोसोम नंबर 7 पर उसका जीन पाया जाता है। ओके, फ्लावर कलर उसमें डोमिनेंट के अंदर आपको पूछा है और रिसेसिव में दिया हुआ है व्हाइट, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आना चाहिए, पर्पल या वॉयलेट। और क्रोमोसोम नंबर जो है फ्लावर कलर का, आपको पता है सीड कलर और जो फ्लावर कलर है उसका जो जीन है वो गुणसूत्र संख्या क्रोमोसोम नंबर 1 पर पाया जाता है। ठीक है, फिर आगे देखिए पोड सेल, ये फुल है और रिसेसिव ट्रेट यानी ये होगा आपका कॉन्स्ट्रिक्टेड। ठीक है, और क्रोमोसोम नंबर 4 वहां पर दिया हुआ है। फिर यहां पे देखें कि यहां करेक्टर आपको पूछ लिया है और इसके सामने दिया एक्सियल और ये पूछा हुआ और क्रोमोसोम का नंबर पूछा है। एक्सियल इसका मतलब है ये फ्लावर की पोजीशन की बात कर रहा है, फ्लावर पोजीशन, और एक्सियल है डोमिनेंट है तो इसका मतलब टर्मिनल जो होगा वो क्या होगा, रिसेसिव होगा। ठीक है, और गुणसूत्र संख्या फ्लावर पोजीशन के लिए आपको पता है कौन सी है, 4। ठीक है, तो इन ऑप्शन के साथ अब हम इसको फिलअप करते हैं। तो फर्स्ट में क्या आना चाहिए, रिंकल्ड दिया है। फिर सेकंड में क्या आना चाहिए, वॉयलेट दिया है। फिर थर्ड में क्या आना चाहिए, फर्स्ट दिया है। और फिर फोर में क्या आना चाहिए, कॉन्स्ट्रिक्टेड दिया है। और फिर फिफ्थ में क्या आना चाहिए, फिफ्थ है फ्लावर पोजीशन, ये भी दी हुई है। और फिर सिक्स्थ में क्या आना चाहिए, टर्मिनल दिया है। और लास्ट में 7 के अंदर क्या आना चाहिए, 4, ये भी दिया है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 2 जो है उसका आंसर हो गया फर्स्ट। ठीक है, इसमें एक एक्स्ट्रा चीज जो हम लोगों ने ऐड की है वो है क्रोमोसोम नंबर, ये आपको जरूर याद रखना है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है उसके अंदर अपना आंसर हो गया फर्स्ट। चले आगे। ओके, अब आपको पता है कि मेंडल ने जो पी प्लांट था उस पे अपने जो एक्सपेरिमेंट किए थे, तो उसमें सबसे पहले उसने अपनी एक्सपेरिमेंट टेक्नोलॉजी के अंदर लगातार सेल्फिंग से प्योर वैरायटी उत्पन्न की, शुद्ध किस्में प्राप्त की लगातार स्वपरागण से। और इस तरीके से उसने जो है वो 14 प्योर वैरायटी जो उत्पन्न की। उसके बाद उसने जो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट वाले जो वैरायटीज थी उनमें जो है हाइब्रिडाइजेशन कराया, और उसके बाद में जो उनको संतति मिली बार बार उनके अंदर सेल्फिंग की गई। समझ रहे हो? अब एक बार में कितने ट्रेट मेंडल ने क्रॉस के लिए यूज किए? एक लिया तो मोनोहाइब्रिड है, दो लिया तो डाई हाइब्रिड है, तीन लिया तो डाई हाइब्रिड है। तो यहां पर आप लोग देखें कि when a cross is made between two parents with respect to two character then it is called। दो करेक्टर के लिए बात की जा रही है और दो करेक्टर के लिए हो जाएगा डाई हाइब्रिड क्रॉस। ठीक है, तो दो करेक्टर की बात हो रही है तो दो करेक्टर के लिए आपको पता है डाई हाइब्रिड क्रॉस है, तीन होता तो ट्राई हाइब्रिड, चार होता तो टेट्रा हाइब्रिड, है ना। दो करेक्टर मान लो, जैसे एक हाइट ले लिया और एक सीड शेप ले लिया, ठीक है, और दोनों की जो जीन है वो अलग अलग क्रोमोसोम पे है। जैसे इस पे हाइट वाले जो जीन के एलील है वो मौजूद है, एक और क्रोमोसोम है उस पर मान लो सीड शेप वाले, तो ये प्योर लिया, और दूसरी तरफ small t small t small r small r, तो यहाँ पर भी small t small t and small r small r। इस तरीके से दो शुद्ध जनक इन्होंने लेते हुए दो करेक्टर की एक साथ वंशागति का जो है वो अध्ययन किया, जिसको डाई हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। और आपको पता है कि इनसे जो गैमेट बनते हैं, तो गैमेट जब भी बनता है तो आपको पता है कि होमोलोगस क्रोमोसोम जो उसे एग्रीगेट होते हैं, इसकी बात हम लोग आगे करेंगे। तो एक क्रोमोसोम एक गैमेट के अंदर टी एलील के साथ आएगा और उसी गैमेट में एक क्रोमोसोम कैपिटल आर के साथ आ गया, तो बनने वाले सारे गैमेट इस प्रकार के हो गए। इसी तरीके से यहाँ पर भी यही हुआ, स्मॉल टी के साथ और स्मॉल are के साथ, तो एक गैमेट ये हो गया, और इनके फ्यूजन से जो F1 प्राप्त हुई, तो capital T small t capital R small r F1 प्राप्त हुआ ना। तो ये आप लोगों ने रिवाइज भी किया होगा, आगे हम लोग इसकी क्वेश्चन भी अभी डिस्कस कर रहे हैं। ये तो सिंपल पूछा था कि दो क्रॉस है तो क्या होगा, डाई हाइब्रिड। ठीक है, चले आगे। ओके, अब यहाँ पे एक जीनोटाइप दे रखा है पेरेंट्स का और उनमें क्रॉस करा रखा है। उसके बाद में पूछा है कि प्रोजेनी जो है उसके अंदर क्या जो है रेशियो प्राप्त होता है। चलो देखते हैं। तो यहाँ पे एक है कि from a cross the genotype capital B capital B capital C capital C capital B small b capital C small c capital B small b small c small c and small b small b small c small b, ये किस रेशियो में प्राप्त होता है। तो सिंपल सा है क्वेश्चन, आपको जीनोटाइप लिखना है। अगर आपकी प्रैक्टिस है तो आप लोग इसको तुरंत भी कर सकते हो ट्रिक के थ्रू। तो आप लोग देखें कि यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पे कितना हेटेरोजाइगस है, यहाँ पर एक हेटेरोजाइगस है, और जब भी एक हेटेरोजाइगस होगा तो आपको गैमेट के निर्माण के लिए फॉर्मूला पता है 2 की पावर n वाला, और n जो है वो नंबर ऑफ हेटेरोजाइगस होता है, मतलब विषम युग्मजी की संख्या, हेटेरोजाइगस की संख्या। आपको पता है कि कोई भी जो होमोलोगस क्रोमोसोम होता है उसमें किसी लोकस पर मतलब वो स्थान जहां पर जीन पाया जाता है उसको लोकस कहते हैं, और उसमें जो किसी पर्टिकुलर जीन का लोकस होता है वो बिल्कुल आमने सामने होता है। तो यहाँ पर जो जीन है वो अपनी दोनों कैपिटल फॉर्म में भी हो सकता है, कैपिटल बी कैपिटल बी, या फिर दूसरे लोकस पे स्मॉल बी फॉर्म में भी हो सकता है। तो कह सकते हैं कि ये जो जीव है, ये वाला जो जनक है P1, जैसे इसको बोल दिया P1 और ये है P2। तो P1 कितने लोकाई के लिए विषम युग्मजी है, P1 कितने लोकाई के लिए हेट्रोजाइगस है। तो P1 मतलब पेरेंट 1 जो है वो एक लोकाई के लिए हेट्रोजाइगस है। जैसे यहाँ पर B नहीं लिया है, यहाँ पर इन्होंने जैसे C लिया है तो हम लोग C को दिखा देते हैं, B को कैपिटल दिखा देते हैं, ये लो। और एक और क्रोमोसोम है उस पर एक तरफ कैपिटल C है और उसके सामने जो लोकस है उस पर स्मॉल c है। तो आप लोग देखिए कि P1 जो है वो एक लोकाई के लिए हेट्रोजाइगस है और एक लोकाई के लिए होमोजाइगस डोमिनेंट है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर n की वैल्यू क्या रखेंगे हम लोग, 1। तो यहाँ पर दो गैमेट बनने हैं, कैपिटल B capital C और capital C sorry capital B capital C और कैपिटल बी स्मॉल सी। और यहाँ पर आप लोग देखिए यहाँ पर भी एक ही हेट्रोजाइगस है, तो यहाँ पर भी n की वैल्यू 1 रखेंगे तो दो गैमेट बनेंगे, एक तो बना कैपिटल बी कैपिटल सी और एक बना आपका स्मॉल बी कैपिटल सी। तो capital B capital B capital C capital C capital B small b capital C capital C capital B capital B capital C small c और कैपिटल बी स्मॉल सी और कैपिटल सी स्मॉल सी। तो आप लोग देखें कि <clears throat> capital B capital B capital C capital C ये वाला चार, ये देखो 1/4 ये है, 1/4 ये है, और ऐसा क्या और है, ऐसे और नहीं है तो 1/4 ये है, और ऐसा कोई और है, ऐसा भी कोई नहीं है तो 1/4 ये है। इसका मतलब है कि यहाँ पर जो है तो चार जाइगोट आपको प्राप्त हुए हैं, इसके अंदर चार में से एक ऐसा होगा तो 1/4, ठीक है। उसके बाद में ये वाला देखिए, capital B small b capital C small c, क्या ऐसा कोई है, ये रहा capital B small b capital C small c, कितना, चार में से एक, तो हम लोग इसके लिए लिख देंगे 1/4। थोड़ा सा यहाँ पे मैं कलर चेंज कर देता हूँ, तो ये वाला जो है वो कितना हो जाएगा 1/4। इसके बाद में कैपिटल बी स्मॉल बी ये रहे, लेकिन स्मॉल सी स्मॉल सी है क्या, कैपिटल सी स्मॉल सी है लेकिन स्मॉल सी स्मॉल सी नहीं है, यानी ये जीरो है, ये नहीं है। उसके बाद में small b small b small c small c है क्या, ये भी नहीं, यानी ये भी जीरो है। यानी इस तरीके से इसका जो रेशियो है वो हमें क्या प्राप्त हो गया, 1:0:0। ठीक है, तो आंसर क्या जाना चाहिए आपका? आंसर हो गया 4। बात समझ आई आपको? ये मैंने उन बच्चों के लिए यहाँ पे पूरा सोल्व करके बताया जो इसको जिनकी प्रैक्टिस कम है, जिन्होंने पढ़ रखा है। तो इस तरीके से आप लोग ऐसे क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। बाकी आप लोग एक चीज देखें कि यहाँ पर जो है एक ही जनक के पास स्मॉल सी है, दूसरे जनक के पास तो स्मॉल सी है ही नहीं। इसका मतलब है कि इस प्रकार के तो आने ही नहीं है ना, small c small c small c small c। तो ये तुरंत पता लग गया आपको। ये वो है ट्रिक वाली बात जिससे आप लोग तुरंत क्वेश्चन करें। अगर संतति में होमोजाइगस रिसेसिव फॉर्म में जो है स्मॉल सी स्मॉल सी तभी तो आएगा ना जब दोनों जनकों के अंदर कम से कम एक स्मॉल सी हो। यहाँ पर एक P1 में तो स्मॉल सी एक है, लेकिन P2 में तो दोनों ही कैपिटल सी है ना। इसका मतलब है कि प्रोजेनी के अंदर कोई भी ऐसी प्रोजेनी नहीं होगी जिसके अंदर स्मॉल सी स्मॉल सी फॉर्म में जो है वो जीनोटाइप आए। इससे ट्रिक से हमें तुरंत भी पता लग गया और हम लोग जो हैं इस आंसर तक जान सकते हैं कि 0 0 एक ही ऑप्शन के अंदर आ रहा है, ठीक है ना। तो ये चीज आपको क्लियर होगी कि 0 0 एक ही ऑप्शन के अंदर है और वो है 4। बाकी 1 1 भी एक तरीके से मैं समझा देता हूँ आपको। जैसे एक तरीका तो ये हो गया करने का, और दूसरा तरीका आप लोग इसको लिखें ऐसे, capital B capital B capital C small c capital B small c और कैपिटल सी कैपिटल सी, ठीक है। और उसके बाद में इसके लिए देखो कि capital B capital B capital C capital C. अब मेरी बात सुनो कि P1 और P2 इस प्रोजेनी के अंदर ये जो capital B capital B form आई है, ये इस जीन के जो दोनों एलील हैं एक एक P1 और P2 से इसके अंदर वंशागत हुआ है। इसका मतलब है कि यहां पर जो है इस कैपिटल बी कैपिटल बी से एक बी आया है, तो कैपिटल बी कैपिटल बी और यहां पर आप लोग देखें कैपिटल बी स्मॉल बी, इन दोनों की वजह से इस जीनोटाइप के आने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो आप लोग देखिए इसके अंदर स्मॉल बी को छुपा दें तो small capital B capital B capital B capital B, यानी ये हो गया 1/2, क्योंकि दूसरे जो दो होंगे वो क्या होंगे, कैपिटल बी को छुपा दो, capital B small b capital B small b, 1/2 वो है। लेकिन हमें इन दोनों से ये जो चाहिए वो कितना आएगा, 4 में से 1/2, 1/2। भाई देख लो ना आप लोग, इसको मोनो हाइब्रिड में कन्वर्ट कर दो, कैपिटल बी कैपिटल बी और वहां पर कैपिटल बी स्मॉल बी। हम लोगों ने इसको मोनो हाइब्रिड में चेंज कर दिया। आपको इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जब प्रैक्टिस होगी तो तुरंत आप लोग ऐसे क्वेश्चन कर जाओगे। अब अब आप लोग देखिए कि इन दोनों जीनोटाइप की वजह से प्रोजेनी में इस जीनोटाइप की संभावना है। देखो कैपिटल बी कैपिटल बी आने की probability 1/4, capital B small b 1/4, capital B capital B 1/4, capital B small b 1/4, यानी ये तो हो गया 1/2 और ये हो गया 1/2। तो इन दोनों से इसके आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी 1/2। इतने बात समझ आई? ओके, बिल्कुल यही तरीका आपको यहाँ पर भी अपनाना है इनके लिए कि दोनों जनक P1 और P2 जो हैं उनसे प्रोजेनी के अंदर कैपिटल सी कैपिटल सी आने की प्रोबेबिलिटी। तो आप लोग देखिए कि इस बार हमें कैपिटल सी कैपिटल सी चाहिए तो हम लोग स्मॉल सी को छुपा देते हैं, यानी capital C capital C capital C capital C 1/2, small c capital C small c capital C 1/2। इसका मतलब है इसके आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी 1/2, और दोनों की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई कर दो तो इसका मतलब है ये आ गया 1/4। 1/4 हम लोगों ने चेकर बोर्ड से भी नॉर्मली सिंपल तरीके से चर्चा भी की थी, और इस तरीके से भी आप लोग ऐसे क्वेश्चन के लिए सीधे जा सकते हो। दूसरा इसको भी हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं हेटेरोजाइगस वाला, चलो वो भी आपको मैं बता देता हूँ। देखो अब capital B small b capital C small c, तो ये कैपिटल बी स्मॉल बी जो है इन जनकों से इनके अंदर वंशागत हुआ है। भाई कैपिटल बी इस जनक से इसमें आया है और स्मॉल बी इससे आया है, क्योंकि इसके पास तो कैपिटल बी है नहीं। तो आप लोग देखें हमें कैपिटल बी स्मॉल बी चाहिए, इसका मतलब है इस बार हम इसको छुपा देते हैं कैपिटल बी को, तो capital B small b capital B small b 1/2, क्योंकि 1/2 जो होंगे वो क्या होंगे, capital B capital B capital B capital B. भाई यही देख लो ना, कैपिटल बी कैपिटल बी इससे बनने वाले गेमेट, इससे बनने वाले वो gamete capital B small b, तो capital B capital B capital B small b capital B capital B capital B small b, तो 1/2 1 ये तो हो गए 1/2 और ये भी हो गए 1/2। तो हमें यही चाहिए था। और इसी तरीके से आप लोग देखें कि इनसे भी हमें पता लग गया, हमें कैपिटल सी स्मॉल सी चाहिए तो देखें capital C small c capital C small c, यानी ये भी आ गया 1/2। दोनों की प्रोबेबिलिटी को, प्रायिकता को हम लोग गुणा कर देंगे तो ये आ गया 1/4, यानी आपका 4 में से 1। चीज समझ आई? चले आगे चलो, और इसको आप लोग इससे भी समझ सकते हैं। अगला जो बाकी के जो जीरो आ रहे हैं उनके लिए एक बता देता हूँ, दूसरा अपने आप क्लियर हो जाएगा। जैसे capital B small b small c small c, ये देखो अब ये इसकी बात करते हैं, ये देखो कि कैपिटल बी कैपिटल बी और कैपिटल बी स्मॉल बी, इन जीनोटाइप से प्रोजेनी में इसकी यानी प्रायिकता है ना, तो इसको छुपा देते हैं। तो capital B small b capital B small b यानी 1/2 प्रोबेबिलिटी तो P1 P2 से इस जीनोटाइप की होगी, हेटेरोजाइगस बी, ठीक है। फिर स्मॉल सी स्मॉल सी देखो, यहां से स्मॉल सी आ गया, लेकिन यहां से स्मॉल सी आने के लिए जरूरी है ना कि यहां पर स्मॉल सी हो। इसका मतलब है कि यहां पर स्मॉल सी स्मॉल सी वाला जीनोटाइप नहीं आएगा, यानी ये जीरो, यानी ये हो गया जीरो, ये ऐसा जीनोटाइप वाली प्रोजेनी यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो सिंपल वे में आपको मैंने ये चीज़ जो है वो समझा दी। इन्हीं चीज़ों को एनसीईआरटी ने मोनो हाइब्रिड डाई हाइब्रिड की जो थ्योरी लिख रखी है उसमें इसी चीज़ को समझाया हुआ है प्रायिकता के साथ। चीज़ समझ आई? ऐसे क्वेश्चन आगे और भी हैं, चर्चा करते हैं उनकी और क्लियर हो जाएगा। बड़े आगे आओ। ओके, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना। जो भी लैंग्वेज वाले क्वेश्चन हो उसमें जो लैंग्वेज दी हुई है आप लोग सॉल्व करते वक्त उसके अंदर जो लिखा है उसको लिखते जाएं, उसके बाद उसको सॉल्व करें। जैसे आप लोग देखिए कि ड्वार्फ पी प्लांट एक बोना पादप है, और बोना पादप है इसका मतलब उसका जो जीनोटाइप है वो क्या है, स्मॉल टी स्मॉल टी। एक बोना पादप है और a dwarf pea plant was treated with gibberellic acid, plant growth hormone gibberellic acid, जिसके छिड़काव से पादप की जो लंबाई है वो बढ़ जाती है। It grow is a pure tall pea plant. और एक और पादप है जो लंबा है और वो प्योर है, तो उसका जीनोटाइप ये होगा। और इस पे जब जिब्रेलिक एसिड का छिड़काव किया गया तो इसका जो फिनोटाइप था वो प्योर टॉल प्लांट की तरह हो गया। इसका जो फिनोटाइप था वो बिल्कुल इसकी तरह हो गया। फिर आगे क्या पूछा है, if treated plant is crossed with a impure tall plant the genotypic ratio of F1 is likely to be, कि अगर हम लोग इस उपचारित पादप का क्रॉस एक अशुद्ध लंबे, एक हेट्रोजाइगस कंडीशन वाले लंबे पादप के साथ कराएं तो क्या जीनोटाइपिक रेशियो आएगा। तो आप लोग देखिए कि भले ही इसका फिनोटाइप जो है वो इसके समान हो गया, लेकिन इसका जीनोटाइप बदला गया। जिब्रेलिक एसिड के छिड़काव से क्या इसका जीनी प्रारूप बदला? नहीं, इसका जीनी प्रारूप अब भी वही है जो जिब्रेलिक एसिड के छिड़काव से पहले था, यानी स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी अब भी इसका जीनोटाइप है स्मॉल टी स्मॉल टी। इसका क्रॉस ऐसे लंबे पादप से किया गया है जो क्या है, इम्प्योर, यानी कैपिटल टी स्मॉल टी। देखो लिखा है if treated plant is crossed with impure tall plant, इसका मतलब है कि अब इससे जो गेमेट बनेगा वो बनेगा स्मॉल टी, और इधर से जो गेमेट बने एक तो बना कैपिटल टी और एक बना स्मॉल टी। तो देखना capital T small T small T small T, यानी एक 1:1 1:1, 50% प्लांट टॉल होंगे और 50% जो प्लांट होंगे वो ड्वार्फ होंगे। 50% पादप लंबे और 50% जो पादप होंगे वो बौने होंगे। तो ऐसा ऑप्शन आप लोग इसमें देखें 1:1, तो आंसर हो जाएगा फोर्थ। ठीक है ना। देखो यहां पर एक तरीके से ये जो कंडीशन है इसको जो है फिनोकॉपी भी कह सकते हैं, जिसमें जीनोटाइप भिन्न है लेकिन फिनोटाइप जो है वो समान है। जैसे आप लोग देखें कि इसका जीनोटाइप अलग है और इसका जीनोटाइप अलग है, लेकिन जिब्रेलिक एसिड के छिड़काव के बाद में दोनों के फिनोटाइप जो है वो समान है, दोनों ही टोल है, इसको बोलते हैं फिनोकॉपी। ठीक है, इसी तरीके से एक जीनोकॉपी भी होती है जिसमें जीनोटाइप तो समान होता है लेकिन फिनोटाइप अलग अलग होता है। जैसे मोनोजाइगोटिक ट्विन होते हैं, मोनोजाइगोटिक ट्विन जो एक ही जाइगोट के डेवलपमेंट से बनते हैं। जैसे मोनोजाइगोटिक ट्विन है, 44 क्रोमोसोम 44 क्रोमोसोम और प्लस XX plus XX, दोनों बहनें हैं और दोनों का जीनोटाइप समान है, लेकिन एक मान लो अफ्रीका में रह रही है और एक ऑस्ट्रेलिया में रह रही है, तो दोनों जगह पर्यावरण परिस्थितियां बदल गई, तो दोनों जगह जब एनवायरनमेंट बदला तो वहाँ पर जो जीन है उनकी अभिव्यक्ति बदल गई। क्योंकि आपको पता है कि किसी भी जीव में किसी फिनोटाइप के लिए जो शर्तें हैं होना, कि किसी जीव में किसी पर्टिकुलर फिनोटाइप के लिए सबसे पहले जरूरी है जीन हो, उसके बाद जरूरी है उस जीन की अभिव्यक्ति हो फिनोटाइप के लिए, और उसके बाद तीसरा जरूरी है उस जीन की अभिव्यक्ति के लिए, उस जीन के एक्सप्रेशन के लिए एक उचित, एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट उसको मिले। जब तक जीन को अभिव्यक्ति के लिए, एक्सप्रेशन के लिए एनवायरनमेंट, पर्यावरण नहीं मिलेगा, तब तक वो अपनी अभिव्यक्ति नहीं देता है। मतलब उसका अनुलेखन नहीं होगा, उसका अनुवादन नहीं होगा, तो प्रोटीन नहीं बनेगी, और प्रोटीन नहीं बनती है तो फिनोटाइप नहीं आएगा।
समझ रहे हो? तो यहाँ पर ये दोनों बहनें जब अलग अलग क्षेत्रों में रहने के लिए चली गई तो वहां पर अलग अलग एनवायरनमेंट उनको मिले, तो अलग अलग एनवायरनमेंट में उनके अंदर अलग अलग जीन की अभिव्यक्ति हुई, तो उनका थोड़ा सा फिनोटाइप बदला। लेकिन क्या वो जीन दोनों के अंदर नहीं थे? वो जीन दोनों बहनों में है, लेकिन अभिव्यक्ति किसी पर्टिकुलर जीन की, जैसे कोई जीन एक्स है उसकी अभिव्यक्ति ऑस्ट्रेलिया में भी, और कोई पर्टिकुलर जीन वाई है उसकी अभिव्यक्ति अफ्रीका में भी, क्योंकि अलग अलग जगह पे उनको एनवायरनमेंट मिला, तो थोड़ा सा वहां पर फिनोटाइप उसके अंदर बदला। इसको बोलते हैं जीनोकॉपी। जीनोकॉपी में जीनोटाइप सेम होता है, फिनोटाइप अलग होता है, और फिनोकॉपी के अंदर जीनोटाइप सेम होता है और फिनोटाइप जो है वो जीनोटाइप अलग होता है और फिनोटाइप क्या होता है, सेम होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो जिब्रेलिक एसिड वाला कॉन्सेप्ट है वो फिनोकॉपी से भी रिलेटेड है, है ना। तो कभी आपके सामने ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आपकी। चले आगे। तो जिब्रेलिक एसिड के छिड़काव से भले ही इस बौने पादप का फिनोटाइप बदला, लेकिन उसका जीनोटाइप वही रहेगा। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ओके, ये वाला जो क्वेश्चन है वो अपने एनसीईआरटी के अंदर आप लोग मेंडल की एक्सपेरिमेंट टेक्नोलॉजी है वहां पर आप लोग देखिए पूरा फिगर दिया हुआ है, और जो पूरा फिगर वहां पे दिया है तो आप वहां पे आप लोग देखिए कि भले ही पी प्लांट जो है वो बाइसेक्सुअल फ्लावर वाला है, द्विउभयलिंगी जो पुष्प उस पे होते हैं, लेकिन एक्सपेरिमेंट के दौरान एक पादप को एज ए फीमेल यूज किया गया, एक माता के रूप में, एक मदर पेरेंट के रूप में, और एक पादप को as a male parent use किया गया। तो जिस जनक को as a female parent mother जनक के रूप में इस्तेमाल किया गया, उस पादप के फ्लावर जो है उसके एंथर को जो है मैच्योरेशन से पहले हटाया जाता है। तो इमेस्कुलेशन की जो प्रक्रिया है वो फीमेल पेरेंट जो है उसकी की जाती है, न कि मेल पेरेंट की। इसका मतलब है कि फीमेल पेरेंट जो है उसके जो एंथर है उनको हटाया जाता है, ठीक है। और उसके बाद में एक प्रक्रिया होती है डस्टिंग, जिसके अंदर जो मेल जनक है उसके पोलन ग्रेन को जो फीमेल जनक है उसके स्टिग्मा पर ट्रांसफर किया जाता है। तो ये एनसीईआरटी का डायग्राम है जिसके अंदर इस तरफ आप लोग देखिए पूरा नामांकन एनसीईआरटी ने कर रखा है। तो ये तो जो है वो मेल जनक है, मेल पेरेंट, और ये वाला जो है वो फीमेल जनक है, फीमेल पेरेंट।
तो आप लोग यहाँ पे देखिए कि select an option which is correct explanation of the given figure, कि इस फिगर का जो करेक्ट जो स्पष्टीकरण है वो कौन सा है। तो यहाँ पे देखिए कि emasculation of selected female parent plant, बिल्कुल सही है कि जो मादा जनक है उसका इमेस्कुलेशन किया गया है, है ना, कि चयनित मादा पैतृक पादप का इमेस्कुलेशन। आप लोग एनसीईआरटी में देखें कि उसके अंदर यही चीज समझाई हुई है। और फिर दूसरा ऑप्शन क्या है कि emasculation of selected male parent plant, नहीं, इसका इमेस्कुलेशन नहीं हो रहा है, इसके तो जो पोलन ग्रेन है इस तरफ ट्रांसफर किए जा रहे हैं। ये जो फ्लावर है इसके एंथर को आप लोग देखिए इस डायग्राम में एंथर को हटाया जा रहा है और इस फ्लावर, ये जो फ्लावर है वो फीमेल जनक की तरफ है, तो ये वाला आपका यहाँ पर रॉन्ग हो गया है कि चयनित नर पैतृक पादप का इमेस्कुलेशन हो रहा है, ऐसा नहीं है। फिर dusting of pollen grain from selected female, कि जो सेलेक्टेड फीमेल है उसकी तरफ से डस्टिंग हो रही है, कि चयनित मादा पादप से प्राप्त पराग कणों को चयनित नर पादप पर ट्रांसफर किया जा रहा है। क्या डस्टिंग इस तरफ हो रही है? नहीं, डस्टिंग की डायरेक्शन तो ये है कि इस तरफ ये जो चयनित नर है, सेलेक्टेड मेल है, इसके पोलन ग्रेन इस तरफ ट्रांसफर हो रहे हैं। इसका मतलब ये वाला कथन भी यहाँ पर गलत हो गया। तो फिर ऑप्शन अच्छा 4 क्या दे रहे हैं, बोथ 1 एंड 3, कि पहला और तीसरा दोनों से ही नहीं, तीसरा तो गलत है, तो ये भी हम लोग नहीं लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 6 के अंदर फिर आंसर क्या जाना चाहिए, फर्स्ट। ठीक है, चले आगे। तो क्वेश्चन नंबर 6 के अंदर आपका आंसर हो गया 1, क्योंकि इमेस्कुलेशन जो सेलेक्टेड फीमेल पेरेंट का हो रहा है, सेलेक्टेड मेल पेरेंट का नहीं हो रहा, और डस्टिंग जो है, dusting of pollen grain from selected female नहीं। ये कब सही होता, जब यहाँ पे लिखा होता कि dusting of pollen grain from selected male, अगर यहाँ पर मेल होता तब ये सही होता कि चयनित नर पादप से प्राप्त पराग कणों को चयनित मादा पादप पर स्थानांतरित करना या छिड़कना, तब ये सही होता। बात पहले पढ़ी, समझ में आई, चले आगे। तो इसको एक बार एनसीईआरटी में इसके लिए जो फिगर दिया है आप लोग उसको एक बार दोबारा से अच्छे से देखें। ओके, तो यहाँ पर एक क्रॉस दिया गया है और इस क्रॉस के बाद आपको दो अलग अलग क्वेश्चन जो वो पूछे गए। ठीक है, तो बात करते हैं। यहाँ पर आपको एक चीज समझनी है कि P first और P second वो यहाँ पर क्या है, ये जनक के लिए, ये ब्रैकेट में लिख भी रखा है कि P जो है वो पेरेंट्स के लिए, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ओके, तो यहाँ पर जो एक जनक है capital A small a capital B small b capital C capital C, उसके बाद दूसरा जो है Small a small a, capital B small b और कैपिटल सी स्मॉल सी, ठीक है। और उसके बाद में आपको इसमें क्या पूछा है, how many zygotic combination are possible, कि कितने जाइगोटिक कॉम्बिनेशन जो है वो संभव हैं। अगर आप लोगों को याद हो कि अगर सेल्फिंग की प्रक्रिया हो रही है, मोनोहाइब्रिड है, डाई हाइब्रिड क्रॉस है, इसके अंदर जैसे मोनोहाइब्रिड क्रॉस है तो capital A capital A capital A capital A selfing हो रही है एक तरीके से F1 के अंदर F2 प्राप्त करने के लिए, या capital A small a capital B small b capital A small a capital B small b, ये भी सेल्फिंग हो रही है। तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला याद होंगे कि 2 की पावर n जो है वो गैमेट्स के लिए फॉर्मूला है, जहाँ पर n heterozygous की संख्या के अकॉर्डिंग आप लोग वैल्यू रखते हो, और 2 की पावर n जो है वही फॉर्मूला आपका जो है फिनोटाइप के नंबर के लिए है, ठीक है ना। और अगर जीनोटाइप की बात करें तो वहां पर 3 की पावर n वाला फॉर्मूला है, जहां पर n वही है आपका नंबर ऑफ हेटेरोजाइगस। और इसी तरीके से आप लोग देखें कि अगर जाइगोट पूछे तो जाइगोट का नंबर अगर पूछे तो आपको फॉर्मूला लगाना था गैमेट्स का स्क्वायर या 4 की पावर n, उससे आपको जाइगोट मिल जाएगा। लेकिन ये जो फॉर्मूला है जैसे 2 की पावर n वाला जो फॉर्मूला गैमेट के लिए वो हर वक्त लगता है, लेकिन दूसरा तीसरा चौथा जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया वो सेल्फिंग के केस में ही लगते हैं, जब दोनों तरफ के जो जनक है उनका जीनोटाइप जो है वो एक समान हो। तो फिर भी यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पर कितने लोकाई के लिए ये जीव हेटेरोजाइगस है, एक लोकाई और दो लोकाई। एक होमोलोगस ये हो गया कैपिटल ए स्मॉल ए, एक और होमोलोगस क्रोमोसोम है इस पर कोई और लोकाई पे कैपिटल बी और स्मॉल बी है, और एक और क्रोमोसोम है उसके ऊपर कैपिटल सी और कैपिटल सी की फॉर्म में ये है, ठीक है। तो यहाँ पर दो लोकाई के लिए हेटेरोजाइगस है, इसका मतलब है यहाँ पर जो है कितने ये जो है गैमेट बनाएगा, यानी 2 की पावर n, यानी यहाँ पर n की वैल्यू आप लोगों ने रखी कितनी, 2, तो यहाँ पर कितने गैमेट बने, 4 गैमेट बन गए। यहाँ पर जो है वो 4 टाइप के गैमेट का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर भी आप लोग देखिए कि यहाँ capital small a small a capital B small b और कैपिटल सी स्मॉल सी, और यहाँ पर भी दो हेटेरोजाइगस हैं, यानी 2 की पावर n मतलब 2 रखोगे तो यहाँ पर भी 4 गैमेट बने, तो 4 ये क्या है गैमेट्स, और इन गैमेट्स के फ्यूजन से 16 आपको क्या मिल जाएंगे, जाइगोट्स।
16 आपको क्या मिल जाएंगे, जाइगोट। तो answer how many zygotic combination are possible, कितने प्रकार के युग्मनज के समुच्चय संभव हैं। तो आप लोग देखें कि युग्मनज कितने हैं, यानी ए युग्मनज तो 16 है, तो ये होना नहीं है, ये भी नहीं होना है, 64 तो बहुत ज्यादा हुआ है। ये देखो A16, P को और चेक कर लेते हैं कि what is the probability of getting offspring with genotype, इन जनकों से इस जीनोटाइप वाली जो संतति है उसके आने की प्रायिकता क्या है, ये पूछा है। और ऐसा अभी शुरुआत में मैंने आपको बताया था, इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी निकालो और उनको गुणा करो, मल्टीप्लाई करो, आपके पास आंसर आ जाएगा। एक बार आपको दोबारा मैं समझा देता हूँ, ठीक है, ये चीज समझ आई आपको? ओके, अब देखो capital A small A, capital B small B, capital C capital C, दूसरी तरफ है small a small a, capital B small b, capital C small c। क्या चाहिए, ये वाला, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पे लिख देते हैं, capital A small a, small b small b, capital C capital C। अब आपको शुरुआत में पीछे जो आपको मैंने क्वेश्चन समझाया उसके अकॉर्डिंग जिन बच्चों का ये क्वेश्चन गलत हुआ है या नहीं आया है और उन्होंने छोड़ा है, एक बार आप लोग वीडियो को पॉज करके ये क्वेश्चन खुद से करें और खुद से करके फिर जो मैंने समझाऊं उसको आप लोग समझना है, ठीक है। तो अब देखो आप लोग, इसमें भी हम लोग इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी लेंगे कि दोनों जनक से, ये जनक P1 है और ये जनक P2 है, तो P1 और P2 से इस प्रोजेनी के अंदर आपको जो है ये चाहिए, तो कैपिटल ए स्मॉल ए और स्मॉल ए स्मॉल ए, इन जीनोटाइप से ही तो ये आएगा। तो यहाँ पे हम लोग स्मॉल ए को छुपा देते हैं, तो स्मॉल ए को अगर छुपाया तो capital A small a, capital A small a 1/2, small a small a small a small a 1/2 वो है, चार जो बने उसमें 1/2 ये है। बात समझ आई? बिल्कुल यही तरीका इसके लिए अप्लाई कर देते हैं कि दोनों जनकों के इन जीनोटाइप से इसके आने की प्रोबेबिलिटी। ओके, तो इस बार हम लोग जो हैं देखें कि दोनों तरफ हेटेरोजाइगस भी है और स्मॉल बी स्मॉल बी यानी कि जो प्रोबेबिलिटी होगी वो होगी 1/4, 4 में से 1।
ये प्रैक्टिस से आपको पता लग जाएगा, बाकी आप लोग कंफर्म कर सकते हैं। ये देखो कैपिटल बी स्मॉल बी, उस तरफ क्या दिया है कैपिटल बी स्मॉल बी, और हमें तो स्मॉल बी स्मॉल बी चाहिए। ये देखो स्मॉल बी स्मॉल बी, और ये क्या आ गया 4 में से 1। बाकी देख लो ऐसा है ही नहीं, capital B capital B 1/4, capital B small b 1/4, capital B small b 1/4, यानी 1/2 ये है, 1/4 ये है और 1/4 स्मॉल बी स्मॉल बी है। वही प्रोबेबिलिटी हम लोगों ने यहाँ पे लिख दी है। भले ही यहाँ पर 3 की बजाय 6 जीनोटाइप दे दे और प्रोजेनी के अंदर भी 6 का पूछ ले, तो आप लोग इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी निकाल लो ना मोनो हाइब्रिड के अकॉर्डिंग। एनसीईआरटी ने समझा रखा है, एनसीईआरटी ने मोनो हाइब्रिड के लिए वो चीज समझा रखी है। अगर मोनो हाइब्रिड के लिए आपको वो चीज समझ में आ गई है तो आप लोग फिर di hybrid, tri hybrid, tetra hybrid सब के लिए वो चीज लागू कर सकते हैं। तो कैपिटल सी कैपिटल सी के लिए देखिए स्कैनिंग प्रोबेबिलिटी, तो देखिए कैपिटल सी कैपिटल सी और कैपिटल सी स्मॉल सी, तो स्मॉल सी को छुपा दो, capital C capital C capital C capital C 1/2, capital C को छुपा दो, capital C small c capital C small c 1/2 वो है, वो हमें नहीं चाहिए, हमें तो कैपिटल सी कैपिटल सी चाहिए, तो 1/2 ये आ गया। अब जो इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी है उसको मल्टीप्लाई कर दो, तो 8 एंड 16, 4 गुणा 2 8 और 8 इंटू 2 16, यानी 1/16, 16 में से एक ऐसा होगा, 16 में एक जो होगा वो ऐसा जाइगोट बनेगा। पूरा चेकर बोर्ड बना के इसको निकालने की जरूरत है ही नहीं, आपको ये ट्रिक यूज करते हुए इसको क्वेश्चन को सॉल्व करना था। ठीक है, बात समझ में आई आपको? तो 16 में से एक, ये तो अपन लोगों ने पहले गलत कर दिए थे, और ये देखें कि ए का आंसर तो आया 16 तो जाइगोट बने, और उन 16 में इस जीनोटाइप युक्त जो प्रोजेनी है वो एक मिली, तो बी का आंसर हो गया 1/16, तो आंसर हो गया आपका सेकंड। ठीक है, चले आगे आओ। ओके, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, आप लोगों ने कर लिया होगा। यहाँ पर आपको याद होगा मोनो हाइब्रिड के अंदर F2PD के अंदर जीनोटाइप और फिनोटाइप रेशियो आपको याद रखना था। फिनोटाइप रेशियो मोनो हाइब्रिड में F2PD के अंदर 3:1 था और जीनोटाइपिक रेशियो जो था वो 1:1 है। इसी तरीके से डाई हाइब्रिड क्रॉस में F2PD के अंदर फिनोटाइपिक रेशियो 9 3 3 1 था, और जीनोटाइपिक रेशियो 1 2 1 2 4 2 1 2 1 होता है। और यहाँ पे क्या पूछा है कि प्लांट हैविंग जीनोटाइप, ये जीनोटाइप वाला कोई प्लांट है, इसका क्रॉस जो है वो रिसेसिव से किया, तो इसका मतलब है यहाँ पर गैमेट ये बना और यहाँ पर गैमेट ये बना, और इनके फ्यूजन से capital A small a capital B small b ये बना, और ये F1 है, इसमें सेल्फिंग की मतलब इसमें स्वपरागण हुआ, तो इसका मतलब है यहाँ पर 16 जाइगोट जो वो प्राप्त होंगे, और उनका जो जीनोटाइपिक रेशियो पूछ रहा है तो वो आप देखें 1 2 1 2 4 2 और 1 2 1 आ जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो देखें कि मोनो हाइब्रिड क्रॉस जो है उसमें F2 generation का जीनोटाइपिक जो रेशियो था वो यही तो था 1 2 1। और अगर डाई हाइब्रिड की बात करें तो वो मोनो हाइब्रिड का ही तो मल्टीपल होता है, तो 1 2 1 का स्क्वायर, 1 2 1 1 2 1, इसके बाद 1 2 1 2 4 2, और इसी तरीके से इस 1 को इनके साथ 1 2 1 और रीअरेंज कर दो 1 2 1 2 4 2 1 2 1, और आपका ये वाला जो है वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस जो है उसमें F2 generation के अंदर जो जीनोटाइपिक रेशियो है उसी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें जो है वो डाई हाइब्रिड का जीनोटाइपिक रेशियो का पता लग जाएगा। और अगर ट्राई हाइब्रिड का पूछे तो 1 2 1 की क्यूब, 1 2 1 की क्यूब, तो 1 2 1 1 2 1 करेंगे तो ये मिल गया, और इसको फिर वापस 1 2 1 के साथ कर दोगे तो आपको वो जो है ट्राई हाइब्रिड का प्राप्त होगा, लेकिन इतना नहीं पूछा जाएगा। फिनोटाइपिक रेशियो भी आपको मैं इसी तरीके से समझा सकता हूँ कि वो मोनो हाइब्रिड में 3:1 था, तो डाई हाइब्रिड में उसका स्क्वायर कर दो 3:1 3:1, तो 9 3, देखो 9 3 3 1, जैसे ये टॉल है, ये ड्वार्फ है, मोनोहाइब्रिड अगर हम लोग मान लें, और ये राउंड है और ये रिंकल्ड है। लंबे पादप 3 प्राप्त हुए, बोना 1 प्राप्त हुआ। अगर मोनोहाइब्रिड में F2 की बात करें, गोल बीज वाले 3 प्राप्त हुए, झुर्रीदार वाले 1 प्राप्त हुए, तो इसको मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि मोनोहाइब्रिड का ही जो मल्टीपल डाई हाइब्रिड होगा, चाहे जीनोटाइप हो चाहे फिनोटाइप हो, F2 PD के अंदर। तो आप लोग देखें कि 3 and 3 9, तो ये 3 और ये 3 यहाँ पे टॉल है और वहां पर क्या आ जाएगा राउंड। तो 9 पादप ऐसे प्राप्त हुए। अगर हम लोग डाई हाइब्रिड क्रॉस में F2PD के फिनोटाइप रेशियो की बात करें तो 9 ऐसे होंगे जो लंबे और गोल बीज वाले होंगे। फिर देखना 3:1, तो ये 3 तो टॉल और ये 1 जो है रिंकल्ड। तो 3 ऐसे होंगे जिसमें एक करेक्टर डोमिनेंट है और दूसरा रिसेसिव है, टॉल और झुर्रीदार बीज। और उसके बाद में ये देखो राउंड और ड्वार्फ, गोल बीज लेकिन बोने, और फिर ये देखो बोने और झुर्रीदार बीज। इसी तरीके से आपका F2 के अंदर फिनोटाइपिक रेशियो आ जाता है। ये एक सिंपल चीज थी जो आपको मैंने एक्स्ट्रा बताई, आपको याद रखनी है। चले आगे, ओके। तो इसका आंसर हो गया आपका कौन सा, 4, 8 के अंदर answer number 4। Okay, question number 9, choose the correct statement. यहाँ पे हमें जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट जो है उसको सेलेक्ट करना है। तो gene which control seed shape is different from gene which control size of starch grain. नहीं, डिफरेंट नहीं है, ये सेम है। NCERT में दिया हुआ है कि जो बी जीन है वो seed shape and starch grain size दोनों को कंट्रोल करता है, ठीक है ना। ये वाला जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे आपका रॉन्ग हो गया, हमें करेक्ट पूछ रहा है। फिर देखते हैं blood group MN and AB show over dominance नहीं होता है, ये को डोमिनेंस होता है, है ना। MN blood group और AB blood group ये को डोमिनेंस शो करते हैं। जैसे एक जनक है जिसका जो ब्लड ग्रुप है वो MM है, एक ब्लड ग्रुप है जिस एक जनक है जिसका ब्लड ग्रुप NN है, और इनके क्रॉस से जो प्रोजेनी आई उसमें MN blood group है। तो M और N दोनों एक्सप्रेस होते हैं। इसी तरीके से एक AA और एक BB, तो F1 क्या हो जाएगा AB, और AB AB में क्रॉस होगा तो 1 to 1 phenotypic genotypic ratio आता है। तो ये दोनों ही को डोमिनेंस के अंदर आप लोगों को हम लोगों ने पढ़ाए हैं, ये वाला गलत हो गया। फिर जैसा आज शुरुआत में पहले क्लास में बताया था आपको, सॉरी पहले क्वेश्चन में आपको मैंने बताया था कि क्रोमोसोम नंबर 1, 4, 5 और 7 जो हैं उन पर P के सारे पी के जो करेक्टर यूज किए गए थे उसके 7 जीन मौजूद होते हैं, लेकिन इसमें 2 4 की जगह क्या दे रखा है 2, तो ये वाला रॉन्ग हो गया। फिर फोर्थ ऑप्शन देखें कि law of purity of gamete can be explained on the basis of monohybrid cross, बिल्कुल सही है, मतलब एकल संकर संकरण मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अकॉर्डिंग डोमिनेंस वाला जो प्रिंसिपल था, लॉ था, उसको एक्सप्लेन किया गया था। और प्रिंसिपल ऑफ सेग्रीगेशन, युग्मकों का जो विलगन है उसको भी उसके अकॉर्डिंग समझाया गया है कि जो जनक होते हैं उनसे जब गैमेट बनते हैं तो होमोलोगस क्रोमोसोम अलग अलग हो जाते हैं, तो जो फैक्टर है वो भी अलग हो जाता है, और उनसे F1 प्राप्त हुई, और F1 से F2 प्राप्त जब होती है उस दौरान भी एक जीन के जो डिसिमिलर एलील है वो अलग अलग हो जाते हैं, तो सेग्रीगेशन जो था वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन किया गया था। तो 9 नंबर क्वेश्चन के अंदर आपका आंसर हो गया 4। ठीक है, चले आगे, सिंपल सा था। Okay, in snapdragon, okay NCERT में डायग्राम दे रखा है जिसके अंदर इनकम्प्लीट डोमिनेंस में इस चीज को समझाया गया है। मेंडल के जो कैरेक्टरिस्टिक, मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट किया था पी प्लांट पे, तो उसके एक्सेप्शन में आपको ये चीज याद रखनी है। इसमें लिखा है कि when a red flower plant, एक रेड फ्लावर प्लांट है are crossed with white flower plant, okay white flower plant मिल प्राप्त हुआ तो उससे F1 जो था वो मिला, और ये जो था वो पिंक है। ये कैसा कलर का है? पिंक, क्योंकि डोमिनेंस का नहीं है, ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस को शो करता है। Okay, crossed with white flower plant, then the possibility of F2 offspring being heterozygous, कि जो F2 offspring है उसके हेटेरोजाइगस होने की जो प्रायिकता वो क्या होगी। तो ये जैसे F1 है, तो इसमें अगर हम लोग सेल्फिंग करें तो हमें क्या प्राप्त होगा? F2। अगर इसमें स्वपरागण किया जाए तो आपके पास F2 आएगा, यानी कैपिटल ए स्मॉल ए और कैपिटल ए स्मॉल ए। तो इसका मतलब है यहाँ पर जो गैमेट बने कैपिटल आर स्मॉल are, यहाँ पर कैपिटल आर स्मॉल are, और इनके क्रॉस से आप लोग देखें capital R capital R homozygous dominant red flower, capital R small r heterozygous लेकिन pink, small r capital R heterozygous लेकिन पिंक कलर का, गुलाबी रंग के पुष्प, और ये देखो small r small r homozygous recessive white. तो 1/4 जो है वो यहाँ पर रेड है, 1/4 यहाँ पर वाइट है, और 1/2 जो है यहाँ पर क्या है? पिंक है। अगर क्वेश्चन कलर पे पूछता तब आप लोग जवाब दे सकते थे कि पिंक कितने होंगे, 1/2।
रेड कितने होंगे 1/4, व्हाइट कितने होंगे 1/4। लेकिन पूछा क्या है, हेट्रोजाइगस जीनोटाइप। इसका मतलब है 1/2 तो हैं होमोजाइगस और 1/2 हैं यहां पर हेट्रोजाइगस। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका 1/2 हेट्रोजाइगस, तो आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। तो 10 जो है क्वेश्चन नंबर उसमें आंसर हो जाएगा थर्ड। चला गया। फिर which one is not related with rediscovery of Mendel work. Mendel work की जो रीडिस्कवरी हुई थी मेंडल की डेथ के बाद जो है लगभग 16 साल के बाद में 1900 के बाद में तीन साइंटिस्ट ने इंडिपेंडेंटली वर्क किया था। फिर आपको पता वो कोरेंस है, सेंट मार्क है, डिवरीज है, बोवेरी उससे रिलेटेड नहीं था, सिंपल सा क्वेश्चन था। आंसर हो जाएगा कौन सा, 4। टोटल 1000 सीड दिए गए हैं और वो इस क्रॉस से मिले हैं और ये क्रॉस डाई हाइब्रिड वाला है। और आपको पता है कि डाई हाइब्रिड क्रॉस के बाद में जो जीनो फिनोटाइपिक रेशियो आता है वो ये आता है 9331। ये क्या है, फिनोटाइपिक रेशियो। ओके, इसमें क्या पूछा है, find the number of plant produced having homozygous genotype for both character. दोनों करेक्टर के लिए होमोजाइगस पूछ रहा है। अब आपको पता है कि टोटल मतलब जो रेशियो आ रहा है वो कितना आ रहा है, 9331। ये तो रेशियो है ना उन जाइगोट का, लेकिन नंबर ऑफ सीड तो बहुत सारे बन सकते हैं ना, वो 16 ही थोड़े बनेंगे, बहुत सारे बनेंगे। लेकिन वो जो काफी सारे बनेंगे वो इस रेशियो में फिनोटाइप शो करेंगे। इसमें 9 जो होगा वो क्या होगा, जैसे डोमिनेंट फिनोटाइप वाला होगा, जैसे राउंड एंड टॉल, ये वाला एक करेक्टर के लिए डोमिनेंट, एक के लिए रिसेसिव, बिल्कुल ये भी ऐसा ही है, और ये दोनों के लिए रिसेसिव। लेकिन यहाँ पे आपको जो है क्या पूछा है, जीनोटाइप के लिए। तो आप लोग देखिए कि आपको याद होगा कि जब चेकर बोर्ड बना करके आप लोगों ने ये चीज पढ़ी थी डाई हाइब्रिड क्रॉस के लिए, और इसके लिए अगर हम लोग गेमेट बनाए एक भी, इसी तरीके गेमेट 4 इस तरफ भी बनते हैं। तो आपको याद रखना है कि दोनों करेक्टर के लिए होमोजाइगस जो हैं वो ये है, आप लोग जीनोटाइप को लिख के देख सकते हैं। और दोनों करेक्टर के लिए हेट्रोजाइगस जो हैं वो कौन से हैं, ये है। आपको याद रखना है कि ये जो मैंने लिखा है ये है हेटेरोजाइगस फॉर बोथ करेक्टर।
ठीक है ना। और यहाँ पर आप लोग देखिए यही आएगा कि capital A small A, capital B small B, यहाँ पर भी capital A small A, capital B small B, यहाँ पर भी capital A small A, capital B small B, और यहाँ पर भी capital A capital A small A, capital B small B. Okay, तो आप लोग देखें कि अगर चारों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस देखें तो इस तरीके से ये आ जाएगा। इसी तरीके से चारों करेक्टर के लिए होमोजाइगस अगर पूछे तो आपको ये याद रखना है, ये एसिड वाला जो है ये हो जाएगा हेटेरोजाइगस फॉर सॉरी दोनों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस फॉर, हेटेरोजाइगस नहीं, हेटेरोजाइगस तो ये हो गया, होमोजाइगस फॉर बोथ करेक्टर। आप लोग देख लें कि capital A capital A capital B capital B, और यहाँ पर भी आप लोग देखें कैपिटल ए कैपिटल ए और स्मॉल बी स्मॉल बी, होमोजाइगस है दोनों के लिए। फिर यहाँ पे यानी ये वाला इसके साथ स्मॉल ए स्मॉल ए और कैपिटल बी कैपिटल बी, फिर ये वाला देखें ये इसके साथ small a small a small b small b। तो ये आपको याद रखना है कि दोनों करेक्टर के लिए होमोजाइगस जो हैं वो 16 में से 4 है और दोनों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस भी 16 में से 4 होते हैं। तो इसके अंदर आप लोग देखें कि टोटल जो है वो सीड दे रखे हैं 1000 और homozygous genotype for both character जो है वो 16 में से कितने 4, रेशो कि 16 में से जो है वो 4 ऐसे आते हैं। तो फिर देख लो 1000 में तो ये आ जाएगा आपका 12 नंबर जो क्वेश्चन है, आंसर नंबर 4, 250 सीट्स, ठीक है ना। तो 250 सीट जो है इस तरीके से आपको प्राप्त होते हैं। इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपको अगर पूछ ले कि अगर यही पूछ ले कि दोनों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस कितने होंगे, तो वही दोनों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस भी 4/16 और 1000 में से, तो वही आंसर आएगा। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करना था। चले आगे। Okay, gene which code for pair of contrasting trait are known as, मतलब ये देखो, और कोई कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट जो है वो है, जैसे कोई हाइट है तो उसके अंदर कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट ड्वार्फ और टॉल हो सकता है, तो उसको कंट्रोल करने वाले जो जीन है उनको क्या बोलते हैं, एलील। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, 13वें के अंदर आपका आंसर हो जाएगा थर्ड, एलील।
और एलील आपको याद रखना, हमेशा एक जीन की जो अल्टरनेटिव फॉर्म है वो समजात गुणसूत्र होमोलोगस क्रोमोसोम के बिल्कुल आमने सामने बिल्कुल समान लोकस के ऊपर, सिमिलर लोकस के ऊपर मौजूद होती है। आपको पता है कि सबसे पहले जीन होता है और जीन जो है वो डीएनए में एक ऑर्डर, एक लीनियर फॉर्म में अरेंज होते हैं और फिर वो जो डीएनए वो क्रोमोसोम के अंदर मौजूद होता है। आपका एक क्रोमोसोम जो उसके अंदर एक डीएनए मौजूद होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा L. Okay, NCERT based, NCERT का एक क्वेश्चन है कि theoretically a modified allele could be responsible for production of, की कोई एक एलील है मान लो कैपिटल टी और वो डोमिनेंट है, लेकिन उसमें अगर कोई म्यूटेशन हुआ, उसमें कोई म्यूटेशन हुआ तो उसकी वजह से हो सकता है अब उसकी स्ट्रक्चर में बदलाव आ गया हो, और बदलाव के बावजूद भी अब वो हो सकता है कि नॉर्मल एंजाइम बनाए लेकिन वो लेस एफिशिएंट हो। नॉर्मल की जगह मैं यहां पर लिख देता हूं फंक्शनल एंजाइम, क्रियात्मक एंजाइम बन रहा है लेकिन वो कम प्रभावी हो, और हो सकता है नॉन फंक्शनल एंजाइम बने, नॉन फंक्शनल एंजाइम बने, और हो सकता है म्यूटेशन के बाद ये जो रिसेसिव एंजाइम बना ही ना, वो डिपेंड करेगा किस प्रकार का पॉइंट म्यूटेशन हुआ है, तो हो सकता है एंजाइम की अब्सेंस हो। तो यहां पर क्वेश्चन क्या पूछा गया, theoretically a modified allele could be responsible for production of, कि ये जो एलील है इसका मॉडिफाइड रूप ये है और ये मॉडिफाइड रूप क्या बना सकता है ये पूछ रहा है। तो ये जो है हो सकता है कि एंजाइम न बनाए, no enzyme at all, enzyme न बने। हो सकता है एक नॉन फंक्शनल एंजाइम बने, ये भी संभव है। लेकिन क्या एक ज्यादा प्रभावी एंजाइम बनेगा? नहीं, एंजाइम बनेगा लेकिन कम प्रभावी बनेगा, ज्यादा प्रभावी एंजाइम थोड़ी बनेगा। तो इसका मतलब है इसमें हमें लेना है ए एंड बी, तो answer only A and B are correct, answer number 4 हो जाएगा। ठीक है, और अगर पूछ ले कि एक मॉडिफाइड एलील जो है वो अनमॉडिफाइड एलील की तरह कब नजर आएगा, जब वो फंक्शनल एंजाइम जो है वो बना रहा है, लेकिन कम प्रभावी हो भले ही, लेकिन अगर वो फंक्शनल बना रहा है तो वो मॉडिफाइड होने के बावजूद भी अनमॉडिफाइड या नॉन मॉडिफाइड एलील की तरह ही बिहेव कर रहा है। ठीक है, ओके, मटर के अंदर जो करेक्टर है उनकी बात हो रही है कि how many given character of garden pea express both in homozygous and heterozygous condition. आपको एक चीज याद रखनी है कि जो जीन है उसके दो रूप हैं, एक तो है प्रभावी डोमिनेंट और एक है अप्रभावी रिसेसिव। तो डोमिनेंट जो रूप है वो दो रूप में एक्सप्रेस हो सकता है, एक तो होता है होमोजाइगस, एक हो सकता है हेटेरोजाइगस। होमोजाइगस मतलब कैपिटल टी कैपिटल टी और हेटेरोजाइगस मतलब कैपिटल टी स्मॉल टी, ठीक है। लेकिन जो रिसेसिव जो जीन होगा वो हमेशा होमोजाइगस रूप में ही अभिव्यक्त होगा, स्मॉल टी स्मॉल टी, क्योंकि रिसेसिव के साथ अगर डोमिनेंट एलील है तो वो डोमिनेंट अपना प्रभाव दर्शाता है। रिसेसिव तभी अभिव्यक्त हो पाएगा जब उसके साथ रिसेसिव ही आएगा उसके सामने वाले लोकस पर, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखें कि हमें ऐसे करेक्टर देखने जो होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस दोनों परिस्थिति में अभिव्यक्त हो। इसका मतलब क्लियर हो गया कि हमें कौन सा करेक्टर यहाँ पर पूछा जा रहा है, डोमिनेंट। तो आपको यहाँ पे देखें पहचानना है कि डोमिनेंट कौन सा है। टर्मिनल फ्लावर तो रिसेसिव है, ग्रीन सीड भी रिसेसिव है, येलो पॉड भी जो है रिसेसिव है, और कॉन्स्ट्रिक्टेड पॉड जो है वो भी क्या होगी, रिसेसिव। लेकिन वॉयलेट फ्लावर जो है वो क्या है, डोमिनेंट होते हैं, और लंबा तना भी क्या होता है, डोमिनेंट होता है, ठीक है ना। बोना तना ड्वार्फ, बोना तना जो है वो रिसेसिव है, और व्हाइट फ्लावर जो है वो रिसेसिव है, और कॉन्स्ट्रिक्टेड पॉड रिसेसिव है, तो डोमिनेंट क्या है, फुल इन्फ्लेटेड पॉड डोमिनेंट होगा। येलो पॉड अगर जो है रिसेसिव है तो ग्रीन पॉड डोमिनेंट होगी। ग्रीन सीड अगर रिसेसिव है तो येलो सीड डोमिनेंट होंगे, और टर्मिनल फ्लावर अगर रिसेसिव है तो एक्सियल फ्लावर जो होगा डोमिनेंट होगा। लेकिन जो रिसेसिव होगा वो हमेशा होमोजाइगस में आएगा, एक्सप्रेस होगा, और डोमिनेंट जो होगा वो होमोजाइगस में भी है और हेटेरोजाइगस में भी है, और ऐसे हमारे पास दो ही है। तो आंसर यहाँ पर क्या जाना चाहिए, 15 का 1, ठीक है। चले आगे।
ओके, ये एक एनसीईआरटी ने मोनो हाइब्रिड डाई हाइब्रिड के बीच में ही इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया है और बिल्कुल एनसीईआरटी में सिंपल सा क्वेश्चन था। इसके अंदर आप लोग देखें कि when a hybrid red flower is crossed with same, मतलब इसी के साथ जब उसकी सेल्फिंग की गई तो F2 generation जो है उसके अंदर मैथमेटिकली इसको किससे प्रूव किया जा सकता है और उसका जो एक्सप्रेशन, उसका जो एक्सपेंडेड फॉर्म है वो क्या हुआ, ये एनसीईआरटी के लाइन से बना हुआ है और आपको इसमें याद रखना है कि ax plus by का जो स्क्वायर है, बाई नॉमिनल जो रिएक्शन यहाँ पर है और उसका जो एक्सपेंडेड फॉर्म है वो है 1/4 capital R capital R, 1/4 small r small r और 1/4 स्मॉल r capital R और 1/4 small r small r। 1/4 homozygous dominant, 1/4 homozygous recessive और 1/2 हेटेरोजाइगस डोमिनेंट। तो आपका यहाँ पर जो आंसर बैठेगा कौन सा, थर्ड वन, ठीक है ना। आप लोग देखिए कि अगर यहाँ पर हम लोग इनके गैमेट बनाए तो इससे जो गैमेट बनेगा तो कैपिटल आर और स्मॉल are, तो 1/2 ये है और 1/2 ये है। फिर यहाँ पर जो गैमेट बनी कैपिटल आर स्मॉल are, तो 1/2 ये 1/2 ये, यानी यहाँ पर आर जो कैपिटल आर जो एलील है वो इनके साथ जब फर्टिलाइज होगा तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है 1/2, और स्मॉल are के इनके साथ फर्टिलाइज होने की प्रोबेबिलिटी क्या है 1/2। और इन्हीं जो प्रोबेबिलिटी है उनको हम लोगों ने AX plus BY square में रखा कि यहाँ पर A जो है उसके पास में आप लोग लिख दिया 1/2, x की जगह हम लोगों ने लिख दिया मान लो capital R plus B 1/2 और यहाँ पे आ गया स्मॉल are. और क्योंकि दोनों की प्रोबेबिलिटी 1/2 1/2 और इस तरफ भी यही है, सेल्फिंग कर रहे हैं ना, तो इसका मतलब इसको आप लोग स्क्वायर कर दो। और फिर इसका जो एक्सपेंडेड फॉर्म आप लोग देखिए 1/2 R plus 1/2 small r, इस तरफ 1/2 capital R plus 1/2 small r, फिर 1/2 1/2 1 बाई, थोड़ा कलर चेंज कर देता हूं मैं, 1/4 कैपिटल आर कैपिटल आर, फिर ये इसके साथ 1/4 कैपिटल आर स्मॉल r, फिर ये इसके साथ 1/4 कैपिटल आर स्मॉल r, फिर ये इसके साथ 1/4 स्मॉल are small r। अब आप लोग देखें 1/4 capital R capital R, 1/4 capital R small r, 1/4 capital R small r और 1/4 स्मॉल are small r। ठीक है, तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा एनसीईआरटी में जो ये दिया है उसको आपको याद रखना था। चले आगे। ओके, यहाँ if you have an organism with genotype, ये वाला genotype, then this can be used as a parent in test cross. अब आपको याद होगा टेस्ट क्रॉस के लिए कि जो भी टेस्ट क्रॉस होता है तो F1 जो होगा उसका डबल रिसेसिव पेरेंट के साथ क्रॉस होता है। आगे हम लोग टेस्ट क्रॉस का क्वेश्चन करेंगे भी, और उससे जो है जो प्रोजेनी आएगी उसका रेशियो क्या आएगा, 1:1, फिनोटाइप भी और जीनोटाइप भी। अब ये जो जनक है, ये वाला जनक जो है, इस जनक को किस लोकाई के लिए आप लोग टेस्ट क्रॉस में यूज ले सकते हैं। और आपको पता है कि टेस्ट क्रॉस में जो जनक होगा वो डबल रिसेसिव होगा, होमोजाइगस रिसेसिव होता है। टेस्ट क्रॉस में जो जनक होगा वो होमोजाइगस रिसेसिव होगा। तो ये आप लोग देखिए कि ये इस लोकस के लिए तो होमोजाइगस रिसेसिव नहीं है, इस लोकस के लिए भी होमोजाइगस रिसेसिव नहीं है, इस लोकस के लिए भी होमोजाइगस रिसेसिव नहीं है, लेकिन ये इस लोकस के लिए होमोजाइगस रिसेसिव है। इसका मतलब ये टेस्ट क्रॉस इस प्रकार का था कि इसमें F1 ऐसा आया और F जब टेस्ट क्रॉस किया गया तो ये देखो ये वाला लोकस, तो capital D small d small d small d 1:1। तो हम लोग यहाँ पर आंसर क्या लगा देंगे, 4। सिंपल सा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना था। चले आगे। एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस, बेटा आपको पता है कि जो साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस होती है वो साइटोप्लाज्म के अंदर जो जीन होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, उसकी वजह से होते हैं, और वो हमेशा एक जनक से ही जाते हैं, फीमेल गैमेट से ही जाते हैं, तो उसको मैटरनल इनहेरिटेंस भी कहते हैं। अब क्योंकि न्यूक्लियर जीन का रोल नहीं है तो इसलिए इसको बोलते हैं एक्स्ट्रा न्यूक्लियर, अतिरिक्त केंद्रकीय वंशागति। या एक जनक से हो रहा है तो यूनिपेरेंटल इनहेरिटेंस, ये हमेशा एक जनक से ही जो जितनी भी संततियां हैं सब में वंशानुगत होती है। तो extra nuclear inheritance is the consequence of presence of gene in, तो माइटोकॉन्ड्रिया तो ठीक है लेकिन राइबोसोम गलत हो गया, क्लोरोप्लास्ट ठीक है लेकिन लाइसोसोम गलत हो गया, क्लोरोप्लास्ट ठीक है लेकिन राइबोसोम गलत हो गया, तो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट आंसर हो जाएगा 4। ठीक है, चले आगे।
ओके, ये एनसीईआरटी ने जो है प्लियोट्रॉफी के अंदर आपको एक चीज समझा रखी है। आपको मैंने बताया था कि पी प्लांट जो है उसमें कैपिटल बी सीड शेप का जो जीन है वो अगर सी बी की अगर हम लोग बात करें तो सीड शेप को अगर कंसिडर करें तो वो स्मॉल बी पे कंप्लीट डोमिनेंट होता है। लेकिन अगर स्टार्च ग्रेन के साइज की बात करें तो वो स्मॉल बी पे कंप्लीट डोमिनेंट नहीं होता, इनकम्प्लीट डोमिनेंट होता है। तो ये वाला जो जनक होगा वो राउंड सीड देगा और बड़े स्टार्च ग्रेन उत्पन्न करेगा, और ये वाला जो प्लांट होगा वो रिंकल्ड सीड बनाएगा और उसमें स्टार्च कण भी बहुत छोटे छोटे होंगे। लेकिन इनका जो प्रोजेनी होगी F1, तो उसमें अगर हम लोग सीड शेप की बात करें तो वो राउंड होगा, लेकिन अगर स्टार्च कण की बात करें तो वो मध्यवर्ती से साइज के होंगे, यानी कैपिटल बी स्मॉल बी पे स्टार्च कण के रेस्पेक्ट में कंप्लीट डोमिनेंट नहीं होता, इनकम्प्लीट डोमिनेंट होता है। इसका मतलब है कि जो डोमिनेंस है वो किसी जीन या उसके प्रोडक्ट की ऑटोनॉमस फीचर नहीं है। हमें देखना पड़ेगा कि एक बार में आप लोग उस जीन के किस प्रॉपर्टी की स्टडी कर रहे हैं, आप लोग कौन सा फिनोटाइप ले रहे हैं। आप लोग सीड शेप ले रहे हैं तो डोमिनेंट है, आप लोग स्टार्च कण के साइज को ले रहे हैं तो वो इनकम्प्लीट डोमिनेंट है, समझ रहे हो। तो इसको एनसीईआरटी ने वहां पर प्लियोट्रॉफी जो है इनिशियली एक लाइन लिखी प्लियोट्रॉफी, और वो एक अलग से टॉपिक प्लियोट्रॉफी आगे भी आएगा, लेकिन ये जो mono hybrid di hybrid cross वहीं पर इसकी चर्चा हुई है। तो यहाँ पे देखिए कि starch grain size in pea seed can be inferred from which observation, जिसमें आपको बता दिया गया है कि ये लार्ज स्टार्च ग्रेन बना रहा है, बड़े स्टार्च कण, ये छोटे स्टार्च कण जो उनको बना रहा है, और ये वाला जो है वो मध्यवर्ती आकार वाले स्टार्च कणों का निर्माण कर रहा है। तो आप लोग देखें कि the gene B is easily influenced by environment, मतलब इससे ये इतना संबंधित नहीं है कि some gene do not follow law of segregation. यहाँ पर सेग्रीगेशन की तो कोई बात है ही नहीं कि जब भी युग्मक बनेंगे तो सेग्रीगेट तो ये हो ही रहे हैं, कोई लिंकेज वगैरह की बात यहाँ पर नहीं हुई है। फिर कहा है कि the gene B mutate at faster rate, ऐसा भी यहाँ पर एनसीईआरटी ने कोई चर्चा इस कॉन्सेप्ट में नहीं की है। हाँ, ये लाइन देखो जो एनसीईआरटी लिखी है, जो आपको देखनी भी है एनसीईआरटी में, कि dominance is not an autonomous feature of a gene और product that it has information for, जिसके लिए इसके पास सूचना है। वो फिर आगे एनसीईआरटी ने और भी लिखा वहां पे, उसकी रीडिंग आपको लगानी है, और फिर उसको समझा रखा कि ये जो है एक प्रकार से किसी जीन के प्लियोट्रॉपिक इफेक्ट की वजह से भी हो सकता है। तो ये वाला इसी के अकॉर्डिंग आप लोग समझ सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा 19 के अंदर 4। ठीक है, चले आगे।
फिर a gene with 5 different allele can form different genotype combination. Okay, अब आपको पता है कि अगर हम लोग मेंडेलियन इनहेरिटेंस की बात करें तो गैमेट्स के लिए 2 की पावर n का फॉर्मूला था और फिनोटाइप के लिए भी 2 की पावर n का फॉर्मूला था, ये गैमेट्स के लिए था, और जीनोटाइप के लिए 3 की पावर n का फॉर्मूला था, जहां पर n heterozygous का नंबर था। और फिर जाइगोट के लिए आपको मैंने बताया था, जाइगोट की संख्या के लिए 4 की पावर n और गैमेट्स का स्क्वायर। ये तो मेंडेलियन इनहेरिटेंस में आपको याद रखना था। लेकिन अगर मल्टीपल एलिलिज्म की बात करें तो मल्टीपल एलिलिज्म जो है उसके अंदर फिनोटाइप के लिए मल्टीपल एलिलिज्म का मतलब क्या है कि जब कोई एक जीन जो है उसके दो से ज़्यादा एलील हो, इसकी स्टडी पॉपुलेशन लेवल पे होती है, लेकिन एक इंडिविजुअल में उस जीन के दो ही एलील समान लोकस पर मौजूद होते हैं। पॉपुलेशन में वो जो है उसके सारे जीन मौजूद, उसके सारे एलील मौजूद होते हैं। तो मल्टीपल एलीलिज्म में फिनोटाइप के लिए आपको फॉर्मूला n+1 वाला और जीनोटाइप के लिए याद रखना है n n+1/2। यहाँ पर n क्या होगा, नंबर ऑफ एलील, एलील के नंबर। जैसे हमारा ब्लड ग्रुप है तो ब्लड ग्रुप जो है उसमें जो आई जीन है उसके 3 एलील होते हैं, IA, IB और स्मॉल I। इसका मतलब वहां पर n की वैल्यू क्या है, 3, तो 3 + 1 फिनोटाइप, 4 फिनोटाइप आ गए, A B, AB और O। और अगर जीनोटाइप पूछे तो 3 अगर इसमें रखेंगे तो 3 + 1 4 एंड मल्टीप्लाई 3 से करेंगे तो 12, 12 22 2, यानी आपका यहाँ पे आ जाएगा 6, 6 जीनोटाइप आ गए। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा है कि अगर 5 डिफरेंट एलील है तो जीनोटाइप कॉम्बिनेशन कितना, तो 5 5 + 1/2, तो 6 × 5 30/2, तो ये आ जाएगा 15। तो आंसर अपना यहाँ पर हो जाएगा थर्ड। तो 20 जो है उसका आंसर हो जाएगा थर्ड। चलिए आगे, फॉर्मूला याद रखना है आपको। ओके, सिंपल सा एनसीईआरटी की लैंग्वेज है ये कि इनहेरिटेंस क्या है। इनहेरिटेंस देखते हैं, process by which character are passed on from parent to progeny. वो प्रोसेस जिससे लक्षण जनक से संततियों में जाते हैं उसको क्या बोलते हैं, वंशागति। सिंपल सा था, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। बाकी degree by which progeny different from parents ऐसा नहीं है, ये तो वेरिएशन को एक्सप्लेन कर रहा है।
ये तो विभिन्नता को एक्सप्लेन कर रहा है कि जनक और संतति के लक्षणों की असमानता की कोटि, वो वेरिएशन के लिए था, तो ये यहाँ पर इससे संबंधित नहीं है। Degree by which progeny similar to, ये भी इससे संबंधित नहीं है। Transmission of all acquired somatic and germinal variation to next generation नहीं, ये गड़बड़ हो गया। सोमेटिक एक्वायर्ड जो करेक्टर हैं वो अगली पीढ़ी में नहीं जाते हैं, आपको मैंने शुरुआत में बता दिया था, जर्मिनल वाले जाते हैं, तो ये इस वजह से जो था गलत हो गया। चले आगे, चलो। Okay, which of the following is correct for dihybrid cross? यहाँ पर दो जो करेक्टर के लिए ले रखा है, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस मतलब capital Y capital Y capital R capital R, एक है small y small y small r small r। F1 जो आया वो था capital Y small y capital R small r, और इसके अंदर जब सेल्फिंग की तो आपके पास में जो है F2 आया और उसमें 9 3 3 1 फिनोटाइपिक रेशियो आया। ओके, अब आप देखें कि जो चेकर बोर्ड आप लोगों ने बनाया था इनके लिए, तो दोनों करेक्टर के लिए होमोजाइगस जो था वो आपके पास एक ही आता है, ये अंडरस्टूड है, capital Y capital Y capital R capital R, ये 1/16 ही होता है, 16 में से एक ही होता है। और दोनों के लिए रिसेसिव होमोजाइगस भी 1/16 ही होता है। और आपको मैंने अभी पीछे बताया था कि दोनों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस जो है वो 4/16 होता है, ठीक है ना। तो इसमें देखना है कि ये देखो, इसको 6 लिख दिया तो गलत हो गया, इसको 8 लिख दिया ये भी गलत हो गया, ये ठीक है और ये ठीक है। आगे देख लेते हैं, दोनों करेक्टर के लिए हेटेरोजाइगस देखना कितने आते हैं, 4 आते हैं, तो यहाँ तो 6 दे रखा है, ये तो गलत हो गया, ये पहले से गड़बड़ है, 4 यहाँ ये सही है लेकिन ये गड़बड़ हो गया, ठीक है। यहाँ पर ये सही है लेकिन ये गड़बड़ हो गया, यहाँ पे देखिए ये सही है और ये भी सही है। तो इस तरीके से हम लोगों ने तुरंत इसको जो है आप लोग कर सकते हैं। इन दो को आप लोग वही तरीका इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी से निकाल सकते हैं। चेकर बोर्ड से हमें पता लगा कि एक तो ऐसा आया और एक ऐसा आया, इसको अपन लोग इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी से आप लोग पता कर सकते हो कि दोनों जो जनक हैं वो इस जीनोटाइप वाले हैं और ये वाला capital Y small y capital R small r। तो आप लोग देखिए कि इन दोनों से इसके आने की प्रोबेबिलिटी आप लोग पता कर सकते हैं, capital Y small y capital Y small y। और हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए हेटेरोजाइगस, यानी कैपिटल वाई स्मॉल वाई और कैपिटल Y small y, यानी 1/2। इसी तरीके से इन दोनों से तो capital R small r, capital R small r, और आपको क्या चाहिए, आपको कैपिटल आर कैपिटल आर चाहिए, तो कैपिटल आर कैपिटल आर 4 में से 1 होगा, तो 1/4 यानी 1/8, 8 में से एक ऐसा होगा, तो जाइगोट टोटल कितने 16, तो 16 में 8 में अगर 1 है तो 16 में कितने हो जाएंगे 2, इसका मतलब है ये हो गए 2। और इसी तरीके से आप लोग इन दोनों से इसको भी जब निकालोगे ऐसे तो ये भी आ जाएगा 2। इस तरीके से आप इसके आंसर तक पहुंच सकते हो। चले आगे, तो ये इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी निकाल के आप लोग बिल्कुल तेजी से ऐसे क्वेश्चन जो है उनको कर सकते हैं। चले चलो, तो अगला जो क्वेश्चन है अपना, तो इस क्वेश्चन जो है ये एनसीईआरटी के अंदर ही अपने टेस्ट क्रॉस के अंदर आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो बिल्कुल सिंपल था क्वेश्चन, बस आपको इसके अंदर याद रखना था कि वहां पे आप लोगों ने क्या समझा है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए कि जो F1 है, F1 जो है वो डोमिनेंट फिनोटाइप वाला है और इसका जो जीनोटाइप है वो हमें पता नहीं है। इसका फिनोटाइप जो है वो डोमिनेंट है, लेकिन इसका जीनोटाइप आपको पता नहीं है, जीनोटाइप पता करना है। तो ये तो टेस्ट क्रॉस होता है और उसके लिए जो होमोजाइगस रिसेसिव जो जनक है उनके साथ क्रॉस हुआ है। और यहाँ पर आप लोग देखिए कि मान लो हम लोग इसको स्मॉल वाई स्मॉल वाई से डिनोट कर देते हैं, ठीक है, तो वो होमोजाइगस रिसेसिव है। तो आप लोग देखिए अगर ये जो है जैसे यहाँ पर इसको कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू और यहाँ पर कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू लिए है, तो इसको भी हम लोग डब्ल्यू से ही इंडिकेट कर देते हैं कि small W small W small W small W। अब अगर इसका जो ये डोमिनेंट फिनोटाइप है, पर्पल जो इसका फ्लावर कलर है जो है, वो किस वजह से है, वो होमोजाइगस डोमिनेंट से है या हेटेरोजाइगस डोमिनेंट से? आपको पता है कि जो डोमिनेंट है वो होमोजाइगस में भी आता है और हेटेरोजाइगस में भी आता है। तो अगर ये होमोजाइगस डोमिनेंट है तो फिर आप लोग देखें कि इसको अगर ये थोड़ा छोटा है तो मैं इसको बड़ा लिख देता हूँ, कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू और ये स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, तो capital W small W capital W small W capital W small W capital W और स्मॉल डब्ल्यू। तो इसका रिजल्ट जो होगा एक्स के लिए, यानी इसके नीचे एक्स जो है, एक्स जो आपका यहाँ पर रिजल्ट होगा तो वो फिनोटाइप के लिए है, और सारे के सारे जो यहाँ पर फ्लावर होंगे फिनोटाइप के लिए तो वो किस कलर के होंगे, वो वाले।
क्यों? क्योंकि सब में एक डोमिनेंट एलील जरूर है। और इससे इंटरप्रिटेशन जो है वो क्या मिला, इससे इंटरप्रिटेशन ये मिला कि ये जो अननोन फ्लावर है जीनोटाइप के रेस्पेक्ट में, जिसका जीनोटाइप हमें नहीं पता है, वो कैसा है, वो होमोजाइगस है। जब इस क्रॉस का जो रिजल्ट था वो ये था कि सारे के सारे वॉयलेट हैं, तो इससे ये इंटरप्रिटेशन आप लोग कर लिया ना कि ये जो अननोन जीनोटाइप वाला था उसका जीनोटाइप कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल W है, तभी तो रिसेसिव के साथ एक एक एलील कैपिटल डब्ल्यू था, जिसकी वजह से सारे के सारे जो थे यहाँ पर वॉयलेट प्राप्त हुए। लेकिन अगर ये अननोन फिनोटाइप सॉरी अननोन जो जीनोटाइप वाला ये जो F1 है, अगर ये हेटेरोजाइगस फॉर्म में होता कैपिटल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू, तब क्या होता? तब देखिए यहाँ पर दो टाइप के गैमेट बने, तो देखना कैपिटल डब्ल्यू के लिए capital W small W capital W small W, फिर स्मॉल डब्ल्यू ले तो स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल डब्ल्यू। तो यहाँ पर जेड जो होगा वो आ जाएगा 1:1, यानी 50% व्हाइट और 50% जो होंगे वॉयलेट होंगे। और इससे पी इंटरप्रिटेशन क्या होगा कि जो अननोन है वो कैसा होगा, हेटेरोजाइगस। अननोन कैसा होगा, हेटेरोजाइगस। आपको पता है कि मोनोहाइब्रिड के अंदर जो टेस्ट क्रॉस रेशियो है उसमें 1:1 फिनोटाइप भी और जीनोटाइप भी आता है। तो अब इसके अकॉर्डिंग आप लोग देखें कि X के लिए क्या है, ऑल फ्लावर are violet, सभी पुष्प बैंगनी है, बिल्कुल सही है, ये एनसीईआरटी ने लिख रखा है, आप लोग वहां पे इस पेज पे जाके चेक करें। फिर Y देखें क्या है, इंटरप्रिटेशन क्या मिला, अगर सारे इस क्रॉस के बाद अगर सारे वॉयलेट हैं तो इससे क्या इंटरप्रिटेशन हुआ कि जो अननोन फ्लावर है वो होमोजाइगस डोमिनेंट है, होमोजाइगस डोमिनेंट है, ठीक है। फिर जेड के लिए कि half of the flower are violet, कि आधे जो पुष्प होंगे वो बैंगनी कलर के होंगे और आधे जो होंगे half of flower are white, ये भी सही है, 1:1 वहां पे आ रहा है। उसके बाद में इंटरप्रिटेशन क्या हुआ, P unknown flower is heterozygous, की जो अननोन फ्लावर है वो कैसा होगा, हेटेरोजाइगस। इस तरीके से यहाँ पर इस तरफ ये जो क्रॉस हो रहा है इसको क्या बोला गया है, ये मतलब ये जो क्रॉस है वो क्या है, टेस्ट क्रॉस। और उस टेस्ट क्रॉस का जो रिजल्ट है उससे हमें जो F1 है उसके जीनोटाइप का पता लग जाता है कि वो जो डोमिनेंस है वो होमोजाइगस में दे रहा है या हेटेरोजाइगस में। और इस टेस्ट क्रॉस से हमें ये भी पता लग जाएगा कि जो F1 है वो कितने टाइप के गैमेट बनाता है। अगर होमोजाइगस है तो एक ही टाइप का गैमेट बनाएगा, अगर हेटेरोजाइगस है तो वो दो टाइप का गैमेट बनाएगा। यहाँ पर 1:1 क्यों आया इस तरफ, क्योंकि ये दो टाइप का गैमेट बना रहा है। और यहाँ पर एक ही फिनोटाइप क्यों आया? क्योंकि होमोजाइगस था, ये एक ही टाइप का गैमेट बना रहा है। तो यही चीज हमें टेस्ट क्रॉस से पता लगती है। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, तो इसके अंदर आपका आंसर जो है वो फर्स्ट बैठ जाएगा। बाकी के आप लोग जब देखोगे तो वो जो है इनसे वेरी करेंगे, तो उनको ऐसे यहाँ पर डिस्कस करना टाइम वेस्ट होगा, इसलिए हम लोग सीधा यहाँ पर आंसर जो है वो अपना मैच भी हो गया है, तो आगे देखने की जरूरत नहीं है। तो सारे पुष्प बैंगनी है और जो अनजाना पुष्प है वो समयुग्मजी प्रभावी है इसके अकॉर्डिंग, और जड़ में आधे पुष्प बैंगनी और आधे श्वेत हैं, और पी जो है अनजाना पुष्प विषम युग्मजी है। तो ये एक एनसीईआरटी बेस्ड शानदार क्वेश्चन आपके लिए था, उम्मीद है आप लोगों से किया होगा। Okay, how many true breeding pea plant varieties and character were selected by Mendel? Simple सा था। तो वेराइटीज जो थी वो तो 14 थी और कैरेक्टर कितने थे? 7 थे। तो ये आंसर सेकंड हो जाएगा। Segregation of allele is a random process. जैसे ये जनक है और इनसे ये F1 आया और अभी इससे F2 जब आएगा तो इसके जो ये जो गुणसूत्र पे इसकी ये जो एलील होंगे वो सेग्रीगेट होंगे। तो segregation of allele is a random process. What would be the chance of gametes containing either allele? तो जब ये मियोसिस की प्रोसेस से गैमेट बनाएगा तो ये गैमेट तो ये बनेगा और गैमेट ये बनेगा, यानी एक गैमेट के अंदर तो ये वाला क्रोमोसोम आएगा और एक गैमेट के अंदर ये वाला क्रोमोसोम आएगा। तो आइदर एलील के गैमेट में जाने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी? 50% या 1/2। ठीक है। ड्यू टू क्रॉस बिटवीन, ये जीनोटाइप है पेरेंट वाला, इनमें क्रॉस के बाद में क्या रिजल्ट आया? Progeny show what percent of red flower plant. Okay, तो देखिए क्रॉस कराते हैं, capital T small t capital R small r small t small t capital R capital R. इससे दो लोकाई के लिए हेटेरोजाइगस, तो कितने गैमेट? 4, तो कैपिटल टी कैपिटल आर, फिर capital T small r, small t capital R और स्मॉल टी स्मॉल are, इस तरफ से स्मॉल टी कैपिटल आर। अब आप लोग देखिए, आपको पूछा कि कितने जो फ्लावर होंगे उनमें रेड होगा, तो देखिए कि आर सब में आ रहा है, capital T small t capital R capital R capital T small t capital R small r और small t small t capital R capital R और small t small t capital R capital R। आप लोग देखें कि इसमें जो आर जो एलील है वो सब में आ रहा है, इसका मतलब सारे के सारे जो होंगे 100% क्या होंगे? रेड होंगे। तो आंसर हो जाएगा आपका 4। पूछा ना what percent of flower plant due to cross between the resultant progeny show what percent of red flower plant है ना, तो आपका आंसर 4 बैठ जाएगा।
ओके, ट्रू ब्रीडिंग लाइन के लिए पूछा हुआ है। ट्रू ब्रीडिंग लाइन वो होती है जो प्योर होती है, है ना, और इनमें क्रॉस हुआ और फिर जब लगातार इनके अंदर सेल्फिंग हुई तो सेल्फिंग से जो है होमोजाइगस जो है, होमोजाइगोसिटी जो बढ़ती जाएगी। लगातार जब सेल्फिंग होती है तो होमोजाइगोसिटी इंक्रीज होती जाती है। तो देखिए कि having undergo continuous self pollination and show stable trait inheritance, लेकिन यहाँ पर क्या लिख रखा है, अनस्टेबल, यहाँ पे क्या आना था, स्टेबल, इस वजह से ये वाला रॉन्ग हो गया। वो स्टेबल रूप में पीढ़ी दर पीढ़ी, जनरेशन टू जनरेशन आगे इनहेरिटेड होते रहते हैं, ठीक है ना, जो कि सतत स्वपरागण द्वारा उत्पन्न होती है तथा अस्थिर नहीं है, वो स्थिर होगा उसकी जगह, ठीक है। हैविंग अंडरगो कॉन्टिन्यूअस क्रॉस नहीं है, ये क्रॉस की जगह क्या आएगा, सेल्फ, तो इसलिए ये वाला रॉन्ग हो गया। और फिर उसके बाद में show the stable trait inheritance, बिल्कुल, और फिर it's so heterozygosity नहीं, ट्रू ब्रीडिंग लाइन जो होती है वो होमोजाइगोसिटी शो करते हैं, होमोजाइगोसिटी, इसलिए ये वाला भी रॉन्ग हो गया। तो आंसर अपना इसके अंदर कौन सा हो जाएगा, third. A diploid organism is heterozygous for 4 loci, okay, and homozygous for 3 loci. Then how many type of gamete can be produced by him? इसका मतलब सिंपल सा है, आपको 2 की पावर n वाला फॉर्मूला लगाना है और n की वैल्यू यहाँ पर कितनी दे रखी है, 4, तो इसका मतलब है गैमेट कितने बनेंगे, 2 into 2 into 2 into 2, तो यहाँ पे गैमेट कितने बन जाएंगे, 16, तो आंसर हो जाएगा 28 के अंदर 16। आपको होमोजाइगस से तो मतलब है ही नहीं ना, आपको तो हेटेरोजाइगस से मतलब है। तो एक हेटेरोजाइगस, दूसरा, तीसरा और चौथा, 4 हेटेरोजाइगस हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग जो है गेमेट का नंबर पता कर सकते हैं, सिंपल सा। Select an incorrect, okay, regarding polygenic inheritance. Polygenic inheritance है उसके लिए गलत हमें यहाँ पर देखना है। तो देखिए, take into the account of effect of environment, बिल्कुल सही है। पॉलीजेनिक जो इनहेरिटेंस है उसमें एनवायरनमेंट का इफेक्ट पड़ता है, जैसे स्किन कलर है तो उसके लिए हमारे पास 3 जीन है, ए बी और सी, और अगर उसके लिए प्रॉपर एनवायरनमेंट नहीं मिलेगा तो उनके जीन का एक्सप्रेशन पे इफेक्ट पड़ता है, ये एनसीईआरटी ने लिख रखा है। तो पहले वाला इसके अंदर आपका सही है। 3 gene A B C control skin colour in human, ये भी सही है। Each dominant gene has additive effect on phenotype, ये भी बिल्कुल सही है। जैसे हमारे स्किन कलर के लिए किसी का जीनोटाइप ये है, तो मान लो ये कैपिटल ए फॉर्म में 10 ग्राम प्रोटीन बना रहा है, ये भी 10 ग्राम मेलेनिन बना रहा है, और ये भी 10 ग्राम मेलेनिन बना रहा है, और मान लो 5-5 ये वाला बना रहा है, तो इन सब, ये जो डोमिनेंट एलील है इन सब का इफेक्ट जुड़ता है, ये पिगमेंट आपस में मिलकर के फिर फाइनल जो फिनोटाइप है वो प्रोड्यूस करते हैं, तो इनका एडिटिव इफेक्ट होता है, तो ये भी सही है। और फिर एक्सप्लेन मल्टीपल एलीलिज्म, नहीं, ये मल्टीपल एलीलिज्म रिप्रेजेंट नहीं करता है। यहाँ पर ए पॉलीजेनिक है ना, तो पॉलीजेनिक के अंदर एक करेक्टर को कई जीन कंट्रोल कर रहे हैं, और मल्टीपल एलील के अंदर तो एक जीन के कई एलील होते हैं, और पॉलीजेनिक के अंदर एक करेक्टर को कई जीन कंट्रोल करते हैं, समझ रहे हो। तो यहाँ पर ये वाला जो वो गलत हो गया, फोर्थ आंसर हो जाएगा आपका 29 के, ठीक है। Which one is related with codominance? Codominance जिसके अंदर F1 के अंदर दोनों जीन इक्वली एक्सप्रेस हो, ठीक है। तो many gene govern a single character, नहीं, many gene govern a single character, ये तो पॉलीजेनिक हो गया। फिर in heterozygous organism only one allele express नहीं, ये डोमिनेंस हो गया। In a single gene influence many character, नहीं, ये प्लियोट्रॉपिक हो गया। फिर in heterozygous organism both allele express themselves fully, जैसे हमारा AB blood group IA IB heterozygous condition में दोनों फुली एक्सप्रेस हो रहे हैं। होमोजाइगस ये कंडीशन होती है IA IA, homozygous ये भी है IB IB, homozygous ये भी है IO IO, लेकिन हेटेरोजाइगस ये है जिसके अंदर दोनों फुली एक्सप्रेस हो रहे हैं, तो आंसर हो जाएगा 4। चले आगे। Mark the incorrect one with respect to Mendel work. Mendel work के लिए हमें गलत देखना है। ओके, एनसीईआरटी सही बने हुए हैं। पहला देखें, Mendel publish his work on inheritance of character in 1866 नहीं है, 1865 है। इनकरेक्ट पूछा यही हो गया। और देख लेते हैं, experiment had a large sample size, बिल्कुल सही है। Conducted hybridization experiment on Pisum sativum for 7 year 1856 से 1863, ये भी परफेक्ट हो गया। फिर first time statistical analysis and mathematical logic were applied to problem in biology. पहली बार इस तरीके के जो चीजें थी बायोलॉजी के अंदर मेंडल ने यूज की थी, जिससे उसको सफलता भी मिली थी। लेकिन एक कारण ये भी था कि उस टाइम के जो उसके साथी थे, साइंटिस्ट थे, उनको ये बात जो है हजम नहीं हुई, तो कई दिन तक उसका वर्क हिडन रहा। वो भी ये उसका एक कारण ये भी था ना, तो इसमें ये भी सही है, लेकिन इसमें इनकरेक्ट पूछ रहा है, तो इस वजह से फर्स्ट वाला रॉन्ग हो गया, तो आंसर हो जाएगा first. Proportion of parental phenotype in F2 offspring in Mendel dihybrid cross. भाई डाईहाइब्रिड क्रॉस की बात हो रही है, ये F1 है ना, और F2 के अंदर 9 3 3 1 रेशियो आता है फिनोटाइप का, है ना, F2 के अंदर। तो ये 9 पेरेंटल टाइप है, ये भी पेरेंटल टाइप है, लेकिन ये वाला जो है वो क्या है, रिकॉम्बिनेंट टाइप। तो इसमें क्या पूछ रहा है, पेरेंटल टाइप, तो पेरेंटल टाइप जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे 10, कितने में से 16, तो 10/16 है ना। क्या पूछ रहा है, पेरेंटल टाइप फिनोटाइपिक रेशियो, तो 16 में से 10, थर्ड आंसर हो जाएगा।
रिकॉम्बिनेंट पूछता तो 6/16 आंसर जाता। Okay, the colour blindness is more likely to occur in male than in female. क्यों? क्योंकि कलर ब्लाइंडनेस का जो जीन होता है आपको पता है वो एक्स लिंक्ड होता है, और जो फीमेल है उसके पास में एक्स क्रोमोसोम दो हैं, और अगर एक रिसेसिव है एक डोमिनेंट है, मतलब एक रिसेसिव है तो दूसरा वर्क कर रहा है तो वो प्रोटीन बना देगा, तो वहां पर फीमेल हेटेरोजाइगस कंडीशन में रोग से बच गई। लेकिन अगर मेल की बात करें और उसके अंदर अगर हम लोग देखें तो उसके पास जो है कलर ब्लाइंडनेस के लिए जो है, जैसे एक एक्स है और एक वाई है, तो इस पे अगर कलर ब्लाइंडनेस का रिसेसिव एलील आ गया तो डिजीज हो गई, क्योंकि उसके पास तो कोई चॉइस है ही नहीं ना, एक ही एलील है और अगर वही रिसेसिव फॉर्म में है तो फिर प्रोटीन नहीं बनेगी, डिजीज हो जाएगी। तो यही कारण है कि मेल जो है उसके अंदर जो है इस डिजीज के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना। हम लोग आगे पेडिग्री में बात करेंगे कि जो एक्स लिंक करेक्टर हैं अगर रिसेसिव है तो मेल में चांसेस ज़्यादा होंगे, अगर डोमिनेंट है तो फीमेल में ज़्यादा होंगे, क्योंकि उसके अंदर डोमिनेंट फॉर्म में अगर जीन होगा तो वो डिजीज कॉज कर देगा, और फीमेल के अंदर दो एक्स क्रोमोसोम है यानी दो एलील उसके होते हैं तो उसमें चांसेस बढ़ जाते हैं। तो रिसेसिव डिजीज सेक्स लिंक्ड के चांसेस मेल में ज़्यादा और डोमिनेंट सेक्स लिंक्ड के चांसेस फीमेल में ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना। तो देखें कि मेल है single X chromosome with Y compare to female, सही है, फीमेल में एक्स एक्स है और मेल में वाई के साथ सिंगल एक्स होता है, तो एक तो ये परफेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो Y chromosome of male have gene for distinguishing colour, नहीं, वाई क्रोमोसोम पर कलर को डिस्टिंग्विश करने के लिए जीन मौजूद नहीं होते, गलत हो गया। Gene for character are located on X chromosome, ये वाला परफेक्ट है। तो पहला और तीसरा दोनों ही हो गए, तो आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ, ठीक है। चले आगे। Okay, select and normal beta globin HB gene. आपको देखें कि जो सिकल सेल एनीमिया से ही बना हुआ है और नॉर्मल जो बीटा ग्लोबिन जीन था वो वहां पर आप लोग देखें कि ये वाला ऑप्शन देखो, GAG G CTC CTC और GAG, ये नॉर्मल जीन है, और इसके ट्रांसक्रिप्शन से जो है जो mRNA बनेगा GAG, और फिर इस mRNA से 6 नंबर पोजीशन पर जो अमाइनो एसिड आएगा वो कौन सा आ जाएगा, ग्लूटामिक एसिड। लेकिन अगर पॉइंट म्यूटेशन की अगर हम लोग बात करें तो पॉइंट म्यूटेशन के बाद में इसमें जो बदलाव आया इसमें चेंज हुआ और यहाँ पर T की जगह क्या आ गया, A, तो CAC, और फिर आप लोग देखिए यहाँ पर GTG आया, और फिर mRNA जब इससे बना तो उस mRNA के अंदर और ए का जो कॉम्प्लीमेंट्री UG, और इससे 6 पोजीशन के ऊपर ग्लूटेमिक एसिड की जगह क्या बन जाएगा, वैलिन। तो वैलिन ने ग्लूटेमिक एसिड को रिप्लेस कर दिया, है ना। तो यहाँ पर नॉर्मल बीटा ग्लोबिन जीन की बात की जा रही है तो वो क्या हो जाएगा, GAG CTC, ये वाला। और अब नॉर्मल म्यूटेट की बात करें तो वो तो ये रहा GTG और CAC। जी समझ आई आपको? इसको आप लोग NCERT के अंदर अगर देखें, देखो ये इस तरीके से समझा रखा है। ये नॉर्मल वाला HB gene है GAGCTC, उससे mRNA, भाई ये टेम्पलेट की तरह वर्क कर रहा है तो mRNA के अंदर बिल्कुल यही आ गया, और 6 पोजीशन पे इस mRNA के अनुवादन की वजह से ग्लूटेमिक एसिड आ गया। तो ये नॉर्मल जो है HbA peptide बन गया। अगर इस T की जगह A आ जाए तो इससे आप लोग देखिए जो mRNA बनेगा तो एंटी पैरेलल जो इसका होगा GUG, और इससे ग्लूटेमिक एसिड की जगह 6 पोजीशन पे क्या आ गया, वैलिन। जी समझ आई? तो देखो ये नॉर्मल है और ये वाला कौन सा है, अब नॉर्मल। इससे आप लोग को ये मैच करना था, ये नॉर्मल है और ये वाला अब नॉर्मल। बात समझ आई आपको? चले आगे, चलो okay. Who was developer of Punnett square? Punnett square जो है उसके डेवलपर कौन थे? सिंपल सा है, NCERT ने दे रखा है, वो RC Punnett थे, लेकिन वो जो थे जेनेटिक्स थे और वो ब्रिटिश थे, है ना। तो 35 के अंदर सिंपल सा आपको याद रखना था, ब्रिटिश से रिलेटेड थे वो और जेनेटिक्स थे और नाम तो आपका हो ही जाएगा, सिंपल सा याद करना था। और वन देखना प्लियोट्रॉफी के लिए, ठीक है। प्लियोट्रॉफी के लिए अब इसमें आपको NCERT के अंदर आगे प्लियोट्रॉफी अलग से एक पैराग्राफ दे रखा है, उसी से एक क्वेश्चन बना हुआ है। तो पहला देखिए, a single gene can exhibit multiple phenotype expression, बिल्कुल सही है। एक सिंगल जीन जो है वो कई मल्टीपल फिनोटाइपिक इफेक्ट जो देता है उसको प्लियोट्रॉफिज्म कहते हैं, और ऐसे जीन को प्लियोट्रॉफिक जीन कहते हैं, क्योंकि उस जीन के जो प्रोडक्ट है वो मेटाबॉलिक पाथ में जो है काफ़ी संबंधित होते हैं, रिलेटेड होते हैं। अगर वो जीन गड़बड़ हो जाए तो पूरा का पूरा मेटाबॉलिक पाथ जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है और उससे एक साथ कई इफेक्ट जो है फिनोटाइपिक नजर आते हैं। फिर दूसरा देखें, mechanism of pleiotropy in most cases is the effect of a gene on metabolic path which contribute towards same phenotype. यहाँ पर सेम नहीं होगा, यहाँ पर होगा डिफरेंट, ये NCERT ने लिख रखा है। तो सेम की वजह से ये वाला जो यहाँ पर गड़बड़ हो गया। और देख लेते हैं, phenyl ketone urea is one of its example. Phenyl ketone urea जो है उसमें फिनाइल एलेनिन जो है वो टायरोसिन में चेंज होता है, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज से, और टायरोसिन जो वो हमारा थायरोक्सिन बनाता है, मेलेनिन बनाता है। इसके अलावा एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन भी उसी से बनता है। तो अगर ऑटोसोम पर मौजूद जो जीन है अगर उसमें म्यूटेशन हो जाए तो फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज बनेगा नहीं, और अगर वो नहीं बनेगा तो फिनाइल एलेनिन टायरोसिन में चेंज नहीं होगा, और अगर टायरोसिन की कमी हो गई तो इस कमी की वजह से आगे वाली सारी प्रोसेस डिस्टर्ब हो जाएगी और फिनाइल एलेनिन बॉडी के अंदर जमा होता जाएगा और वो कीटोन बॉडीज बना देगा और उससे मेंटल रिटार्डेशन, मतलब एक तरीके से बहुत सारे फिनोटाइपिक इफेक्ट जो है वो नजर आने लगेंगे। फोर्थ देखें, phenylketonuria show mental retardation and reduction in skin pigmentation. Mental retardation क्यों? क्योंकि जो फिनाइल एलेनिन है वो कीटोन बॉडीज बना लेता है, उस वजह से ऐसा हुआ। और स्किन पिगमेंटेशन को क्यों रिड्यूस हुआ? क्योंकि टायरोसिन जो है उसका लेवल कम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ऑड वन पूछा था, तो वो ऑड वन कौन सा हो गया आपका यहाँ पर थर्ड। क्यों हुआ? क्योंकि सेम की जगह क्या आना था, डिफरेंट आना था। चले आगे। Okay, Sahiwal cow of Punjab is developed by, ये एनसीईआरटी ने जेनेटिक्स के अंदर पहले पेज पे जो है वो लिख रखा है इसको, जो है आर्टिफिशियल सिलेक्शन से और डोमेस्टिकेशन की प्रक्रिया से, घरेलूकरण और कृत्रिम चयन की प्रक्रिया से बनाया गया था, ठीक है ना। तो इसके अंदर सिंपल सा था, आंसर थर्ड आपका हो जाएगा। एनसीईआरटी में दे रखा है, आप लोगों को अगर डाउट हो तो फर्स्ट पेज पे चेक कर सकते हैं। Which is not true for Mendel law of dominance. Dominance का जो लॉ था, जो मोनो हाइब्रिड क्रॉस के ऊपर बेस्ड था, उसके लिए क्या पूछा है? Not true पूछ रहे हैं। तो पहले देखें, character are controlled by discrete unit called factor, बिल्कुल सही है, एनसीईआरटी ने लिख रखा है वहां पे। फिर in dissimilar pair of factor one allele dominant the other recessive, ये भी सही है कि इस डिसिमिलर पेयर के अंदर ये जो होगा वो इसके ऊपर क्या होगा, डोमिनेंट होगा, ये भी परफेक्ट है। Factor occur in pair, factor जो है वो पेयर की फॉर्म में होते हैं, या तो इस फॉर्म में है या इस फॉर्म में है और या वो इस फॉर्म में है, पेयर की फॉर्म में होंगे। ओके, फिर फोर्थ देखिए, factor reach successive generation in their parental combination, ये तो सेग्रीगेशन वाला हो गया कि जो फैक्टर है जैसे F1 आया तो F2 के अंदर जब वो जाएंगे तो अपने पेरेंटल कॉम्बिनेशन के अंदर ही जाएंगे, मतलब वो मिक्स नहीं होते हैं, ब्लेंडिंग नहीं होती है। यानी ये जो बातें थी वो किससे संबंधित है, वो आपके सेग्रीगेशन से रिलेटेड है। तो ये वाला जो है वो यहाँ पर मोनो हाइब्रिड के लिए नहीं है, ये सेग्रीगेशन, सॉरी ये वाला जो है वो डोमिनेंस के लिए नहीं है, ये वाला जो है वो सेग्रीगेशन के रेस्पेक्ट में था, तो यही वाला जो है वो not true हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे, ओके, फिर अगला कि इनहेरिटेंस किसका बेसिस है? Inheritance is the basis of heredity, बिल्कुल सही है। इनहेरिटेंस एक कह सकते हैं एक प्रोसेस है जिसके थ्रू कैरेक्टरिस्टिक्स जो वो एक जनरेशन से अगली जनरेशन में जाते हैं ना। और ये जो प्रोसेस है ये किसका बेसिस है? हेरिडिटी का। उसमें भी यही हो रहा है, वो एक तरीके का फिनोमिना है, ठीक है। तो इनहेरिटेंस हेरिडिटी जो है उसका फिनोमिना, सॉरी उसका बेसिस हो जाएगा। चलें, ओके, अगला क्वेश्चन, इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें फाइंड आउट करना है। तो एनसीईआरटी के अंदर जेनेटिक्स के अंदर पहले ही पेज से रिलेटेड ये क्वेश्चन आपको देखना है कि human knew from early 8000 to 1000 BC that one of the cause of variation was hidden in sexual reproduction। बिल्कुल सही है, ये एनसीईआरटी के अंदर पहले पेज के ऊपर दे रखा है कि मनुष्य पहले से ही जानता था इतने टाइम पहले कि जो विविधता का जो कारण है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर ही छुपा हुआ है। हिंदी की एनसीईआरटी में इसको 10,000 लिख रखा है, आपको 1000 ये याद रखना है। इंग्लिश में सही है, ये वाला सही है। दूसरा देखें, human exploited the variation that were naturally present in wild population of plant and animal for selectively breeding, कि मनुष्य ने चयनात्मक प्रजनन की प्रक्रिया से पादपों और जंतुओं की प्रकृति में उपस्थित जैव विविधता का लाभ उठाया। भाई ब्रीडिंग की, अपन लोगों ने ब्रीडिंग का जो चैप्टर पढ़ा है कि आर्टिफिशियल चयन, कृत्रिम चयन, तो ब्रीडिंग की प्रक्रिया से जो वेरिएशन नेचर में थी उसका बेनिफिट उठाया और कम टाइम में अच्छे लक्षणों वाले जीव उत्पन्न किए, तो ये भी सही है। फिर तीसरा देखिए, through natural selection from ancestor wild cow a well known Indian breed Sahiwal cow formed, कि लिखा है कि पुरानी जंगली गायों के प्राकृतिक चयन द्वारा हमने एक उच्च भारतीय नस्ल साहिवाल गाय बनाई। क्या ये सही है? आप लोग एनसीईआरटी देखें कि वहां पर लिखा है आर्टिफिशियल सिलेक्शन, नेचुरल नहीं है। वहां पर क्या लिखा है? आर्टिफिशियल। पहला ही लाइन देख लो ना, मतलब दूसरे के अंदर कि जो मतलब इससे पहले वाला जो क्वेश्चन आया था, एक तो डोमेस्टिकेशन और एक आर्टिफिशियल सिलेक्शन, तो यहाँ पर क्या आना था? आर्टिफिशियल सिलेक्शन, इस वजह से ये वाला जो है इनकरेक्ट हो गया। अगर नेचुरल सिलेक्शन हो, सॉरी, अगर यहाँ पर आर्टिफिशियल सिलेक्शन होता तो ये जो है परफेक्ट हो जाता। अगला देखो, our ancestor knew about the inheritance of character and variation, but they have very little idea about their scientific basis। ये बिल्कुल परफेक्ट है कि हमारे जो पूर्वज थे उनको लक्षणों की वंशागति और विविधता का ज्ञान तो था, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि कैसे ये जो है जो प्रोसेस है वो अगली पीढ़ी के अंदर मूव कर रहा है, इसका साइंटिफिक जो लॉजिक था वो नहीं पता था। तो ये भी एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, ये भी परफेक्ट है। तो यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा था जो थर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये वन मतलब 40 तक बात हो गई है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं।
तो इस क्वेश्चन में आप लोग देखें कि हमें पी प्लांट के अंदर जो डोमिनेंट और रिसेसिव जो करेक्टर है उनको देखना है। क्यों? जैसे कुछ करेक्टर दिए हैं और उसके अंदर जो डोमिनेंट और रिसेसिव ट्रेट जो है उनकी बात हमें यहाँ पर देखनी है कि the incorrect match with respect to dominant and recessive trait in pea plant. ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देखिए कि सीड शेप की बात करें तो ये डोमिनेंट ट्रेट जो है वो है राउंड, यहाँ पे राउंड शेप नजर भी आ रहा है, और रिसेसिव जो वो है रिंकल्ड, तो यहाँ पर नजर भी हमें आ रहा है। ठीक है, तो ये वाला तो सही है और हमें क्या देखना है, इनकरेक्ट। ओके, आगे देखते हैं। पॉड शेप फुल या इन्फ्लेटेड, फुली हुई, और ये है कॉन्स्ट्रिक्टेड, यानी ये वाला रिसेसिव ट्रेट है, यानी ये कॉम्बिनेशन भी जो है वो उचित है, सही है। चलो फिर स्टेम की हाइट की बात करें तो आपको पता है कि यहाँ पर टॉल प्लांट नजर आ रहा है और इसकी तुलना में ये वाला ड्वार्फ प्लांट हमें नजर आ रहा है, तो ये वाला भी सही है। फिर फ्लावर की पोजीशन, और आपको पता है कि फ्लावर पोजीशन में अगर हम लोग डोमिनेंट ट्रेट की बात करें तो वो एक्सियल होगा, और इसमें एक्सियल फ्लावर की जो पोजीशन है डोमिनेंट वो इस तरफ है एक्सियल, और इस तरफ है, इसका मतलब वो रिसेसिव की तरफ है, गलत हो गया। और यहाँ अगर हम लोग रिसेसिव ट्रेट की बात करें फ्लावर की पोजीशन के लिए तो वो टर्मिनल होता है, वो इसमें नजर आ रहा है टर्मिनल, और वो डोमिनेंट में दिखा रखा है, तो ये तो रॉन्ग हो गया ना। तो यही अपना जो है वो आंसर है इन दोनों के डोमिनेंट रिसेसिव ट्रेट के रेस्पेक्ट में, तो आंसर हो जाएगा आपका 4। ठीक है, चले आगे। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आप लोगों ने किया होगा, है ना। इसमें थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देना था कि कौन सा टर्मिनल है और कौन सा जो है वो एक्सियल है। Mendel select 14 true breeding pea plant varieties as a pair which were similar except for। अब आपको पता है कि जो है 14 प्योर वैरायटीज। अब जैसे मैं कहूं कि फर्स्ट पेयर जो है, फर्स्ट पेयर में जैसे एक तो है टॉल और एक है ड्वार्फ। टॉल का जीनोटाइप कैपिटल टी कैपिटल T और ड्वार्फ का स्मॉल टी स्मॉल टी, समझ रहे हो? इसका मतलब है कि बाकी के जो 6 लक्षण बच गए हैं उन 6 लक्षण के लिए ये दोनों समान हैं। वो 6 लक्षण जो हैं उन 6 लक्षण के ट्रेट इन दोनों में समान है, केवल इस एक पेयर के लिए अलग है। और वो क्या है, स्टेम की जो हाइट है उसमें एक तो है टॉल और दूसरा है ड्वार्फ। तो यही आपको यहाँ पे देखना था कि as a pair which were similar except for, किस सिमिलर एक्सेप्ट फॉर किस को छोड़ करके ये आपस में सिमिलर होते हैं। तो आप लोग देखें 2 नहीं होगा, 3 नहीं होगा, 4 नहीं होगा, 1 करेक्टर विद कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट। और कौन सा करेक्टर? तो पर्टिकुलर जिसके करेक्टर की बात की जा रही है, जैसे हाइट के लिए 1 पेयर है टॉल और ड्वार्फ के लिए, तो इस एक को छोड़ करके बाकी ये 6 के लिए ये सिमिलर होगा। एनसीईआरटी की लाइन है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा कौन सा? 4। चले आगे आओ फिर। Which one proved that Mendel result pointed to general rule of inheritance rather than being unsubstantiated ideas? क्या कहना चाह रहे हैं कि निम्न में से किसने यह सिद्ध किया कि मेंडल के परिणाम बिना सोचे समझे होने की बजाय वंशागति के सामान्य नियमों की ओर इशारा करते थे? कि ऐसा नहीं कि हवा में ऐसे तुक्का लगा रहा था मेंडल, वास्तव में वंशागति की तरफ जो है इशारा कर रहा था। लेकिन ऐसा किस स्टेटमेंट से पता लग रहा है? ये एनसीईआरटी की लाइन है, एनसीईआरटी ने इसके लिए लिखा भी है, आप लोग जब एनसीईआरटी में पढ़ोगे तो वहां पर आपको मिलेगा। तो इसमें आप लोग देखें कि the confirmation of his interference from experiment on successive generation of his test plant, कि उसने जो अपना क्रॉस शुरू किया, जैसे शुरुआत में उसने शुद्ध जनक के रूप में ये प्राप्त किए, उसको F1 मिला और F1 के अंदर उसने सेल्फिंग की और इस तरीके से लगातार उसके पास F2, फिर F3 और फिर F4, इस तरीके से पीढ़ी आती गई। और जैसे जैसे इसने लगातार सेल्फिंग की तो जैसा इसने सोचा था उसके अकॉर्डिंग होमोजाइगोसिटी बढ़ती गई और हेट्रोजाइगोसिटी घटती गई। तो आप लोग देखें कि ये जो प्रक्रिया थी इसके थ्रू, इस प्रोसेस के थ्रू ये सिद्ध होता है कि वास्तव में जो मेंडल का जो वर्क था वो ऐसे ही नहीं था, वो जो इनहेरिटेंस है उसके जो प्रिंसिपल है उनकी ओर उस इंडिकेट करता है, ठीक है। तो इसके अंदर आंसर हो जाएगा फर्स्ट। बाकी ऑप्शन बनाए हुए हैं, इनका इनसे कोई लेना देना नहीं है, ये एनसीईआरटी का डायरेक्ट स्टेटमेंट से ही उठाया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो फिर भी मैं एक बार अगर आपको ये बताऊं कि भाई a single gene that can exhibit multiple phenotypic expression, लेकिन ऐसी मेंडल ने कोई बात नहीं की थी। प्लियोट्रॉपिक की क्या मेंडल ने बात की थी? नहीं, तो इसलिए हम लोग इसको नहीं लेंगे। फिर थर्ड वन देखें, it proved through the trait that are controlled by 3 or more gene. Polygenic की भी मेंडल ने बात नहीं की थी, क्योंकि मेंडल ने जो वर्क किया था वो क्वालिटेटिव इनहेरिटेंस पे था, क्वालिटेटिव गुणात्मक, जहां पर एक करेक्टर को एक जीन कंट्रोल कर रहा था।
और दूसरे ये वाला पॉलीजेनिक वाला वो क्वांटिटेटिव है, वो मात्रात्मक है, उसकी मेंडल ने बात नहीं की थी, तो ये भी यहाँ पे रॉन्ग हो गया। और fourth, through the study of physically linked gene, नहीं, लिंकेज की बात हो रही है और इसकी कोई मेंडल ने बात नहीं की थी। ये तो 1900 के बाद में जो है जब माइक्रोस्कोप डिस्कवर हुआ और उसके बाद में मॉर्गन वगैरह ने ड्रोसोफिला पे एक्सपेरिमेंट करके इन सब का डिस्कशन किया था ना। तो ये थर्ड, सेकंड, थर्ड और फोर्थ इससे संबंधित नहीं है, आपका आंसर हो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, फिर भी डाउट हो तो एक बार एनसीईआरटी में देखिए इसके लिए क्या लिखा हुआ है। चले आगे। The recessive trait is seen due to, कि जो रिसेसिव ट्रेट है वो किस कारण नजर आता है, ठीक है ना। तो आप लोग देखिए कि जैसा आपको मैंने पीछे बताया था कि पहले जितने भी रिसेसिव जीन होते हैं वो पहले डोमिनेंट फॉर्म में होते हैं, लेकिन उन डोमिनेंट जीन के अंदर जब म्यूटेशन होता है, उत्परिवर्तन, तो अभी अभी जैसे पीछे भी आपको मैंने बताया क्वेश्चन के अंदर कि म्यूटेशन के परिणाम स्वरूप वो जीन जो है वो रिसेसिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और रिसेसिव रूप में आने के बाद जो है डिपेंड करेगा किस प्रकार का उत्परिवर्तन म्यूटेशन उसके अंदर हुआ है। पॉइंट म्यूटेशन के अंदर है ना, अलग अलग टाइप के म्यूटेशन होते हैं। तो हो सकता है एक एंजाइम बने लेकिन वो कम प्रभावी हो सकता है नॉन फंक्शनल एंजाइम बने, और हो सकता है एंजाइम बने ही ना, समझ रहे हो। तो रिसेसिव ट्रेट को, the recessive trait is seen due to अप्रभावी विशेषक किस कारण दिखाई देता है, और अप्रभावी की बात कर रहा है इसका मतलब कोई पर्टिकुलर म्यूटेशन हुआ है, तो हो सकता है एक नॉन फंक्शनल एंजाइम बने और अगर वो एंजाइम काम नहीं कर रहा है तो उससे कोई पर्टिकुलर फिनोटाइप इफेक्ट पड़ेगा, उससे हमें पता लग जाएगा। दूसरा, because no enzyme is produce, हो सकता है एंजाइम बने ही ना और उस दौरान भी एंजाइम की एब्सेंस में हमें अबनॉर्मल जो फिनोटाइपिक फीचर आएंगे उससे इस चीज़ का पता लग जाएगा। फिर the presence of dominant allele, नहीं, डोमिनेंट एलील की अगर प्रेजेंस होगी तब तो फिनोटाइप नॉर्मल आ ही जाएगा ना, यहाँ पर तो रिसेसिव फिनोटाइप की बात हो रही है, है ना। तो इसके लिए एनसीईआरटी ने जो है कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस, जहां पर डोमिनेंट जीन में जब म्यूटेशन हो रहा है उसके अलग अलग जो रिजल्ट है वहीं पर लास्ट के अंदर ये लाइन लिखी है, आप लोग जब देखोगे आपको पता लग जाएगा। तो फिर आंसर क्या जाना चाहिए, बोथ 1 एंड 2। ठीक है बेटा, चले आगे। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 44।
चलो, select and correct one with respect to chromosomal theory of inheritance. Chromosomal theory of inheritance जो है, जिसको बताया गया, जिसके अंदर क्रोमोसोम जो हैं उनके ऊपर ही जीन के अरेंजमेंट के रिस्पेक्ट में बात हुई थी, तो उसकी हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि it was proposed by Sutton and Boveri, बिल्कुल सही है, है ना। 1900 के बाद जब माइक्रोस्कोप डिस्कवर हुआ तब से इसके अंदर और अच्छी क्रांति आई। सटन और बोवेरी ने फिर जब माइक्रोस्कोप की हेल्प से जब देखा कि सेल डिवीजन के दौरान जब क्रोमोसोम मूवमेंट करते हैं तो जो फैक्टर जीन की बात की जा रही थी मेंडल के थ्रू और मोनोहाइब्रिड के अकॉर्डिंग जब सेग्रीगेशन को समझाया जा रहा था कि इस दौरान किसी भी जो फैक्टर है उसके अल्टरनेटिव फॉर्म अलग हो जाते हैं, तो वो उन्होंने बताया कि वो क्रोमोसोम पे होते हैं और होमोलोगस क्रोमोसोम जब अलग होते हैं तो वो फैक्टर भी क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। तो ये सब चर्चा इस थ्योरी के अंदर की गई थी। और ये भी बताया गया था कि एक सेल के अंदर गुणसूत्रों की संख्या कम होती है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम कम होते हैं, लेकिन नंबर ऑफ जीन ज़्यादा होते हैं। इसका मतलब गुणसूत्र कम है, क्रोमोसोम कम है और जीन ज़्यादा है। इसका मतलब एक गुणसूत्र के ऊपर काफ़ी सारे जो जीन हैं वो उपस्थित होते हैं। चलो और देखते हैं, करेक्ट वन पूछ रहे हैं, तो पहला तो करेक्ट है। अगर पहला करेक्ट है तो इसका मतलब बाकी के तीन के अंदर गड़बड़ है। देखते हैं क्या गड़बड़ है। Behaviour of chromosome is not parallel to behaviour of gene. नहीं, behaviour of chromosome is parallel to the behaviour of gene. आपको पता है कि जो जीन होते हैं, जैसे ये कोई पर्टिकुलर जीन है और ये जो जीन है वो एक लीनियर वे में डीएनए के अंदर व्यवस्थित हो जाता है। ये आपका डीएनए है और उस डीएनए के अंदर मान लो एक जीन यहाँ है, एक जीन यहाँ है, एक जीन यहाँ है। मान लो ये जीन 1 है, ये जीन 2 है, ये जीन 3 है और ये जीन 4 है। काफी सारे जीन एक क्रोमोसोम पर लीनियर वे में है। और फिर ये जो डीएनए है वो हिस्टोन प्रोटीन के साथ मिलकर के आपको पता है क्रोमेटिन बनाता है। और फिर ये जो क्रोमेटिन है वो अरेंज हो जाती है किसके अंदर, क्रोमोसोम में। तो ये गुणसूत्र है और इस क्रोमोसोम में आपका जो डीएनए है वो मौजूद होता है। आपकी सेल के अंदर 46 क्रोमोसोम है तो आपकी सेल के अंदर 46 ही डीएनए है। एक गुणसूत्र के अंदर एक डीएनए होता है, ठीक है ना। तो आप लोग देखें कि इसी क्रोमोसोम पर ये पर्टिकुलर अलग अलग लोकस पर आपके जो है वो जीन उपस्थित होते हैं। जीन 1, जीन 2, जीन 3, जीन 4, इस तरीके से अलग अलग जीन होते हैं। और हर गुणसूत्र ज़्यादातर अब हम लोग देखते हैं कि जैसे ऑटोसोम है तो पेयर के फॉर्म में होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम होते हैं। तो इन अगर ये पेयर की फॉर्म में है तो इसका मतलब है कि जिस लोकस पर कोई पर्टिकुलर जीन यहाँ पर है ए, तो उसके सामने भी वैसा का वैसा उसकी फोटोकॉपी की फॉर्म में जो डीएनए जिस समजात गुणसूत्र होमोलोगस क्रोमोसोम पे है तो उसी पोजीशन पे उसका अल्टरनेटिव फॉर्म एलील वहां पर भी होगा, है ना। तो क्रोमोसोम जीन जो क्रोमोसोम है ना, बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो पैरेलल होता है बिहेवियर ऑफ जीन के, क्योंकि जीन क्रोमोसोम में ही होते हैं पर्टिकुलर लोकस पे। तो अगर सेग्रीगेशन के दौरान ये क्रोमोसोम अलग अलग गैमेट के अंदर जाते हैं तो उनके साथ उस एक जीन के दोनों अल्टरनेटिव फॉर्म भी चले जाते हैं, ठीक है ना। तो ये वाला जो है वो गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे नोट लगा हुआ है। तीसरा देखते हैं कि chromosome and gene occur in pair in diploid and haploid cell respectively. नहीं, क्रोमोसोम और जो जीन है वो पेयर्ड फॉर्म में डिप्लॉइड सेल में ही होता है, हैप्लॉइड सेल में तो वो हैप्लॉइड फॉर्म के अंदर होते हैं, समझ रहे हो। हैप्लॉइड सेल मतलब गैमेट जो है उसके अंदर, जैसे हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम है तो उसके अंदर तो केवल 23 क्रोमोसोम ही होंगे, 22 ऑटोसोम और एक एक्स या एक वाई अगर मेल की बात कर रहे हैं, और अगर फीमेल है तो 22 ऑटोसोम और एक एक्स, यानी उस दौरान अगर क्रोमोसोम अनपेयर्ड है तो जीन भी अनपेयर्ड होंगे, उनके एलील उसके अंदर उपस्थित नहीं होंगे। बात समझ आई? चले आगे। तो ये वाला भी यहाँ पर गड़बड़ हो गया। चौथा देखिए, the paired condition of chromosome as well as Mendelian factor is restored during fertilization. Gametogenesis के दौरान जब मियोटिक डिवीजन होता है तो डिप्लॉइड सेल से हैप्लॉइड सेल बनते हैं, और मेल और फीमेल जो सेल गैमेट्स जो हैप्लॉइड होते हैं, 23 23 ह्यूमन की बात करें, अगर वो मिलेंगे फर्टिलाइजेशन और डिप्लॉइड स्टेज बनी जाइगोट, तो जाइगोट के अंदर तो वो 2-1 स्टेज आ गई, और वो रिस्टोर कब हुआ? फर्टिलाइजेशन के दौरान। और डिप्लॉइड से हैप्लॉइड कब हुआ? जब गैमेटोजेनेसिस हुआ। तो यहाँ पे देखना कि the paired condition of chromosome as well as Mendelian factor is restored during gametogenesis, नहीं फर्टिलाइजेशन। तो ये वाला भी यहाँ पर रॉन्ग हो गया, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट। ठीक है बेटा, चले चलो आगे है कि for the study of sex linked gene who carried out several dihybrid cross in Drosophila. हम लोगों ने यहाँ पर मॉर्गन के लिए पढ़ा है कि मॉर्गन ने लिंकेज की स्टडी के लिए जो है काफ़ी सारे क्रॉस किए थे ड्रोसोफिला में डाई हाइब्रिड, जिसकी चर्चा भी हम लोग आगे करेंगे भी। आप लोगों ने क्वेश्चन भी उसके लगाए हैं, आए हैं पेपर के अंदर, है ना। तो सीधा आंसर था मॉर्गन।
Okay, Drosophila was used as a experimental material because Drosophila को मॉर्गन ने अपने प्रयोग के लिए एक सामग्री के रूप में इस्तेमाल क्यों किया? किसी भी एक्सपेरिमेंटल मटेरियल को यूज करने से पहले ये देखा जाता है कि उसका लाइफ स्पैन लंबा है या छोटा है। छोटा होना चाहिए क्योंकि जल्दी ही अगली जनरेशन मिल जाती है। उसकी प्रोजेनी का नंबर कितना है, वो प्रोजेनी अगर ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि अगर नंबर ऑफ प्रोजेनी ज़्यादा होंगे तो डेटा का एनालिसिस करना, उसमें एरर का आना बहुत कम हो जाता है, ठीक है ना। सैंपल साइज का बड़ा होना रिजल्ट को और ऑथेंटिक बना देता है, तो प्रोजेनी का नंबर ज़्यादा होना चाहिए। उसको लेबोरेटरी में हैंडल करना ईजी होना चाहिए। सिंपल सिंथेटिक मीडियम पे अगर उसको कल्चर कर लिया जाए तो ये ईजी रहता है, है ना। तो इन सब की हम लोग बात कर लेते हैं। तो Drosophila was used as a experimental material because it has a long life span. नहीं, हमें तो शॉर्ट लाइफ स्पेन चाहिए ना, और उसका तो शॉर्ट लाइफ स्पेन ही होता है, ये वाला गलत हो गया। फिर it has high number of morphological similar chromosome, high number थोड़ी है, लो नंबर है, 8 क्रोमोसोम इसके पास, या मैं कहूँ 4 पेयर, है ना। तो ये वाला भी यहाँ पर गड़बड़ हो गया। फिर single mating produce very few, very few नहीं है, काफी सारी प्रोजेनी जो है वो क्रिएट की जाती है इसके थ्रू। फिर 4 देखें, Drosophila could be grown on simple synthetic medium in laboratory. बिल्कुल जो बनाना पल्प है, फ्रूट की जो लुगदी है, उस पर सिंपली उसको जो है वृद्धि कराई जा सकती है, ग्रोथ कराई जा सकती है। तो ये भी एनसीईआरटी के स्टेटमेंट है, उन्हीं से क्वेश्चन बना हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसके अंदर? 4, 47 के अंदर 4। चले ओके, तो ये क्वेश्चन बताओ कितने लोगों ने सही किया था? तो ये एक टेबल अपनी एनसीईआरटी के अंदर दी हुई है और इस टेबल के अंदर ए और बी को कंपेयर किया गया है। जैसा अभी अपन ने बात की कि जो क्रोमोसोमल थ्योरी उसमें बताया गया कि जो क्रोमोसोम और जीन है उसका बिहेवियर एक दूसरे के पैरेलल होता है, क्योंकि अब मैं अभी अभी मैंने बताया कि जो जीन है वो पर्टिकुलर लोकस पर क्रोमोसोम पर पाए जाते हैं और एक जीन की दो अल्टरनेटिव फॉर्म होती है जो बिल्कुल आमने सामने लोकस के ऊपर मौजूद होती है। तो अगर सेग्रीगेशन की प्रोसेस होगी, क्रोमोसोम अलग होगा तो जीन भी अलग होगा, है ना। और क्रोमोसोम अगर पेयर फॉर्म में है तो जीन भी पेयर फॉर्म में होंगे। और अगर और बातें हम लोग करें तो देख लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए कि select and incorrect option for the comparison between behaviour of chromosome and gene. यहाँ पर क्रोमोसोम और जीन जो है उसके बिहेवियर में कंपैरिजन किया गया है। एक तरफ ए लिखा है, एक तरफ बी लिखा है, और हमें इन पॉइंट्स के अकॉर्डिंग ये देखना भी है कि ए क्या है और बी क्या है। तो सबसे पहले occur in pairs, occur in pairs. अब आपको पता है कि जो क्रोमोसोम है वो पेयर की फॉर्म में होते हैं और उनके ऊपर लोकस पर जो जीन होता है वो भी पेयर्ड फॉर्म में है। अगर क्रोमोसोम एक ही होमोलोगस क्रोमोसोम एक ही सेल के अंदर है, इस तरीके से एक क्रोमोसोम आप लोग और ले लो इसके अंदर, मान लो ये फोर्थ है, ये मान लो फिफ्थ है, तो इसके ऊपर आप लोग किसी लोकस पे एक और जीन ले लो, मान लो कैपिटल ए स्मॉल ए। तो अगर अकर इन पेयर, ये फोर्थ क्रोमोसोम पेयर फॉर्म में एक पैटर्नल है जो पिता से है, एक मैटरनल है, ये भी एक पैटर्नल है, एक मैटरनल है। तो ये देखो, ये fourth chromosome homologous chromosome pair form में है, तो उसके ऊपर मौजूद जो जीन है वो भी पेयर फॉर्म में होगा, उसके भी अल्टरनेटिव फॉर्म उसके साथ है, समझ रहे हो। तो फर्स्ट जो है वो तो सही है कंपैरिजन, हालांकि इसे क्लियर नहीं हो रहा कि कौन सा क्रोमोसोम के लिए और कौन सा जीन के लिए है। फिर सेकंड देखें कि segregate at the time of gamete formation such that only one of the each pair is transmitted to a gamete। कि गैमेट फॉर्मेशन के दौरान इस तरीके से सेग्रीगेट होते हैं कि जो दो सेल बनती है, मान लो ये दो सेल बनी है, मान लो ये हैप्लोइड सेल है, तो देखना ये जो ब्लैक वाला क्रोमोसोम हम लोगों ने शो किया है कौन सा है, पैटर्नल, तो पैटर्नल इसमें आ गया और उसके ऊपर ये कैपिटल टी आ गया। फिर मैटरनल एक अपन लोग ये वाला ले ले, फिफ्थ वाला, कि जो फिफ्थ वाला जो मैटरनल है एक इसमें आ गया एम और उसके ऊपर ये स्मॉल ए, ठीक है। फिर इसके जैसे इससे पैटर्नल इसमें आया तो इससे मैटरनल इसमें आ गया, ये मैटरनल इसमें ले लेते हैं, ये एम और उसके ऊपर ये कैपिटल टी, ठीक है। और एक जो क्रोमोसोम नंबर फिफ्थ है उसकी अगर हम लोग बात करें, अगर स्मॉल इधर आया तो कैपिटल ए वाला इसके अंदर आ गया, और ये वाला जो कैपिटल ए वाला है वो कौन सा, पैटर्नल। अब आप लोग इसको समझो कि हम लोगों ने इस सेल के अंदर दो क्रोमोसोम लिए, एक फोर्थ पेयर और एक फिफ्थ पेयर। और फोर्थ जो पेयर है उसमें पैटर्नल मैटरनल पे कोई जो जीन है उसके दोनों अल्टरनेटिव फॉर्म मौजूद है, और फिफ्थ क्रोमोसोम पर भी कोई जीन ए है उसकी अल्टरनेटिव फॉर्म पैटर्नल मैटरनल पे उपस्थित है। तो जब भी गैमेटोजेनेसिस की प्रोसेस होगी तो इनका सेग्रीगेशन हो गया, और ये सेग्रीगेट होकर के जैसे ये पैटर्नल और जैसे अपन ने यहाँ पर पैटर्नल मैटरनल कर लिया, तो मान लो कि ये दोनों एक सेल में आ गए और ये दोनों एक सेल में आ गए। तो अगर होमोलोगस क्रोमोसोम अलग हो रहे हैं, जैसे ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम वो अलग हो गया एक ही सेल में, एक ही सेल में, तो ये भी अलग हुआ। और जब ये अलग हुए जब इनका सेग्रीगेशन हुआ तो इन पर मौजूद जो जीन है उनका भी सेग्रीगेशन हो गया। तो segregate at the time of gamete formation, कि ये वाला इस सेल में, एक ये वाला इस सेल में, और such that only one of each pair is transmitted to a gamete, कि ये इस पेयर में एक इसमें आ गया और एक इसमें आ गया, इस पेयर में एक इसमें आ गया और एक इसमें आ गया, ठीक है। अब जैसे इस तरफ वालों को एक साथ देखा है तो मैं इस रेड वाले को मैटरनल कर देता हूँ और इसके ऊपर इसको कैपिटल ए कर देता हूँ, और ये जैसे इसके अंदर है कैपिटल ए मैटरनल, और ये वाला इधर आया तो इसको मैं मैटरनल कर देता हूँ और इसके ऊपर ये स्मॉल ए लगा देता हूँ। तो आप लोग देखें कि क्रोमोसोम के जो पेयर हैं होमोलोगस क्रोमोसोम, वो इस तरीके से सेग्रीगेट होते हैं कि उस पेयर में कोई एक अलग गैमेट में जा रहा है और कोई एक अलग गैमेट में जा रहा है। अब अगर वो अलग अलग हो रहे हैं तो उनके ऊपर मौजूद जो एलील है वो भी क्या हो गए, अलग अलग हो गए। यहाँ पर लिखा है कि segregate at gamete formation and only one of each pair is transmitted to a gamete. वही बात इसके लिए भी है, है ना। तो इससे भी क्लियर वैसे हो नहीं रहा है कि कौन सा एग्जैक्टली जीन है और कौन सा एग्जैक्टली क्रोमोसोम है। फिर तीसरा देखो कि independent pair segregate independently of each other, और यहाँ पे लिखा है one pair segregate independently of another pair. इसको अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो इसको एक बार हटा देते हैं। यहाँ खाली जगह है, इसमें समझो उसको, ठीक है ना। इस स्पेस में आपको मैं समझा रहा हूँ कि जैसे यहाँ पर ये एक सेल है और इसके अंदर एक होमोलोगस क्रोमोसोम हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं, कलर थोड़ा इसका चेंज कर लेते हैं, एक इसका होमोलोगस इस तरफ ले लेते हैं। मान लो ये पैटर्नल है और ये मैटरनल है, ठीक है, और ये फोर्थ पेयर है, फोर्थ पेयर, और इस तरफ हम लोग एक और क्रोमोसोम ले लेते हैं। मान लो ये मैटरनल है और ये कौन सा है, थर्ड, ये मान लो कौन सा पेयर है, थर्ड होमोलोगस पेयर, एक पैटर्नल और एक मैटरनल। ये मान लो वो मैटरनल था, ये पैटर्नल है, और ये थर्ड पेयर है। ये आपस में होमोलोगस है और ये आपस में होमोलोगस है, और इनके ऊपर कोई पर्टिकुलर जीन दिखा देते हैं, जैसे कैपिटल ए कैपिटल ए और यहाँ पर स्मॉल ए स्मॉल ए, ठीक है। और यहाँ पर एक जीन और दिखा देते हैं, जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी और यहाँ पर स्मॉल टी स्मॉल टी।
अब देखो कि जब भी गैमेट का फॉर्मेशन होगा तो इस फोर्थ पेयर का जो असोर्टमेंट है, कि जैसे मेटाफेजिक प्लेट पे इस तरीके से सेंट्रोमियर है, तो इस फोर्थ पेयर का जो असोर्टमेंट है जिसमें पैटर्नल ऊपर और मैटरनल नीचे है, इनका असोर्टमेंट, इनकी जो व्यवस्था है वो इस पे डिपेंड नहीं करेगी। किस पे? थर्ड पेयर पे। कैसे कि ना ये इन्हें कंट्रोल नहीं कर रहा है कि पैटर्नल इस तरफ रखना है मैटरनल इस तरफ, इनकी मर्जी है, मैटरनल इधर आ सकता है पैटर्नल इधर आ सकता है। और इनका असोर्टमेंट मेटाफेजिक प्लेट पे इन पर डिपेंड नहीं है। इसमें आप लोग देखें कि मैटरनल ऊपर और पैटर्नल नीचे हो सकता है, पैटर्नल ऊपर मैटरनल नीचे हो। तो इस तरीके से एक पेयर का, एक इंडिपेंडेंट पेयर का असोर्टमेंट दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो ये लाइन देखो अभी इस क्वेश्चन के अंदर कि independent pair segregate independently of each other. Independent pair, जैसे आपको नजर आ रहा होगा ये इंडिपेंडेंट पेयर कौन सा, fourth pair. Independent pair segregate, independent pair segregate independently of each other, independent pair segregate independently of each other, मतलब ये पेयर और ये पेयर इंडिपेंडेंट है और इंडिपेंडेंट पेयर जो है वो इंडिपेंडेंटली एक दूसरे के सेग्रीगेट होते हैं। फिर इधर लिखा है कि one pair segregate independently of another pair. अब यहां आप लोग देखें, one pair segregate independently of another pair, one pair, तो वन पेयर का मतलब यहां पर कलर दूसरा ले लूं मैं, ब्लू ले लूं, ग्रीन ले लूं, दिखेगा नहीं यार। चलो, तो वन पेयर जैसे कैपिटल ए कैपिटल ए, ये पेयर इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेट होगा इस पेयर से, या ये वाला जो पेयर स्मॉल ए स्मॉल ए इससे इंडिपेंडेंट असॉर्ट होगा, क्योंकि आप लोग देखें कि इनके बीच में जो है अगर दूरी है तो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो जाता है। और जब भी जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस होती है, देखो थोड़ा सा आपको मैं यहाँ दिखा देता हूँ कि मान लो ये एक होमोलोगस क्रोमोसोम है पैटर्नल और ये एक और होमोलोगस क्रोमोसोम है मैटरनल।
यहाँ पर कैपिटल ए और इस पर भी कैपिटल ए है, इस पे स्मॉल ए है, इस पे स्मॉल ए है, है ना। और यहाँ पर हम लोग कैपिटल बी कैपिटल बी ले ले और यहाँ पर स्मॉल बी स्मॉल बी ले ले। तो आप लोग यहाँ देखें कि जब गैमेट जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस होती है, मियोसिस 1, प्रोफेज 1 और पैकाइटिन स्टेज, तब यहाँ पर जीन एक्सचेंज होता है। तो ये वाला हिस्सा इधर और ये वाला हिस्सा इधर, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो जाता है। तो अगर जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो रहा है तो ये जो वन पेयर है इनका सेग्रीगेशन इन पे डिपेंड नहीं है और इनका इन पे नहीं है, अगर जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो रहा है। हाँ, अगर लिंकेज है, अगर ये जो नॉन एलिलिक जीन है बिल्कुल पास में हो, इनके मध्य में लिंकेज हो, संलग्नता हो, तब इनका जो असॉर्टमेंट है वो इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता। हाँ, अगर दूर दूर है तब इनका इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट हो सकता है और उसमें हेल्प करता है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, ठीक है ना। तो यहाँ देखें कि इंडिपेंडेंट पेयर जिसके अंदर क्रोमोसोम की बात की जा रही है, एक इंडिपेंडेंट पेयर ये है और एक इंडिपेंडेंट पेयर ये है, segregate independently of each other, और वन पेयर। अब यहाँ पर है ना, देखो कि सबसे पहले इंडिपेंडेंट पेयर का नाम लिख दिया और यहाँ पर पहले सीधा वन पेयर, यानी यहाँ पर जो है इंडिपेंडेंट सीधा यूज नहीं करते हुए, क्योंकि वहां यहाँ आप लोग देखें कि एक क्रोमोसोम पर वो जीन एक साथ ही मौजूद है, हाँ उनके बीच में दूरी होती है, जिसकी वजह से जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस हो सकती है। तो one pair segregate independently of another pair due to genetic recombination, यानी यहाँ पर किसकी चर्चा हो रही है, जीन की। तो ये वाला भी स्टेटमेंट सही है, ये भी सही है, एनसीईआरटी की लाइनें हैं। फिर आप लोग देखें कि column A represent gene, column A gene के लिए नहीं है, कॉलम ए जो है वो क्रोमोसोम के लिए है, और column B represent chromosome नहीं, कॉलम बी जो है वो जीन के लिए है, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये उल्टा हो गया, इसलिए फोर्थ वाला जो है वो यहाँ पर इनकरेक्ट हो गया है, ठीक है ना। तो चीज समझ आई होगी आपको। तो ये एनसीईआरटी की ही एक सारणी, एक टेबल है जिसके अंदर दोनों को कंपेयर करते हुए दे रखा है और उसमें आपको लास्ट में पूछा गया कि कौन सा क्रोमोसोम है और कौन सा जीन है। तो आपको याद रखना है कि ये वाला क्रोमोसोम है और ये वाला जीन है। तो यहाँ पर गलत कौन सा हो गया, फोर्थ। चले आगे। ओके, अभी जो चर्चा अपनी हुई थी उसी पे बेस्ड है ये। एनसीईआरटी की दो फिगर है और इन फिगर में आप लोग देखेंगे क्रोमोसोमल थ्योरी के पेज वाले में कि इस टेबल के जस्ट नेक्स्ट जो है सबसे पहले सेग्रीगेशन का एक फिगर है। सेग्रीगेशन गैमेटोजेनेसिस के दौरान होमोलोगस क्रोमोसोम का अलग अलग होना है, उसको प्रदर्शित करता है और उसके लिए एनसीईआरटी ने इन फिगर को दिया गया। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि select correct option with respect to figure given below, कि नीचे दिए गए चित्र के लिए सही विकल्प का चुनाव करें। तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर दो चित्र हैं, ए और बी। अब ए और बी के अंदर अगर हम लोग देखें कि ए क्या प्रदर्शित कर रहा है, ए क्या शो कर रहा है और बी क्या शो कर रहा है, तो वो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ आप लोग देखें कि फिगर बी की अगर पहले मैं बात करूं तो इसके अंदर ये जो है वो G1 है, ये जो है वो G2 है, ये वाला जो है वो मियोसिस एनाफेज फर्स्ट है और ये मियोसिस सेकेंड है और ये जर्म सेल है, जर्म सेल, ठीक है ना। एनसीईआरटी के अंदर ये डायग्राम दे भी रखा है। तो आप लोग देखें कि ये जो फिगर है इसके अंदर सबसे पहले G1 phase है और G1 phase के अंदर मान लो ये जो ये पैटर्नल और ये मैटरनल, ये पेयर है फोर्थ पेयर, होमोलोगस पेयर, और ये मान लो हरे वाला पैटर्नल और ये मैटरनल, और ये मान लो सिक्स्थ पेयर है होमोलोगस। लेकिन एस फेज में जो है वो डीएनए रेप्लिकेशन होता है। आप लोग देखें कि अगर मैं उसको डायग्रामेटिकली यहाँ दिखाऊं, ये मान लो पैटर्नल और वो एम वाला मैटरनल। अब इनके अंदर जो है वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, इसमें भी है एक डीएनए और एक डीएनए इसके अंदर है। अब डीएनए रेप्लिकेशन की प्रक्रिया जब होती है इस फेज में, तो उस डीएनए रेप्लिकेशन की वजह से ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम है ये सिस्टर क्रोमेटिड्स में बदल जाता है, अर्ध गुणसूत्रों में। और उसी की वजह से अब आप लोग देखें कि डीएनए रेप्लिकेशन जब हुआ, G1 phase ये है, उस दौरान सेल 2N है और कितनी है 2C। लेकिन एस फेज के बाद जब डीएनए रेप्लिकेशन हो जाता है तो इसका सिस्टर क्रोमेटिड बन जाता है। तो आप लोग देखें कि पूरा ही रब हो गया, चलो एक बार दोबारा बना देता हूँ मैं। पैटर्नल मैटरनल, एक single standard sorry double standard DNA इसमें और एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए इसमें, बिल्कुल एक जैसे डीएनए होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम है ये। और सेल अगर G1 में है तो ये 2N है और 2C है। लेकिन एस फेज के बाद जब ये G2 में आती है तो डीएनए रेप्लिकेट हो जाता है और उस वजह से अब ये यहाँ पर सिस्टर क्रोमेटिड में चेंज हो गया। ये सिस्टर क्रोमेटिड पैटर्नल पैटर्नल और ये वाला इसकी भी सिस्टर क्रोमेटिड।
मैटरनल मैटरनल, और इनके अंदर जो है वो डीएनए मौजूद होता है। तो देखो कि जब डीएनए रेप्लिकेशन हुआ तो एक एक स्ट्रैंड तो पेरेंटल था और एक एक उनके अंदर नया बन गया, तो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। और ऐसा ही इसके साथ भी हुआ कि इसके अंदर भी डीएनए रेप्लिकेट होकर के डीएनए डबल हो गया। तो यहाँ पे देखिए अब भी सेल 2n है, लेकिन अब सेल के अंदर डीएनए कंटेंट 4C हो गया। और फिर इस होमोलोगस क्रोमोसोम में आपको देखिए ये सिस्टर क्रोमेटिड है, संतति अर्ध गुणसूत्र, ये संतति अर्ध गुणसूत्र और ये असंतति अर्ध गुणसूत्र, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, और इनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है, क्रॉसिंग ओवर होता है। और आप लोग देखिए वही चीज यहाँ दिखा रखी है, G1 फिर G2, और G2 के बाद में आप लोग देखें कि मियोसिस 1 और मियोसिस 1 और उसके अंदर एनाफेज फर्स्ट, उसमें दो मेटाफेजिक प्लेट बनती है और दोनों मेटाफेजिक प्लेट के दौरान आप लोग देखें ये होमोलोगस क्रोमोसोम अलग अलग हो रहे हैं, ये भी और ये भी। और फिर ये मियोसिस 1 के अंदर anaphase first, telophase first, cytokinesis first complete हो गया, दो सेल बन गई। अब meiosis second, prophase second, metaphase second, anaphase second, telophase second और साइटोकाइनेसिस सेकंड भी पूरा हो गया। तो इस सेल से दो सेल ये बन गई, दोनों अलग अलग, ये एन, ये एन, ये एन, ये एन, और ये सारी की सारी 1C, 1C, 1C and 1C। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर एक डिप्लॉइड सेल से एक 2n cell से एन सेल बन रही है और क्रोमोसोम का सेग्रीगेशन हो रहा है गैमेटोजेनेसिस के दौरान। इसका मतलब है कि बी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? Segregation of chromosome. B जो है वो गुणसूत्रों के विलगन को प्रदर्शित कर रहा है गैमेटोजेनेसिस के दौरान। और फिर ए, तो ए की अगर हम लोग बात करें, अब मैं आपको ए और एक्सप्लेन कर देता हूं, ये रब कर देता हूं। तो ए तो हो गया किसके लिए? सेग्रीगेशन। बी देखो, अब बी के अंदर आप लोग देखिए कि एनसीईआरटी के फिगर में ऐसे दो फिगर दिखा रखे हैं और इसके अंदर कलर चेंज कर दिया। जैसे मियोसिस 1 एनाफेज फर्स्ट है, ये पैटर्नल और ये मैटरनल, ये वाला जो है वो फोर्थ पेयर है और ये वाला मान लो सिक्स्थ पेयर है। पैटर्नल मैटरनल, ये मान लो मैटरनल और ये मान लो पैटर्नल है। तो आप लोग देखिए कि इस व्यवस्था में इस फोर्थ पेयर का पैटर्नल उसके साथ सिक्स्थ पेयर का मैटरनल एक सेल में जा रहा है और उस सेल के अंदर फोर्थ पेयर का मैटरनल उसके साथ सिक्स्थ पेयर का पैटर्नल जा रहा है।
और ऐसा जब हुआ तो ये दोनों इस सेल में और ये दोनों इस सेल में। अब यहाँ पर मियोसिस सेकेंड और एनाफेज सेकेंड कंप्लीट होगा, तो फिर ये वाला जो पेयर है वो सेग्रीगेट हुआ, मतलब अब यहाँ पर सेंट्रोमियर ब्रेकडाउन हुआ। एनाफेज सेकेंड के अंदर एक ही मेटाफेजिक प्लेट बनती है और सिस्टर क्रोमेटिड जो है उनके बीच का जो सेंट्रोमियर है वो ब्रेक होता है, और वही यहाँ पे हो रहा है, ब्रेक हुआ, इसका भी इसका भी, इसका भी इसका भी, इस तरीके से दो सेल इससे बन गई, दो सेल इससे बन गई। बिल्कुल एक ऐसा ही फिगर उसके साथ और दिया है, और उसमें अलग इस ऑरेंज के साथ हो सकता है रेड हो, और इस येलो के साथ जो है वो हो सकता है ग्रीन हो, और उसमें फिर व्यवस्था बदल जाएगी कि मैटरनल के साथ फिर मैटरनल और पैटर्नल के साथ पैटर्नल। तो इसका इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट इन पर डिपेंड नहीं है कि ये जो है कि मैटरनल इधर आए या पैटर्नल इधर आए या मैटरनल, या मैटरनल इधर आए या पैटर्नल, इन पर डिपेंड नहीं करेगा, इनकी मर्जी है। और ये वाले कि मैटरनल इधर आए या पैटर्नल, या पैटर्नल इधर या मैटरनल, इनका असॉर्टमेंट इन पे डिपेंड नहीं करेगा। इस तरीके से आप लोग देखें कि इनका अगर असॉर्टमेंट बदलेगा तो यहां पर जो गैमेट्स बनेंगे, यहां पर जो गैमेट्स बनेंगे उनके अंदर भी क्रोमोसोम का कॉम्बिनेशन बदल जाएगा। ये समझ रहे हो? तो ये हो जाएगा इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। तो अब देख लेते हैं हमें क्या देखना है, करेक्ट देखना है। तो figure A represent independent assortment of chromosome, बिल्कुल सही है। And figure B show chromosome segregation during gamete formation, ये आंसर हो गया अपना तो परफेक्ट। तो और देख लेते हैं कि फिगर ए रिप्रेजेंट सेग्रीगेशन नहीं, फिगर ए वाला सेग्रीगेशन नहीं है। बोथ फिगर शो सेग्रीगेशन, बिल्कुल नहीं। Figure A represent independent assortment of chromosome and figure B show chromosome segregation during mitotic division. Mitotic division नहीं, माइटोटिक डिवीजन जो है वो सोमेटिक सेल में हो रहा है, ये तो जर्म सेल है और इनके अंदर तो मियोटिक डिवीजन होता है। तो यहाँ पर क्या आता, मियोटिक, तब सही होता। चीज समझ में आई आपको? और परफेक्ट समझाऊं, और क्लियर करूं? चलो तो अभी आप लोग देखें कि आंसर कौन सा हो गया 49 का, फर्स्ट। इससे और क्लियर हो जाएगा। अब देख लो आप लोग एनसीईआरटी में सेग्रीगेशन के बाद में इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की ये दो डायग्राम दे रखे हैं और वहां पर दो पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी 1 और पॉसिबिलिटी सेकंड। पॉसिबिलिटी 1 में क्या है कि वन लॉन्ग ऑरेंज क्रोमोसोम ये वाला and short green chromosome and long yellow and short red chromosome at same pole, एक पोल की तरफ है और एक पोल की तरफ है तो मियोसिस 1 हुआ, फिर मियोसिस 2 हुआ, तो ऑरेंज के साथ ग्रीन आ गया और आपके येलो के साथ में रेड आ गया, समझ रहे हो। इनका असॉर्टमेंट इन पे डिपेंड नहीं है और इनका असॉर्टमेंट इन पे डिपेंड नहीं है। इस बार देखो असॉर्टमेंट चेंज हो गया, ऑरेंज के साथ रेड और येलो के साथ ग्रीन, मियोसिस 1 मियोसिस 2। और आप लोग देखें इस दौरान ऑरेंज के साथ ग्रीन था तो अब यहाँ पे ऑरेंज के साथ रेड है, यहाँ पे येलो के साथ ग्रीन है। यही है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। मोनोहाइब्रिड के बेसिस पे आया था या डाई हाइब्रिड, किस प्रकार का क्रॉस, डाई हाइब्रिड क्रॉस है ना। इसमें मान लो एक करेक्टर जो था capital T capital T small t small t, और दूसरे वाला जैसे कैपिटल आर कैपिटल आर और स्मॉल are small are, वो अलग अलग क्रोमोसोम पे होने जरूरी है, समझ रहे हो। तो एक करेक्टर का जो असॉर्टमेंट है वो दूसरे पे डिपेंड नहीं है और दूसरे का पहले पे नहीं है, क्योंकि उन करेक्टर के जो अल्टरनेटिव फॉर्म है वो डिफरेंट डिफरेंट क्रोमोसोम पे है और वो उनका बिहेवियर तो पैरेलल एक दूसरे के पैरेलल है। अगर वो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट शो करेंगे तो फिर उस करेक्टर की जो अल्टरनेटिव फॉर्म है उनका भी होगा। जी समझ में आई? ओके, तो ये बात हो गई हमारा क्वेश्चन नंबर 49 की। चले आगे। ये क्वेश्चन काफी शानदार क्वेश्चन था, उम्मीद है मैक्सिमम बच्चों ने इसको सही किया होगा। तो यहाँ पे देखिए कि ये ड्रोसोफिला है, मॉर्गन का स्टडी मटेरियल जिसको कहा था, ये जिसका साइज बड़ा है, इसका साइज बड़ा है, ये जो है फीमेल है, सॉरी थोड़ा सा साइन गलत कर दिया मैंने, इसका साइज बड़ा है, ये है फीमेल, और इसका साइज छोटा है, ये है मेल, ठीक है। और यहां आप लोग देखें कि how many statement are correct for given figure, कितने इसके लिए सही है। तो it is Drosophila melanogaster, बिल्कुल सही है, लेकिन ए के लिए लिखा है फीमेल, ए के लिए लिखा है फीमेल, लेकिन ए का साइज तो छोटा है और जो छोटा है वो मेल है, तो ये वाला तो गड़बड़ हो गया। और बी के लिए लिखा है मेल, लेकिन बी तो क्या है फीमेल, तो इसका मतलब है ए वाला रॉन्ग हो गया। फिर ए बिग फ्रूट फ्लाई, नहीं एनसीईआरटी लिखा है बिग की जगह क्या स्मॉल, एक छोटी फल मक्खी, ये भी गलत हो गया। फिर complete their life cycle in about 2 week, बिल्कुल सही है, शॉर्ट लाइफ स्पेन है, ये वाला ट्रू हो गया। फिर सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म होता है, बिल्कुल होता है, लैंगिक द्विरूपता होती है, नर छोटा है मादा बड़ी है, और जो मादा है उसके अंदर पीछे की तरफ ओविपोजिटर होते हैं, ठीक है ना, तो ये वाला परफेक्ट है। फिर ई देखें, with many type of hereditary variation, ये भी सही है, माइक्रोस्कोप से पता लग जाता है। फिर एफ देखें, it contain 4 pair of chromosome, 4 pair यानी इसके पास 8 क्रोमोसोम होते हैं, ये भी सही है। फिर male with XY, male जो है उसके अंदर XY condition होती है, एंड फीमेल विद XX, बिल्कुल सही, ये भी परफेक्ट हो गया। फिर एच देखें कि Y chromosome is responsible for sex determination in male, कि वाई क्रोमोसोम जो इस मेल में है वो सेक्स डिटर्मिनेशन में इन्वॉल्व है। बताओ है क्या? वाई क्रोमोसोम ह्यूमन के अंदर जिस तरीके से मेल के अंदर सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए इन्वॉल्व है, वाई क्रोमोसोम जैसे हमारे अंदर लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेदार है, वैसे ड्रोसोफिला में जिम्मेदार नहीं है। वहां पर मेलनेस के जीन जो हैं वो ऑटोसोम पर होते हैं और फीमेलनेस के जीन जो हैं वो एक्स क्रोमोसोम पे होते हैं। तो उसमें एक्स क्रोमोसोम और ऑटोसोम के सेट का जो रेशियो है उनकी वजह से जो है सेक्स डिटरमाइन होता है। हाँ, वाई क्रोमोसोम जो है मेल की फर्टिलिटी के लिए, स्पर्मेटोजेनेसिस शुक्राणु निर्माण के लिए जिम्मेदार होता है। वाई क्रोमोसोम अगर नहीं होगा तो उनमें नर बद्ध हो जाएगा, उसमें स्टेरिलिटी आ जाएगी। लेकिन सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए ड्रोसोफिला में वाई क्रोमोसोम इन्वॉल्व नहीं होता है। ठीक समझ आई? तो यहाँ पे एच वाला क्या हो गया, गलत हो गया। तो इसमें आपको पूछा क्या है, पूछा क्या अभी, how many statement are correct. Okay, तो 1 2 3 4 5, तो इसके अंदर 5 स्टेटमेंट सही है, तो आंसर हो जाएगा सेकंड। उम्मीद है सब लोगों ने सही किया होगा। इसमें हम लोगों ने दो जगह से क्वेश्चन को एक साथ बनाया है, सेक्स डिटर्मिनेशन को भी और जो मॉर्गन ने जहाँ पे चर्चा कर रखी है उन दोनों को एक साथ मर्ज करके ये क्वेश्चन बनाया गया है। वापस इसको नीचे ले आते हैं। ओके, ये क्वेश्चन जो है उम्मीद है आप लोगों ने सही किया होगा। मॉर्गन ने ड्रोसोफिला में लिंकेज की स्टडी के लिए कई डाई हाइब्रिड क्रॉस किए थे, आपको पता है, है ना। और उन कई डाई हाइब्रिड क्रॉस में दो क्रॉस थे, क्रॉस ए और क्रॉस बी। और ये जो क्रॉस ए था उसमें आप लोग एनसीईआरटी में देखो, क्रॉस ए जो है वो आई कलर और बॉडी कलर के लिए है, और क्रॉस बी जो है वो आई कलर और विंग शेप के लिए है। क्रॉस ए में आई कलर और बॉडी कलर का जीन पास पास स्थित है, यानी लिंकेज ज्यादा है। और क्रॉस बी जो है उसके अंदर आई कलर और विंग शेप का जीन दूर दूर है, यानी वहां पर लिंकेज कम है। ये सूचना, ये इंफॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। इसका मतलब है कि जो क्रॉस ए आई कलर और बॉडी कलर के लिए है, उसमें आप लोग देखिए शुरुआत के अंदर जो पेरेंट्स है उसमें जो फीमेल है वो है व्हाइट आई और येलो बॉडी, और मेल जो है वो वाइल्ड टाइप का है, red eye and brown body. और ये जो जीन है वो एक्स क्रोमोसोम पे है, और उनसे जो F1 में जो मेल फीमेल बना तो फीमेल वाइल्ड टाइप की हो गई, ब्राउन बॉडी रेड आई, और मेल जो है वो रिसेसिव वाला व्हाइट आई और येलो बॉडी हो गई। फिर उनके क्रॉस से जो F2 आया उसके अंदर पेरेंटल टाइप और रिकॉम्बिनेंट दोनों बने, और जो पेरेंटल टाइप बना वो जो है वो 98.7% बना और रिकॉम्बिनेंट केवल 1.3 बने। इसका मतलब है कि बॉडी कलर और जो आई कलर का जीन है उनके बीच में डिस्टेंस कम है, लिंकेज थोड़ा ज़्यादा है, इसलिए जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कम हुआ। जी समझ आई। दूसरी तरफ क्रॉस बी की अगर हम लोग बात करें तो वो जो है वो आई कलर और विंग की शेप के लिए है, और उसके अंदर भी वाइल्ड टाइप का जो है वो मेल है और फीमेल जो है वो रिसेसिव है, मिनिएचर विंग वाली है और वाइट आई है, इधर जो बड़ी विंग है और रेड आई है। और उनसे जो F1 आया उसमें फीमेल जो है बिल्कुल उसकी तरह ही वाइल्ड टाइप की हो गई, और उनमें जब क्रॉस हुआ F1 में तो F2 आई, उनमें पेरेंटल और रिकॉम्बिनेंट दोनों बने। और वहां पर आप लोग देखें कि 62 पॉइंट आपका 7% जो हैं वो आपके जो हैं पेरेंटल टाइप बने और बाकी के क्या हो गए, रिकॉम्बिनेंट। तो इसको आप लोग देखें कि cross A for body colour, पहले देख लेते हैं कि Morgan carried out several dihybrid cross in Drosophila to study gene that were sex linked. Select and correct option regarding these crosses. यहाँ पर PT का मतलब होगा पेरेंटल टाइप और RT का मतलब है रिकॉम्बिनेंट टाइप। कि ड्रोसोफिला लिंग संलग्न जीन के अध्ययन के लिए मॉर्गन ने ड्रोसोफिला पर कई द्विसंकरण प्रयोग किए। इन क्रॉस के लिए एक सही विकल्प का चुनाव करें, है ना। तो आप लोग देखें कि क्रॉस ए जो है वो बॉडी कलर और आई कलर के लिए, ये तो सही है, बॉडी कलर और आई कलर के लिए क्रॉस ए होता है। और फिर क्रॉस ए की F2PD के अंदर जो पेरेंटल टाइप है वो 98.7% मिले, ये भी अभी मैंने आपको बताया क्योंकि दोनों जीन के बीच में दूरी कम है एक्स क्रोमोसोम पे। और फिर रिकॉम्बिनेंट टाइप 1.3 मिले क्योंकि लिंकेज जो है वो कम है। और इसका लिंकेज के बारे में क्या है कि linkage between body colour gene and eye colour gene is more, बिल्कुल ये वाला आपका परफेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, जो क्रॉस ए को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रहा है कि क्रॉस ए शरीर तथा आंखों के रंग के लिए है, है ना, और उसके अंदर F2PD में पेरेंटल टाइप इतने आए और रिकॉम्बिनेंट ये आए, और अगर रिकॉम्बिनेंट कम होते हैं तो इसका मतलब है कि संलग्नता जो होती है वो इन जीन के बीच के अंदर क्या होती है, लिंकेज जो इन जीन के बीच में वो क्या है, ज्यादा है। भाई लिंकेज जीन जितने पास पास स्थित होंगे रिकॉम्बिनेंट उतने ही कम बनते हैं। फिर क्रॉस बी के लिए क्या लिखा है, cross B for body colour and wings है, बॉडी कलर नहीं है आई कलर है, तो गलत हो गया यहीं पे कि cross A for eye colour and wing shape नहीं, क्रॉस ए आई कलर और बॉडी कलर के लिए होता है। Cross B for eye colour and wing shape, ये तो ठीक है। फिर इसके अंदर F2PD में जो पेरेंटल टाइप है वो यहाँ पर जो है वो 98.7 दे रखे हैं, जो कि गलत हो गया। वो यहाँ पर कितने होंगे पेरेंटल टाइप, 62.8%।
और रिकॉम्बिनेंट कितने आएंगे, 37.2%। इसका मतलब है कि अगर यहां पर रिकॉम्बिनेंट ज्यादा आ रहे हैं, इसका मतलब आई कलर और विंग शेप के जो जीन है वो एक्स क्रोमोसोम पर काफी दूर दूर स्थित है, जिससे उनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन जो है वो मैक्सिमम पॉसिबल है। जी समझ आई? तो इसके अंदर आपका आंसर क्या जाना चाहिए, फर्स्ट। ठीक है, एक बार फिर से एनसीईआरटी के डायग्राम में आप लोग इसको देखें, समझें, और फिर भी अगर नहीं आ रहा तो एक बार इधर दोबारा देखें। तो ये अपना क्वेश्चन नंबर 51 हो गया। अब यहाँ देखो एक बार दोबारा 51 को ही एक्सप्लेन करने के लिए इस फिगर को हम लोगों ने यहाँ पे ऐड किया है। एनसीईआरटी के अंदर ये फिगर दिया है और क्रॉस ए और क्रॉस बी, क्रॉस ए जो है वो eye colour and body colour के लिए, और क्रॉस बी जो है वो किसके लिए है, वो है eye colour and wing shape के लिए। ठीक है ना। तो आप लोग देखिए कि क्रॉस ए के अंदर जो फीमेल है वो रिसेसिव है, येलो बॉडी का कलर है और व्हाइट आई है, और मेल जो वाइल्ड टाइप का ब्राउन बॉडी है और रेड आई होती है। और फिर आप लोग देखिए कि यहाँ पर एक्स एक्स है और यहाँ पर एक्स और ये वाला वाई क्रोमोसोम है। तो जब गैमेटोजेनेसिस होगा तो इस दौरान आप लोग देखें कि गैमेटोजेनेसिस की वजह से इसमें एक टाइप का गैमेट बना, इसमें दो टाइप का गैमेट बना, और इनके फ्यूजन से इस तरफ से ये एक्स आया, इस तरफ से ये एक्स आया, तो जो फीमेल थी वो वाइल्ड टाइप की आ गई, क्योंकि वाई प्लस डब्ल्यू प्लस वाला जीन यहाँ पर आ गया। यानी ये फीमेल जो है वो कैसी होगी, ब्राउन बॉडी और रेड आई, और इस वाई के साथ ये एक्स आया तो मेल जो है वो बेचारा रिसेसिव हो गया, येलो बॉडी और व्हाइट आई के साथ। अब आप लोग देखें कि इनसे ये F2 generation मिली है, तो इसके अंदर ये पेरेंटल टाइप और रिकॉम्बिनेंट टाइप कैसे आए, तो आप लोग इधर ध्यान दें कि ये जो फीमेल है इसके पास जो एक्स क्रोमोसोम है, जैसे एक एक्स ये वाला ऊपर अपने लिया है, और आपको पता है कि एस फेज के अंदर डीएनए रेप्लिकेशन की वजह से सिस्टर क्रोमेटिड बन जाते हैं, तो इसके ऊपर जो है वो यहाँ पर वाई और वाई और फिर यहाँ पर डब्ल्यू और डब्ल्यू, फिर इसी का जो होमोलोगस एक और आया है ये भी सिस्टर क्रोमेटिड बना लेगा, ये नीले वाला। तो इसके ऊपर भी यहाँ पर क्या होगा, Y plus और यहाँ पर Y plus, और फिर W वाला, W वाला यहाँ पर हो जाएगा W plus और यहाँ पर W plus. अब इनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होगा, और जब इनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होगा और फिर जब एनाफेज 1 और एनाफेज 2 कंप्लीट हो जाएगी, तो इस तरीके से चार टाइप के जो गैमेट बनेंगे, इसमें आप लोग देखें कि एक गैमेट तो ऐसा बना इसके अंदर Y plus और W plus वाली कंडीशन है, ये फीमेल गैमेट है, और एक गैमेट ये बना जो कि रिकॉम्बिनेंट है, जिसके अंदर जो है वो ये वाला Y और ये वाला W plus. अब ये देखो, अब ये गैमेट रिकॉम्बिनेंट हुआ ना, क्योंकि जब जेनेटिक जीन एक्सचेंज हुआ तो ये कुछ हिस्सा इसके साथ जुड़ गया और इसके साथ इसका कुछ हिस्सा जुड़ गया। तो अब आप लोग देखिए इस तरफ से जब गैमेट बनेंगे इस क्रोमोसोम के, तो ये एनाफेज सेकंड के दौरान जब सेंट्रोमियर ब्रेकडाउन होगा और सिस्टर क्रोमेटिड टूटेंगे, तो ये देखो, अच्छा कलर चेंज करता हूँ थोड़ा, एक ये और एक ये। अब ये तो इसमें तो कोई जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हुआ ही नहीं, तो बिल्कुल ऐसा का ऐसा है डब्ल्यू, और इसमें हुआ तो ये वाई प्लस इधर आ गया, तो वाई प्लस अगर ये इधर आ गया तो ये वाई प्लस और ये वाला उसी डब्ल्यू फॉर्म में है। ये देखो, तो ये पेरेंटल टाइप गैमेट, ये भी पेरेंटल टाइप गैमेट, और ये देखो रिकॉम्बिनेंट टाइप गैमेट और रिकॉम्बिनेंट टाइप गैमेट। लेकिन इस चीज को एनसीईआरटी ने दिखाया नहीं, सीधा दिखाया, सीधा इसी F2 को एक्सप्लेन किया है। तो आप लोग देखें कि अगर फीमेल के ये जो गैमेट, अगर ये वाले जो गैमेट अगर गए हैं ये या ये, तो इससे पेरेंटल टाइप की मेल या फीमेल बनेगी, और अगर ये गैमेट गए हैं मेल या फीमेल के अंदर, तो इससे रिकॉम्बिनेंट टाइप के मेल या फीमेल बनेंगे। चीज समझ आई आपको कि अगर ये वाले क्रोमोसोम गए गैमेट्स के थ्रू तो पेरेंटल टाइप के मेल या फीमेल बनेंगे, और अगर फीमेल की तरफ से जो गैमेट रिकॉम्बिनेंट टाइप के गए तो इस टाइप के जो हैं रिकॉम्बिनेंट मेल या फीमेल उत्पन्न होंगे। बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है, इनके बीच में भी जेनेटिक एक्सचेंज होगा और बिल्कुल इसी तरीके से पेरेंटल टाइप और रिकॉम्बिनेंट टाइप के गैमेट बनेंगे, और वो आगे फिर जो है मेल गैमेट के साथ फ्यूज होकर के ऐसी संततियां उत्पन्न करते हैं। तो इस तरफ आप लोग देखें कि इस तरफ इन दो जीन की तुलना में इन दो जीन के बीच की दूरी ज्यादा है, और अगर इनके बीच में दूरी ज्यादा है तो इनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन ज्यादा होगा। और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन अगर ज्यादा होगा तो इसका मतलब है कि रिकॉम्बिनेंट टाइप के जो ऑफस्प्रिंग बनेंगे इस क्रॉस में वो ज्यादा बनेंगे और पेरेंटल टाइप के इसकी तुलना में कम। देखो 62.8 और वहां पर 37.2। चीज समझ आई आपको? इसके अंदर जो डेटा है वही आपको याद रखना है। एक चीज जो एनसीईआरटी ने इसके अंदर डायरेक्ट दिखाई है वो किस आधार पे कि यहाँ इसमें या इस दौरान इसका सिस्टर क्रोमेटिड बना और इसका भी सिस्टर क्रोमेटिड बना और उनके नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में जीन एक्सचेंज हुआ और उससे रिकॉम्बिनेंट और पेरेंटल टाइप के गैमेट उत्पन्न हुए और उन्हीं गैमेट्स के फ्यूजन के अकॉर्डिंग रिकॉम्बिनेंट या पेरेंटल टाइप की ऑफस्प्रिंग उत्पन्न हुई। चले आगे। ओके, अगला क्वेश्चन कि there are 4 pair of chromosome in a Drosophila, the linkage group present in Drosophila. देखो लिंकेज ग्रुप जो है, लिंकेज ग्रुप, तो लिंकेज ग्रुप क्या है? Haploid set of chromosome, chromosome के हैप्लॉइड सेट को ही लिंकेज ग्रुप कहा गया है। तो आप लोग देखिए कि जो 4 पेयर है, और अगर 4 पेयर है इसका मतलब 8 क्रोमोसोम है और 8 जो है उसका मतलब है लिंकेज ग्रुप कितना होगा? 4, क्योंकि उसका हैप्लॉइड सेट ही होता है, जीनोम जिसको अपन लोग कहते हैं। तो linkage group present in female Drosophila, तो आंसर हो जाएगा 4, क्योंकि अगर हम लोग फीमेल की बात करें तो जैसे 8 पेयर हैं तो 3 पेयर तो ऑटोसोम है और 1 पेयर जो है वो एलोसोम है। एलोसोम यानी XX, यानी 3 पेयर यानी 3 और एक एक्स, मतलब एक्स का पेयर है तो यानी एक एक्स, यानी टोटल कितने हो गए? 4। अगर मेल होता तो यहाँ पर 3 पेयर तो ऑटोसोम है और एक जो उनके अंदर एलोसोम है वो एक तो एक्स और एक वाई, यानी तब होता 3 + 4 + 5, मेल होता तो 5 होते लिंकेज ग्रुप, लेकिन फीमेल है तो 4 ही, क्योंकि फीमेल में एक्स क्रोमोसोम होमोलोगस की फॉर्म में है। जैसे ह्यूमन के अंदर फीमेल के अंदर अगर देखें तो 23 लिंकेज ग्रुप है, 22 तो ऑटोसोम और एक एक्स, और मेल में 22 autosome plus X plus Y, यानी 24 लिंकेज ग्रुप होते हैं। Okay, percent of crossing over is more, कि दो जो होमोलोगस क्रोमोसोम है उनके नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में जो क्रॉसिंग ओवर होता है वो ज्यादा कब होगा? देखें कि gene are located in a different cell, नहीं, जीन का क्रोमोसोम पे एक ही सेल में होना जरूरी, तभी तो क्रॉसिंग ओवर होगा। अलग अलग सेल में होगा तो कैसे क्रॉसिंग ओवर होगा? तो ये वाला गलत हो गया। फिर जीन are not linked, कि जब percentage of crossing over is more, तो इसका मतलब जीन का क्रॉसिंग ओवर हो रहा है, इसका मतलब उन जीन का आपस में एक क्रोमोसोम पर तो होना जरूरी है ना, तभी तो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होगा, तो लिंकेज का तो होना जरूरी है। फिर linked gene are located far apart from each other, हाँ लिंकेज है और लिंकेज इस तरीके से कि वो जीन एक दूसरे से दूर दूर स्थित है, तब आप लोग देखिए जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे कैपिटल ए लिया, यहाँ पे कैपिटल ए कैपिटल बी, यहाँ पे मान लो small a small a small b small b, तो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा। अगर लिंकेज है लेकिन वो दूर दूर है तो ये वाला अपना यहाँ पर परफेक्ट हो जाएगा। चौथा है कि linked gene are located close to each other, अगर लिंक्ड जीन एक दूसरे के बिल्कुल पास पास स्थित हैं तब जो है percentage of crossing over more नहीं होगा, तब वो लेस हो जाएगा, समझ रहे हो? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। If percentage of crossing over between two gene is 20, then the distance between two gene, कि दो जीन हैं और दो जीन के बीच में जो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन है, जैसे जीन ए है और जीन बी है, और अलग अलग क्रोमोसोम पे अगर हम लोग इनको इस तरीके से शो करें कि capital A capital B small a small b, उनके बीच में डिस्टेंस जो वो 20 जो है percentage crossing over between two gene is 20 है, तो then distance between gene पूछ रहा है, तो जितना उनके बीच में क्रॉसिंग ओवर होता है आपको पता है उतना ही उनके बीच में जो है वो डिस्टेंस को सेंटीमॉर्गन या मैप यूनिट के अंदर बताया जाता है। जैसे 1% रिकॉम्बिनेशन है तो 1 सेंटीमॉर्गन डिस्टेंस होती है या 1 मैप यूनिट है ना। तो ये आपको याद रखना है कि 20% अगर क्रॉसिंग ओवर है तो डिस्टेंस क्या हो जाएगी 20 सेंटीमॉर्गन। ठीक है, फिर देखें allele of different gene that are on same chromosome can occasionally be separated by a phenomena called, कि एलील ऑफ डिफरेंट जीन, ये होमोलोगस क्रोमोसोम है और इसके अंदर कैपिटल ए स्मॉल ए है मान लो, और यहाँ पर कैपिटल बी स्मॉल बी। अब देखो एलील ऑफ डिफरेंट जीन, ये है allele of different gene that allele of different gene that are on same chromosome, same chromosome पे है, can occasionally be separated by a phenomena called। तो एक ही क्रोमोसोम पर अगर है तो आप लोग देखें कि अगर ये जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस करें तो देखना कि कैपिटल ए कैपिटल ए, इस तरफ कैपिटल बी कैपिटल बी, उस तरफ स्मॉल ए स्मॉल ए, इस तरफ स्मॉल बी स्मॉल बी। अच्छा, मैंने यहाँ पर भी कैपिटल बी है, ठीक है। अब आप लोग देखिए अगर इनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है इस तरीके से, तो फिर ये किस तरीके से आएगा। अगर ये वाला देखें कि स्मॉल ए और उस स्मॉल ये कैपिटल ए है, ये वाला कि कैपिटल ए और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हुआ, उस तरफ से इसके पास क्या आएगा स्मॉल बी, और उस तरफ जो है स्मॉल ए उसके साथ क्या चला जाएगा कैपिटल बी। तो इसका मतलब है कि जो जीन, जो नॉन एलेलिक जीन एक ही क्रोमोसोम पे है वो क्रॉसिंग ओवर की वजह से जो है ओकेजनली अलग अलग हो सकते हैं, अलग अलग सेल के अंदर जा सकते हैं। समझ रहे हो? इसको थोड़ा सा और मैं आपको समझा देता हूँ। ये देखो कैपिटल ए कैपिटल ए, इसका सिस्टर क्रोमेटिड बना डीएनए रेप्लिकेशन के बाद, कैपिटल बी कैपिटल बी, इस तरफ स्मॉल ए स्मॉल ए और इस तरफ जो है वो स्मॉल बी स्मॉल बी। अब मान लो यहां पर जीन एक्सचेंज हुआ, यहां पर जीन एक्सचेंज हुआ, ये इसके साथ कनेक्ट और ये वाला इसके साथ कनेक्ट, तो और फिर ये बीच में से एनाफेज सेकंड के दौरान सेंट्रोमियर ब्रेकडाउन हुआ। तो अब आप लोग देखिए कि ये वाला जो क्रोमोसोम होगा उसमें इस कैपिटल ए के साथ ये वाला स्मॉल बी होगा और ये वाला जो सिस्टर क्रोमेटिड होगा उसमें स्मॉल ए के साथ इस तरफ से कैपिटल बी होगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 55 के अंदर आपका 1, ठीक है। चले आगे। Okay, find out the number of, ये जीनोटाइप वाला जो प्रोजेनी है, अगर पेरेंट ऐसे हो तो कितने होंगे, वही है जो शुरुआत में आपको मैंने प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे बताया था कि जिसमें capital A small a capital B capital B capital C capital C capital D small d, capital A small a capital B capital B capital C capital C capital D small d, और capital A small a capital B small b और कैपिटल सी स्मॉल सी और कैपिटल डी कैपिटल डी, और ये वाला genotype capital A capital A capital B small b capital C capital C और कैपिटल डी कैपिटल डी। तो देखिए इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटी कि इनकी वजह से ये कितना आएगा 1/4 और इसकी वजह से ये बी है ना, तो इस हमें हेटेरोजाइगस चाहिए तो कैपिटल बी को छुपा दो, तो capital B small b capital B small b 1/2 और इनकी वजह से ये वाला हमें यहाँ पर ये कैपिटल सी कैपिटल सी है तो स्मॉल सी को छुपा दो, यानी ये वाला 1/2 और फिर इनकी वजह से ये चाहिए तो स्मॉल डी को छुपा दो, small d capital D capital D capital D capital D यानी 1/2 और इन सब की प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4 8 और ये हो जाएगा 1/32, 1/32, तो आंसर हो जाएगा आपका 4। तो 56 जो है क्वेश्चन नंबर उसके अंदर आंसर हो गया 4, यानी 32 में से एक ऐसे होंगे जाइगोट 32 बनेंगे। देखो यहाँ पे कितने हेटेरोजाइगस हैं, 1 और 2, यानी कितने गैमेट बने 4। इधर कितने हेटेरोजाइगस हैं, 1 2 3, यानी 2 गुणा 2 गुणा 2 4 8, 8 गैमेट इधर बने, तो 8 गुणा 4 32, 32 जाइगोट बने ना। तो उन 32 के अंदर एक ही ऐसा जाइगोट होगा जिसका जीनोटाइप ये होगा, ठीक है। चलो ओके, if recombination frequency, अब ये जेनेटिक मैप वाला क्वेश्चन है, जितना जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है उसको अरेंज करके हम लोग क्रोमोसोम पे जीन के ऑर्डर का पता कर सकते हैं। तो आप लोग देखें, if recombination frequency between gene A and C के लिए दिया है 2%, बी एंड सी के लिए दिया है 13% और बी एंड डी के लिए दिया है 4% और ए एंड बी के लिए दिया है 15% और सी एंड डी के लिए दिया है 17% और ए एंड डी के लिए दिया है 19%। The sequence of gene in a chromosome is, है ना। तो एक बार दोबारा देख लो, ए और सी के बीच में रिकॉम्बिनेशन है 2%, बी और सी के बीच में 13%, बी और डी के बीच में है 4% और ए और बी के बीच में 15%, सी और डी के बीच में है 17% और ए और डी के बीच में 19%। तो इसमें देखें कि सबसे ज्यादा ए और डी के बीच में है और कितना है 19%, यानी 19 सेंटीमोर्गन। उसके बाद में ए और बी के बीच में कितना है, मान लो बी को यहां ले लें तो ये आ जाएगा आपका ए और बी के बीच में 15 सेंटीमोर्गन। तो ये बात हो गई, ये बात हो गई। उसके बाद में बी और सी के बीच में है और बी और सी के बीच में कितना है 13%, क्योंकि उसके बाद मैक्सिमम यही है, तो बी और सी को यहां ले लो आप, और बी और सी के बीच में कितना है, 13 सेंटीमोर्गन। तो ये वाला भी हमारा हो गया। और फिर बी और डी के बीच में, बी और डी के बीच में 4%, ये रहा बी और डी, ये हो जाएगा 4 सेंटीमोर्गन, ठीक है। तो बी और डी हो गया। और फिर ए और सी के बीच में, ए और सी ये वाला हो गया, ए और सी ये हो गया 2 सेंटीमोर्गन। अब आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक 15 है, तो 13 तो ये हो गया और 2 ये हो गया, 13 14 15, तो कंफर्म हो गया ना। तो ऑर्डर हो गया हमारा ए सी बी डी या फिर डी बी सी ए। हाँ ऐसा देखो A C B D, A C B D ये रहा, परफेक्ट हो जाएगा। डी बी है क्या, डी बी सी ए नहीं है, ए सी ए गड़बड़ हो गया। A B A B C D नहीं, हमें क्या चाहिए, ए सी बी डी चाहिए, ये भी गड़बड़ हो गया। और ए डी बी नहीं, तो आंसर हो जाएगा अपना 57 के अंदर फर्स्ट। जितना रिकॉम्बिनेशन फ्रिक्वेंसी है उसका मतलब वही उन जीन के बीच की दूरी है सेंटीमोर्गन में, और मैक्सिमम जो दूरी है उसको लिख के छोटे लिखते जाओ और उससे हमें जीन पर, क्रोमोसोम पे जीन का जो ऑर्डर है उसका पता लग जाएगा। Okay, select odd one with respect to polygenic inheritance. अब इसके लिए आप लोग एनसीईआरटी में पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस जो है, जहां पर एक करेक्टर को कई जीन कंट्रोल कर रहे हैं, उसके लिए जो स्टेटमेंट लिखे हैं वो आपको देखने पड़ेंगे। तो आप लोग देखिए कि there are many polygenic trait which are not so distinct in their occurrence and are spread across a gradient. कि बहुत सारे ऐसे बहुजीनी लक्षण हैं जो अपनी उपलब्धता में इतने अलग दिखाई नहीं देते हैं और प्रवणता में फैले हुए रहते हैं। जैसे हम लोग बात करें कि हाइट है तो कुछ लंबे हैं और कुछ बौने हैं, तो वो डिस्टिंक्ट है ना, उनमें विभेदन किया जा सकता है और उनमें कोई ग्रेडियंट भी नहीं होता है। लेकिन पॉलीजेनिक के अंदर जो है वो करेक्टर जो है इतना डिस्टिंक्ट नहीं होता। जैसे स्किन कलर की बात करें तो बहुत ज्यादा डार्क, फिर कुछ डार्क, जैसे डार्क बहुत ज्यादा dark, very dark, dark, slightly dark, intermediate colour हो गया, स्लाइटली लाइट, वेरी लाइट, तो ये ग्रेडियंट बनता गया देखो। और इसमें इतना जो है अंतर भी स्पष्ट नहीं होता है। तो ये एनसीईआरटी की लाइन है। और जो अपन मोनोजेनिक की बात करेंगे तो उसके अंदर आप लोगों को पता है कि कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट होते हैं और वो एक दूसरे से डिस्टिंक्ट होते हैं, या तो टॉल है या ड्वार्फ है, या तो सीड राउंड है या व्रिंकल्ड है, है ना। तो वो मोनोजेनिक के अंदर था। और ये तो नहीं है। दूसरा देखें, in human we have only tall and short people as two distinct alternative. नहीं, हमारी जो हाइट है वो भी पॉलीजेनिक वाला है और इसके अंदर भी अलग अलग ग्रेडियंट होता है हाइट का, ये देखो अलग अलग ग्रेडियंट होता है क्योंकि ये पॉलीजेनिक करेक्टर है, केवल बोने और लंबे थोड़ी होते हैं कि केवल लंबा है केवल बोना नहीं, ये तो मोनोजेनिक इनहेरिटेंस में हो गया। और इसमें लिखा है कि they are not so distinct, ये डिस्टिंक्ट नहीं होते हैं, and are spread across a gradient, और एक ग्रेडियंट की फॉर्म में एक प्रवणता के रूप में फैले हुए होते हैं। तो एनसीईआरटी की लाइन में आप लोग देखिए यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है उसके लिए क्या लिखा हुआ है कि वहां पर केवल टोल और शॉर्ट जो हैं वो ही नहीं होते हैं, पूरा उनका अलग अलग हाइट वाले इंडिविजुअल होते हैं। तो ये वाला यहाँ पर थोड़ा सा क्या हो गया है, गड़बड़ हो गया है। तीसरा देखें कि polygenic trait are generally controlled by 3 or more gene, है ना, 3 या उससे ज्यादा जीन से पॉलीजेनिक ट्रेट कंट्रोल हो सकते हैं, ये वाला सही है इसके लिए। In human the genotype with 3 dominant and 3 recessive allele will have intermediate skin colour, बिल्कुल सही है, मुलेटो कहते हैं, capital A small A, capital B small B और capital C small C, intermediate है, तो ये वाला भी इसके अंदर सही है। ऑड वन कौन सा हो गया, सेकंड, और क्यों हो गया, ओनली लगा रखा है। एनसीईआरटी में देखो क्या लिखा हुआ है। चले आगे, तो 58 के अंदर क्या आंसर हो गया आपका, सेकंड। ओके, अब आप लोग देखिए कि ये एक क्रोमोसोम है होमोलोगस, और उस पर एक जीन है ए, एक है बी और एक है सी। अब आप लोग देखिए जीन ए और बी के बीच की जो डिस्टेंस है वो कम है। इसका मतलब है कि जीन ए और बी के बीच में अगर डिस्टेंस कम है तो उनके बीच में लिंकेज ज्यादा होगा, लिंकेज ज्यादा है, और अगर लिंकेज ज्यादा है तो उनके बीच में क्रॉसिंग ओवर कम होगा, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन जो होगा वो भी कम होगा, और इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट भी क्या होगा, कम होगा। लेकिन अगर यहाँ पर जीन ए और सी की बात अगर हम लोग करें तो उनके बीच में डिस्टेंस जो है वो ज्यादा है, और डिस्टेंस ज्यादा है तो लिंकेज कम है, और लिंकेज कम है तो इसका मतलब क्रॉसिंग ओवर ज्यादा होगा, इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट जो होगा ज्यादा होगा, समझ रहे हो। और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस भी, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो वही हमें इसमें देखना है कि select and correct option regarding genetic recombination and linkage. तो देखें कि अगर लिंकेज ज्यादा है तो क्रॉसिंग ओवर जो होगा वो कम होगा, ये तो सही है, एंड रिकॉम्बिनेशन ज्यादा नहीं, रिकॉम्बिनेशन भी कम होगा, तो ये गलत हो गया। फिर देखें if crossing over ज्यादा, अगर क्रॉसिंग ओवर ज्यादा है तो लिंकेज ज्यादा थोड़ी होता है, क्रॉसिंग ओवर ज्यादा है तो लिंकेज कम होता है, तो ये गलत हो गया। फिर if distance between two gene कम, यानी दो जीन के बीच में दूरी कम है इसकी तरह, तो लिंकेज क्या हो जाएगा, ज्यादा, ये सही है, तो क्रॉसिंग ओवर कम हो जाएगा, ये परफेक्ट हो जाएगा। ये देखें यदि इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट ज्यादा है then crossing over कम नहीं, क्रॉसिंग ओवर भी तो ज्यादा होगा और लिंकेज उस दौरान कम होगा, तो आंसर इसके अंदर अपना कौन सा बैठ जाएगा, थर्ड। तो 59 जो है उसके अंदर आंसर हो जाएगा थर्ड।
Why Mendel work remained unrecognised till 1900 तक उनका कार्य जो है वो लोगों तक क्यों नहीं पहुंच पाया? तो देखते हैं कि ड्यू टू इजी कम्युनिकेशन नहीं, इजी नहीं था, टफ था उस दौरान, लोकल मैगजीन नहीं थी, तो एनसीईआरटी के अंदर लिखा है कि उस दौरान कम्युनिकेशन अच्छा नहीं था। फिर his work was not accepted by his contemporaries, ये भी सही है कि साथ वाले जो लोग थे उन्होंने उसके वर्क को एक्सेप्ट नहीं किया था, तो ये कारण ये हो सकता है। ही प्रोवाइड ए केमिकल नहीं, he does not provide any physical proof for the existence of factor, ये स्टेटमेंट है ना, इसको चेंज कर दिया गया, ये गलत हो गया आपका। फिर because Mendel was able to carefully observe cell division, नहीं उस टाइम माइक्रोस्कोप था ही नहीं, तो मेंडल का काम क्यों नहीं रिकॉग्नाइज हुआ? तो इसके अंदर कई कारण एनसीईआरटी ने दे रखे हैं, जिसमें कुछ को यहाँ पर चेंज किया हुआ है, जो सही है वो कौन सा है, सेकंड। तो 60 के अंदर आंसर हो जाएगा आपका सेकंड। चले आगे। Okay, how many gametes are formed from genotype A B C D, जिसके अंदर A heterozygous, B heterozygous, C heterozygous और डी हेटेरोजाइगस है। If C and D gene are completely linked, है ना, तो आप लोग देखें कि जो कंप्लीटली लिंक्ड होंगे उसके लिए आपको क्या कॉन्सेप्ट लगाना है गैमेट निर्माण के लिए। तो यहाँ आप लोग देखें कि ये जीनोटाइप है, इसमें N1 N2 और ये जो है कंप्लीटली लिंक्ड है, इसे पास पास स्थित है, इनके बीच में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा, लेकिन ये तो पास पास है, यानी इस दौरान n की वैल्यू 1 ही लेनी है, है ना, N1 की वैल्यू 1, N2 की वैल्यू 1 और N3 की वैल्यू भी 1 ही लेनी है, चाहे ये जो है हेटेरोजाइगस अवस्था में हो, आपको इसमें n की वैल्यू 1 ही माननी क्योंकि ये कंप्लीटली लिंक्ड होते हैं। इसका मतलब है कि आप लोग यहाँ पे जो है 1, 2 और 3, n की वैल्यू कितनी हो जाएगी 3, इसको 2 कंसिडर नहीं करेंगे, 1 ही रखेंगे क्योंकि कंप्लीटली लिंक्ड होता है। 2 गुणा 2 गुणा 2, यानी कितने गैमेट बन गए, 8 गैमेट बन गए। और इसके लिए आप लोग ऐसे लिख सकते हैं ना कि कैपिटल सी कैपिटल डी और small c small d, fork line method use कर लो, capital A small a capital A small a, फिर capital B small b capital B small b capital B small b capital B small b, इस तरीके से आपके पास 8 टाइप के गैमेट जो हैं वो उत्पन्न हो जाएंगे। ठीक है, चले आगे। Okay, select and incorrect one with respect to complete linkage. Complete linkage के अंदर जो जीन होते हैं वो क्रोमोसोम पे बिल्कुल पास पास स्थित होते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए हमें गलत जो है वो देखना है। तो पहला देखें कि linked gene tend to separate frequently, कि जो जीन लिंक्ड होते हैं वो फ्रिक्वेंटली अलग अलग हो जाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, लिंक्ड जीन जो है वो एक साथ इनहेरिटेंट होते हैं क्योंकि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कम होता है। तो इसके अंदर इनकरेक्ट यही हो गया, यही वाला आंसर आपका यही हो जाएगा। बाकी देख लेते हैं कि F2 phenotypic ratio is 3:1 in dihybrid cross. ये देखो capital A capital A capital B capital B, एक डाई हाइब्रिड क्रॉस की बात करते हैं जिसमें ए और बी कंप्लीटली लिंक्ड है, तो दूसरा small a small a small b small b, इनसे गेमेट बना कैपिटल ए कैपिटल बी, इनसे बना स्मॉल ए स्मॉल बी, इनमें क्रॉस हुआ तो F1 आया आपका capital A small a capital B small b, ठीक है। अब इस F1 में सेल्फिंग की, तो F1 में जब सेल्फिंग की तो देखो capital A small a capital B small b capital A small a capital B small b। तो अब आप लोग देखें कि कंप्लीटली लिंक्ड है, यानी n की वैल्यू आप लोग दो नहीं लोगे, एक ही लोगे, क्योंकि पास पास स्थित है। तो यहाँ पर एक ही, यहाँ पर जो n की वैल्यू 1 है, तो n की वैल्यू 1 यानी 1 यानी यहाँ पर कितने गेट बने 2, एक तो बना कैपिटल ए कैपिटल बी और एक बना स्मॉल ए स्मॉल बी, क्योंकि आप लोग देखें इस दौरान कैपिटल ए स्मॉल ए और बिल्कुल इसके पास capital B small b present है, तो एक साथ एक गेमेट के अंदर ये गया और एक साथ एक गेमेट के अंदर ये गया, ऐसे गेमेट यहाँ बने कैपिटल ए कैपिटल बी और small a small b, gamete fuse हुए A A B B A A B small b capital A small a capital B small b और small a small a small b small b, 1/4 1/4 1/4 and 1/4। तो क्या लिखा है, अगर हम लोग फिनोटाइपिक रेशियो की बात करें, फिनोटाइपिक रेशियो तो capital A capital A capital B capital B capital A small a capital B, भाई इन सब के अंदर कम से कम एक capital A capital A capital A और एक कैपिटल बी है, और इसके अंदर एक भी कैपिटल ए या कैपिटल बी नहीं है, यानी 3:1 फिनोटाइपिक रेशियो आ जाएगा। ये देख लो ना, 3:1 फिनोटाइपिक रेशियो आ जाएगा। तो ये तो सही है कि F2 phenotypic ratio is in dihybrid cross is 3:1, तो ये वाला सही है। दूसरा क्या है, dihybrid test cross ratio is 1:1। अगर टेस्ट क्रॉस रेशियो की बात करें डाई हाइब्रिड की, तो देखिए F1 ये है ना, और टेस्ट क्रॉस यानी small a small a small b small b, gamete कितना बना, एक तो बना कैपिटल ए कैपिटल बी, एक बना स्मॉल ए स्मॉल बी, इधर गेमेट क्या बना कैपिटल ए स्मॉल बी। ये देखो 1:1, 1:1 आ जाएगा, तो ये वाला भी सही है। फिर 100% पेरेंटल कॉम्बिनेशन इन F2 generation, ये देखो F2 generation के अंदर 100% पेरेंटल कॉम्बिनेशन होंगे, रिकॉम्बिनेंट है ही नहीं। देखो तीन जो हैं वो इस प्रकार के हैं जो शुरुआत में लिए थे, capital A capital A capital B capital B phenotype वाले, और एक जो एक पेरेंट था small a small a small b small b, तो 100% पेरेंटल फिनोटाइप है, रिकॉम्बिनेंट नहीं है। तो ये वाला भी इसके अंदर सही, तो गलत कौन सा हो गया, फर्स्ट।
Okay, who use the frequency of recombination between gene pair on same chromosome as a measure of distance between gene and map their position on chromosome? NCERT में दिया हुआ है, मॉर्गन जो है उसका स्टूडेंट अल्फ्रेड स्टुअर्ट वर्ट, ठीक है, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा। Today which one is used as a starting point in sequencing of whole genome? वहीं पर NCERT ने ये लाइन लास्ट के अंदर लिख रखी है और इसके लिए लिखा आजकल यूज किया जाता है जेनेटिक मैप, अनुवांशिक नक्शे, ठीक है, सिंपल सा था। Okay, in which of the following condition Barr body is absent? Barr body का मतलब है कि जिसके अंदर एक्स्ट्रा क्रोमोसोम जो होता है, X chromosome, extra X chromosome inactive हो जाए उसी को बार बॉडी कहते हैं। तो आप लोग यहाँ देखें कि टर्नर सिंड्रोम जो है वो मोनोसोमी कंडीशन होती है और उसके अंदर 44 + XO condition है, यानी 44 और 45 हुए एक एक्स क्रोमोसोम उसके अंदर है ही नहीं, यानी अगर उसके पास एक ही एक्स क्रोमोसोम है दूसरा है नहीं तो बार बॉडी होगी नहीं उसके अंदर। तो टर्नर सिंड्रोम जो है उसके अंदर बार बॉडी क्या होगी, एब्सेंट होगी। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम की बात करें तो ये तो आपका हो जाएगा 44 + XXY और यानी इसके पास एक बार बॉडी होगी, सिंगल बार बॉडी। फिर फीमेल विद डाउन सिंड्रोम की अगर हम लोग बात करें, यानी डाउन सिंड्रोम यानी 21वां क्रोमोसोम की ट्राइसोमी यानी 45 प्लस फीमेल है तो XX, यानी एक बार बॉडी बन जाएगी, वन बार बॉडी। तो इसमें भी बार बॉडी है, इसमें भी बार बॉडी, इसमें बार बॉडी नहीं है। ट्रिपल एक्स सिंड्रोम की बात करें तो ये फीमेल में होता है जिसमें 44 + XXX condition होती है, तो उसके अंदर दो बार बॉडी हो जाएगी। तो इन तीनों में बार बॉडी है, लेकिन फर्स्ट वाला जो उसमें बार बॉडी नहीं है। सेक्स ऑफ ह्यूमन चाइल्ड जो है वो फादर का जो गेमेट है वो डिसाइड करेगा, क्योंकि फादर जो है वो हेटेरोगेमेटिक होते हैं XY, तो 50% स्पर्म 22 + X वाले हैं और 50% स्पर्म 22 + Y वाले हैं। तो फीमेल जो है, सॉरी मेल जो है उसके गेमेट से ये डिसाइड होता है। तो साइज का कोई लेना देना नहीं है, सेक्स क्रोमोसोम मदर नहीं, सेक्स क्रोमोसोम ऑफ फादर, क्योंकि जो हेटेरोगेमेटिक होगा वो सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए इन्वॉल्व होगा। ओके, NCERT के अंदर ही जो अलग अलग हेटेरोगेमेटिक मेल या फीमेल के साथ सेक्स डिटर्मिनेशन को समझाया हुआ है, उसी के लिए है कि select and incorrect option for sex determination. तो अगर हम लोग ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन में जो मेल है वो हेटेरोगेमेटिक होता है, तो उसके से दो टाइप के गेमेट बने, और जो फीमेल है वो होमोगेमेटिक है और एक टाइप का गेमेट बना, तो X X X X female, X Y X Y male, ये वाला तो सही है। फिर ग्रास हॉपर इंसेक्ट, उनके अंदर जो है फीमेल जो है उसके कंपैरिजन में मेल में एक क्रोमोसोम कम होता है, तो उनके अंदर ऑटोसोम के साथ साथ फीमेल में AA autosome के साथ XX और मेल में ऑटोसोम के साथ XO condition, यानी मेल जो है उसके अंदर 50% जो गेमेट है उसके अंदर एक्स क्रोमोसोम होगा, 50 में होगा ही नहीं, 50 में केवल ऑटोसोम होगा। तो वहां पर दो टाइप के गेमेट बने, मेल में एक टाइप का ही, तो XX female और XO mail, ये वाला भी सही है। फिर बर्ड्स के अंदर हेटेरोगैमेटिक फीमेल होती है, तो फीमेल जो गेमेट बनाएगी Z और ZW, और मेल एक ही टाइप का, तो ZW ZW female और ZZ mail, ये वाला भी सही है, है ना। ये वाला ड्रोसोफिला, और ड्रोसोफिला के अंदर जो कंडीशन है XY XX, लेकिन XY तो मेल होता है और XX जो होती है वो फीमेल होती है, ठीक है ना। लेकिन फीमेल गेमेट क्या दिखा रहा है, XY नहीं, ये तो गड़बड़ हो गया, ये तो इधर जाएगा और ये वाला इधर आएगा, यानी ये वाला आपका ओड वन हो गया, आंसर हो गया 4, ठीक है। What is true in case of honeybee? Honeybee के केस में क्या सही है? तो हनीबी आप लोग देखें कि जिसके अंदर क्वीन जो वो दो टाइप के गेमेट बनाती है, एक ऐसे गेमेट होते हैं, एक होते हैं जो फर्टिलाइजेशन के बिना जाइगोट में चेंज होते हैं ड्रोन में, यानी ड्रोन जो होगा वो हैप्लॉइड होगा, उसमें 16 क्रोमोसोम ही होंगे, और जो क्वीन और वर्कर भी होंगी वो डिप्लॉइड होगी, क्योंकि वो फर्टिलाइज एक से बनती है, तो मेल हैप्लॉइड होगा और फीमेल जो है मेल हैप्लॉइड और फीमेल डिप्लॉइड, ये वाला आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि मेल जो वो पार्थेनोजेनेसिस से बनता है। Okay, in insect the half of sperm possess X autosome के साथ, और हाफ के अंदर केवल ऑटोसोम ही होते हैं along with autosome, while half of sperm carries, तो हाफ के अंदर क्या होगा, ओनली ऑटोसोम, क्योंकि उनके अंदर फीमेल तो ये है और मेल जो है उसके अंदर ये कंडीशन है, तो आधों के अंदर तो ऑटोसोम के साथ एक्स आ गया और आधों के अंदर कुछ नहीं है, वो ओ कुछ नहीं है वो, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा 4। तो 69 जो है 4 हो गया। फिर who traces specific nuclear structure all through spermatogenesis in few insect, और वो हैंकिंग ने जो है ऑब्जर्व किया था, एनसीईआरटी में दे रखा है। ओके, सेक्स डिटर्मिनेशन पे ही एक अच्छा क्वेश्चन जो बना हुआ है। तो आप लोग देखें कि यहाँ पर हमें करेक्ट देखना है सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए। तो आप यहाँ आप लोग देखें ह्यूमन के अंदर फीमेल जो है उसमें सेक्स क्रोमोसोम XX, ये तो सही है, फीमेल का साइन है। फिर यहाँ पर ड्रोसोफिला है जिसमें इसका साइज तो है कम और इसका साइज है ज्यादा, यानी ड्रोसोफिला में जिसका साइज ज्यादा होगा वो तो फीमेल होगी, लेकिन यहाँ पर तो मेल दिखा रखा है, ये तो गलत हो गया। और ये छोटी है तो ये मेल होगा, लेकिन इसको फीमेल दिखा रखा है, ये भी गलत हो गया। और यहाँ पर आप लोग देखें कि बर्ड्स के अंदर फीमेल जो होगी वो हेटेरोगैमेटिक होगी, और यहाँ पर देखो ये जो फीमेल है उसके अंदर जेड जेड दे रखा है, गलत हो गया ना, फीमेल जो है उसमें जेड डब्ल्यू हो गया, तो ये वाला भी रॉन्ग हो गया, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। तो ये क्वेश्चन कितने लोगों ने सही किया? सिंपल था, बस यहाँ पे कंफ्यूज हुए होंगे। चलो कहाँ गया, चलो, which one of the following pair is incorrectly matched regarding chromosomal abnormality in human, है ना, इनकरेक्ट देखना है। तो टर्नर सिंड्रोम 44 ऑटोसोम होते हैं और एक एक्स क्रोमोसोम होता है, ये सही है। फिर डाउन सिंड्रोम में 45 ऑटोसोम होते हैं और डाउन सिंड्रोम में 45 ऑटोसोम और एक XX condition हो सकती है फीमेल के अंदर। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में 44 ऑटोसोम और XXY होता है, यहाँ पे XYY दे रखा है, गलत हो गया। और एडवर्ड सिंड्रोम में जो है उसमें भी 18वीं क्रोमोसोम की ट्राइजोमी होती है, तो 45 ऑटोसोम हो जाते हैं और ये मेल फीमेल हो सकता है, तो ये भी ठीक है। तो गलत जो है 72 के अंदर थर्ड हो जाएगा। Which one of the following is not example of trisomy का एग्जाम्पल नहीं है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में ट्राइजोमी हो रही है और एक्स्ट्रा एक्स आ रहा है, है ना, 47 हो रहा है, 45 46 45 46 47 हो रहा है ना, ट्राइजोमी हो गई। और डाउन सिंड्रोम में भी ट्राइजोमी हो रही है, 45 प्लस XX या XY है। एडवर्ड के अंदर भी ट्राइजोमी हो रही है 18वें के साथ, लेकिन ये तो मोनोसोमी हो गई ना, 44 प्लस XO condition, तो आंसर हो जाएगा first. Which of the following is not example of trisomy, है ना, तो आंसर हो जाएगा 73 के अंदर फर्स्ट। चले आगे। ओके, तो अभी जो पीछे वाला ही डिस्कशन करके ड्रोसोफिला वाला वही है ये। तो क्या है, select an option which show wild type female of Drosophila cross A in F2 generation. Okay, wild type की है क्रॉस ए के अंदर F2 generation में, यानी रेड आई और ब्राउन बॉडी होनी चाहिए। तो देखें, ये देखो रेड आई और ब्राउन बॉडी हो जाएगा, रेड आई और ब्राउन बॉडी, ये आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, येलो, ये तो वाइल्ड नहीं है, ये रिकॉम्बिनेंट है, ये भी रिकॉम्बिनेंट है, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। उसी से दिया है, सिंपल सा था, है ना, बच्चों वाला क्वेश्चन है ये। चलो, थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया दोनों ही ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज हैं। और अगर हम लोग सिकल सेल एनीमिया की बात करें तो उसके अंदर पॉइंट म्यूटेशन होता है, पीछे पढ़ के भी आए हैं, और उसके अंदर प्रोटीन बनता है बीटा ग्लोबिन वाला, लेकिन वो डिफेक्टिव होता है।
क्वांटिटी नहीं क्वालिटी जो है वो गड़बड़ होती है। Thalassemia, alpha thalassemia, beta thalassemia होता है, उसमें जो ग्लोबिन चेन है अल्फा या बीटा वो कम बनती है, वो क्वांटिटेटिव होता है, ठीक है। बाकी दोनों ऑटोसोमल रिसेसिव होते हैं। तो इसमें देखते हैं कि thalassemia and sickle cell anaemia are caused due to problem in globin molecule synthesis. Select and incorrect देखना है इसमें। तो देखें कि sickle cell anaemia is due to qualitative, sickle cell anaemia तो क्वांटिटेटिव होता है, सॉरी हाँ, sickle cell anaemia is due to qualitative defect in globin chain synthesis, बिल्कुल सही है, ये सही है, क्वालिटी जो है वो गड़बड़ हो जाती है। फिर दूसरा देखें कि thalassemia is due to less synthesis of globin molecule, ये भी सही है क्योंकि ये क्वांटिटेटिव होता है, इसके अंदर अल्फा या बीटा जो चेन है वो कम बनती है पॉइंट म्यूटेशन या जीन के डिलीशन के कारण। फिर sickle cell anaemia is due to quantitative, नहीं गड़बड़ हो गया, problem of globin gene synthesis, quantitative नहीं qualitative. Both are example of Mendelian disorder, बिल्कुल सही है। और कैसे होंगे? ऑटोसोमल रिसेसिव, दोनों ही ऑटोसोम पर मौजूद जीन के वर्क नहीं करने के कारण होते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर आंसर क्या जाना चाहिए? इनकरेक्ट पूछ रहा था ना, हाँ, तो इनकरेक्ट हो जाएगा आपका थर्ड। तो 75 जो है उसके अंदर आंसर हो जाएगा थर्ड। डाउन सिंड्रोम वाला था, यहाँ पर मैंने क्रोमोसोम जो है उनके साथ जो बेबी है उसको रिप्रेजेंट किए, आपको आइडेंटिफाई करना था। तो देखिए कि ऑड वन देखना है इस फिगर के लिए, और ये फिगर किसके लिए? डाउन सिंड्रोम के लिए है, जिसके अंदर 21 क्रोमोसोम की क्या होती है? ट्राइसोमी। देखिए it is about an individual affected with Down syndrome and the corresponding chromosome of the individual, ये तो सही है। Cause of this genetic disorder is presence of an additional copy of 21 chromosome, ये भी सही है। फिर it is first described by Langdon Down 1869 1866, NCERT में दे रखा है, तो ये वाला थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ हो गया। फिर affected individual is with small round head, छोटा गोल सिर होता है और जो टंग है वो फॉरवर्ड होती है, उसमें क्लैप्ट होती है और फिजिकली और मेंटली वो रिटार्डेड होता है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था, सही किया होगा आप लोगों ने। ओके, यहाँ पर मैचिंग वाला क्वेश्चन है, मैच the column, matching करना है। तो फिनाइल कीटोन यूरिया ऑटोसोमल recessive है, जिसके अंदर आपको मैंने बताया था कि फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज बनता नहीं है, तो इसको किससे मैच करें हम लोग? तो अगर ये देखो एक्यूमुलेशन ऑफ फिनाइल एलेनिन, सुबह अभी आपको मैंने शुरुआती क्वेश्चन के अंदर बताया था। अल्फा थैलेसीमिया में क्या होगा?
ये देखो कि observe due to mutation और deletion of one or more of the 4 gene, और अल्फा थैलेसीमिया के अंदर 16वें गुणसूत्र पर इसके 4 जीन मौजूद होते हैं। होते तो वैसे 2 जीन हैं, लेकिन हर एक के अल्टरनेटिव फॉर्म है, 4 एलील हो गए ना एक तरीके से, एक जीन 2 एलील हो गए उसके, तो 2 जीन है लेकिन एलील को अगर माने तो 4 इसके अंदर काउंट किए जा रहे हैं, तो उनमें किसी एक के अंदर म्यूटेशन या डिलीशन होता है। बीटा थैलेसीमिया में controlled by single gene on chromosome 11। फिर कलर ब्लाइंडनेस, ये एनसीईआरटी की लाइन है, ये ज़्यादातर मेल में देखी जाती है और कम फीमेल में होती है, क्योंकि ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव होता है, और जो भी एक्स लिंक्ड रिसेसिव होता है वो मेल में ज़्यादा होता है, क्योंकि फीमेल में 2 एक्स होते हैं और मेल में एक ही एक्स होता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक का 2 होगा, एक का 3 दे रखा है, एक का 2 है इसमें, बी का 1 इसमें है, सी का 4 और डी का थर्ड, ये परफेक्ट हो जाएगा आपका। तो 77 जो है उसके अंदर आंसर हो जाएगा third. Relationship between gene and DNA are best understood by, ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी वाला जो चैप्टर है उसके अंदर म्यूटेशन के अंदर दे रखा है। आप लोग वहां पर देखें कि जो डीएनए है उसी के ऊपर जीन होते हैं, अगर उन जीन के अंदर म्यूटेशन हो जाए तो उससे फिर जो है उससे फिनोटाइप के बेसिस पे इसको समझा जा सकता है। तो relationship between gene and DNA are best understood by mutation studies, तो आंसर हो जाएगा 78 के अंदर 1। ठीक है, ओके, ये भी वहीं पे मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के अंदर म्यूटेशन के अंदर दे रखा है। ठीक है, और वहां पर ये एक टाइप का फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन है, उसमें क्या लिखा है कि for best understanding of effect of point mutation consider the below statement कि Ram has red cap. Okay, select and correct rearrange statement if we insert B in between has and red. अगर हैज और रेड के बीच में, यानी इनके बीच में हम लोग बी को इंसर्ट कर दें, इंसर्ट बी, अगर इन दोनों के बीच में बी को अगर डाल दें तो राम हैज, अब यहाँ पर BIR गड़बड़ हो गया, फिर राम हैज, फिर BR आना था, ये गड़बड़ हो गया। देखना राम हैज, फिर BRED, ये देखो फ्रेम पीछे शिफ्ट हो गई, BRE और DCAP के साथ चला गया, DCAP, तो ये वाला इसके अंदर परफेक्ट हो जाएगा। NCERT ने इसको मॉलिक्यूलर बेसिस के अंदर दे रखा है। और वहां पर यह भी लिखा है कि अगर ये ट्रिपलेट की फॉर्म में डाल दिया जाए तो उससे ट्रिपलेट या उसका मल्टीपल, तो उससे नंबर ऑफ अमाइनो एसिड जो है वो कम या ज़्यादा हो सकते हैं, ओवरऑल इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो 79 के अंदर आंसर थर्ड हो जाएगा।
वहीं पर एनसीईआरटी ने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में म्यूटेशन के अंदर इसकी बात की है। तो देखिए कि इनकरेक्ट वन फॉर पॉइंट mutation हमें यहाँ पर देखना है। तो देखिए कि इंसर्शन और डिलीशन ऑफ वन और two base change the reading frame from point of insertion और डिलीशन। जैसे आप लोग देखें कि यहाँ पर अगर कोई एक बेस इंसर्ट हो जाए इनके बीच में, जैसे ये वाला यहाँ पर एक बेस अगर इंसर्ट हो जाए तो पॉइंट ऑफ इंसर्शन पे यहाँ पर वो फ्रेम जो है उसमें बदलाव आएगा, फ्रेम या तो आगे शिफ्ट होगी या पीछे शिफ्ट होगी। तो ये सबसे खतरनाक टाइप का पॉइंट म्यूटेशन होता है। तो इंसर्शन और डिलीशन ऑफ वन और two base change the reading frame from point of insertion, तो ये वाला जो है वो सही है। फिर point mutation involve change in single base, ये भी सही है, एनसीईआरटी लिख रखा है। फिर इंसर्शन और डिलीशन ऑफ थ्री और मल्टीपल बेस इंसर्ट और डिलीट वन और multiple codon, hence one or more multiple amino acid. देखिए इंसर्शन और डिलीशन ऑफ थ्री और मल्टीपल, यानी इसका मल्टीपल यानी तीन और जोड़ दो, तो इसका मतलब है अगर डीएनए में ये तीन आएंगे तो एमआरएनए में भी ऐसे तीन आएंगे, और एमआरएनए में अगर ऐसे तीन एक्स्ट्रा आएंगे तो हर कोडॉन से एक्स्ट्रा एमिनो एसिड आएगा, है ना। तो वही यहाँ पे समझाया जा रहा है कि इंसर्शन और डिलीशन ऑफ थ्री और मल्टीपल बेस इंसर्ट और डिलीट इन वन और मल्टीपल कोडॉन, ये देखो एमआरएनए में, और इसलिए मल्टीपल एमिनो एसिड भी प्रोटीन के अंदर आ जाएंगे। तो ये वाला भी इसके अंदर परफेक्ट है, मॉलिक्यूलर वाले चैप्टर के अंदर इसको भी एक्सप्लेन कर रखा है। फिर है कि classical example of mutation is haemophilia A, नहीं, सिकल सेल एनीमिया लिखा है एनसीईआरटी ने, तो इसका आंसर हो जाएगा 4। ठीक है। Select odd one with respect to mutagen. Mutagen के लिए देखना है कि जो उत्परिवर्तन जन है जो डीएनए के अंदर बदलाव लाते हैं उनके लिए गलत देखना है। तो पहले है कि they are chemical and physical factor that induce mutation, सही है। यूवी रेडिएशन can not, नहीं, यूवी रेडिएशन तो म्यूटेशन कोज कर सकती है, ये वाला गलत हो गया। तीसरा, mutagen may be of biological origin, सही है, वायरस कोज कर सकते हैं। Mutagen may be act directly on DNA and causing direct DNA damage, directly DNA पे कार्य करते हुए उसको डैमेज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके अंदर आंसर हो जाएगा second. In human genetics which one provide a strong tool to trace the inheritance of a specific trait, abnormality or disease? तो pedigree analysis, mutation studies, natural selection और आर्टिफिशियल सिलेक्शन। तो 82 जो क्वेश्चन है इसके अंदर ह्यूमन जेनेटिक्स की बात की गई है, उसमें एक ऐसा टूल पूछा है जो इनहेरिटेंस किसी स्पेसिफिक ट्रेट की या डिजीज की उसको डिटेक्ट करने के लिए यूज किया जाता है, तो वो हो जाएगा पेडिग्री एनालिसिस। एनसीईआरटी ने इसको लिख रखा है, ठीक है।
तो ये पेडिग्री से रिलेटेड क्वेश्चन अब आ गए हैं। तो 83 में देखें, which one is not a correct description for the symbol used in the human pedigree analysis. तो इसमें देखें कि अफेक्टेड इंडिविजुअल सही है, यहाँ पे मैटिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है सही है, सेक्स अनस्पेसिफाइड सही है, एनसीईआरटी ने लिखा है। फिर यहाँ पे देखें ऊपर जो होंगे वो पेरेंट्स होंगे और नीचे बच्चे होंगे, तो parent above and children below. लेकिन यहाँ पर देखें कि ये बर्थ का जो ऑर्डर वो लेफ्ट टू राइट होता है। यहाँ पे क्या लिखा है, birth in order of birth right to left नहीं, लेफ्ट टू राइट होगा ये, यानी ये जो होगा वो सबसे बड़ा होगा, ये एज में बड़ी होंगी और ये एज में छोटा होगा। मान लो इसकी साल, अगर इसकी एज 15 साल है तो इसकी 10 साल होगी, तो लेफ्ट टू राइट होगा, इसलिए आंसर हो जाएगा 4। ठीक है, ओके। तो यहाँ पर एक पेडिग्री चार्ट दे रखा है आपको। ये वाले जो क्वेश्चन है आपको पता है कि जो डिसऑर्डर होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, डोमिनेंट या रिसेसिव। अब वो डोमिनेंट या रिसेसिव डिसऑर्डर होते हैं, उनके जीन ऑटोसोम पे भी हो सकते हैं और एलोसोम पे भी हो सकते हैं। ऑटोसोम पर अगर कोई जीन वर्क कर रहा है और उससे प्रोटीन बन रही है और नॉर्मल फिनोटाइप है तो व्यक्ति के अंदर डिजीज नहीं होगी। लेकिन ऑटोसोम पर वो जीन अगर म्यूटेशन की वजह से काम नहीं कर पाए तो उसका प्रोडक्ट नहीं होगा, और प्रोडक्ट अगर नहीं बनेगा तो डिजीज हो जाएगी। इसका मतलब है कि ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज की अगर हम लोग बात करें, ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज की, तो इस दौरान व्यक्ति नॉर्मल होगा, इस दौरान हेटेरोजाइगस कैरियर होगा, और इस दौरान दोनों ही एलील वर्क नहीं करें तो डिजीज हो जाएगी। यानी ऑटोसोम वाला जो केस है रिसेसिव वाला, उसमें कैरियर होते हैं, मेल फीमेल दोनों में डिजीज होगी, है ना। और अगर पेरेंट जो है वो नॉर्मल है तो प्रोजेनी में डिजीज हो सकती है, या प्रोजेनी जो है वो नॉर्मल भी हो सकती है। और अगर ऑटोसोमल रिसेसिव में पेरेंट में दोनों में डिजीज है तो सारे बच्चों में डिजीज होगी। इसी तरीके से ऑटोसोमल डोमिनेंट की बात करें कि अगर ऑटोसोम पर कोई जीन वर्क नहीं कर रहा है, प्रोटीन नहीं बना रहा है, डिफेक्टिव, तो व्यक्ति नॉर्मल है। अगर वो डोमिनेंट हो गया और प्रोटीन बना दी और डिजीज उस प्रोटीन से डिजीज हो गई, इसका मतलब है वो ऑटोसोमल डोमिनेंट डिजीज है। और ऑटोसोमल डोमिनेंट डिजीज इस दौरान होगी, इस दौरान होगी, लेकिन इस दौरान ऑटोसोमल डोमिनेंट डिजीज नहीं होगी, वो नॉर्मल होगा। बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट सेक्स लिंक्ड के लिए भी है कि अगर जीन वर्क कर रहा है और डिजीज हो रही है तो सेक्स लिंक्ड डोमिनेंट है। अगर जीन वर्क जो है नहीं कर रहा है और तब डिजीज हो रही है तो वो सेक्स लिंक्ड रिसेसिव होता है। तो इसमें आप लोग देखें, हमें पहचानना है कि सबसे पहले साइटोप्लाज्मिक देखते हैं, तो उसमें मैटरनल इनहेरिटेंस में मदर में डिजीज होनी चाहिए, लेकिन नहीं, यानी मैटरनल नहीं है। वाई लिंक्ड देखते हैं उसके बाद में, वाई लिंक्ड में मेल में डिजीज नहीं है, इसका मतलब वाई लिंक्ड भी नहीं है। उसके बाद में हम लोग ऑटोसोम या एलोसोम को डोमिनेंट रिसेसिव के अकॉर्डिंग चेक करते हैं। तो इसमें देखिए कि अगर हम लोग ऑटोसोमल डोमिनेंट को चेक करें तो ऑटोसोमल डोमिनेंट डिजीज अगर होगी तो पेरेंट में किसी एक में डिजीज जरूर होगी, लेकिन यहाँ पर दोनों पेरेंट नॉर्मल है, यहाँ पर दोनों पेरेंट नॉर्मल है, और यहाँ पर भी देखिए दोनों पेरेंट नॉर्मल है और प्रोजेनी में डिजीज है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। डोमिनेंट डिजीज के अंदर कम से कम एक पेरेंट में डिजीज जरूर होगी, यानी डोमिनेंट तो यहाँ पे हम लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। फिर सेक्स लिंक्ड रिसेसिव, अब आप लोग देखिए कि सेक्स लिंक्ड रिसेसिव की अगर हम लोग बात करें, यानी एक्स एक्स और इस ये मदर मान लो हेटेरोजाइगस है, हीमोफीलिया का जीन इस पे है और इस पे हीमोफीलिया का जीन एक वाला इससे आ गया मदर से और एक फादर से, लेकिन फादर तो नॉर्मल है, फादर नॉर्मल और डॉटर में डिजीज है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब एक्स लिंक्ड रिसेसिव भी पॉसिबल नहीं है। फिर देखें एक्स लिंक्ड डोमिनेंट की अगर हम लोग बात करें तो एक्स लिंक्ड डोमिनेंट क्यों नहीं हो सकता, तो एक्स लिंक्ड डोमिनेंट की बात करें तो ये देखो कि इस सन के अंदर डिजीज है और कोई डोमिनेंट जीन एक्स क्रोमोसोम पे है, तो एक्स मदर से आया और मदर तो नॉर्मल है, यानी ये एक्स अगर इधर से आया है तो इसमें भी तो डिजीज होनी चाहिए थी, ये तो नॉर्मल है, इसका मतलब एक्स लिंक्ड डोमिनेंट भी नहीं है। फिर बच गया क्या, ऑटोसोमल रिसेसिव। जीनोटाइप लिख के समझा देता हूं। ऑटोसोमल रिसेसिव की बात करें यानी डिजीज यानी एक स्मॉल ए इधर से और एक स्मॉल ए इधर से, इन दोनों में डिजीज नहीं है, कैपिटल ए कैपिटल ए, ठीक है। अब आप लोग देखिए इनमें किसी में डिजीज नहीं, इसमें स्मॉल ए स्मॉल ए, तो ये हेटेरोजाइगस होगा, ये भी हेटेरोजाइगस, और ये होमोजाइगस डोमिनेंट भी हो सकते हैं और हेटेरोजाइगस भी, ठीक है ना। और ये वाला जो है हेटेरोजाइगस, और फिर ये डिजीज यानी स्मॉल ए स्मॉल ए, यानी ये दोनों ही क्या है, हेटेरोजाइगस। फिर यहाँ पे डिजीज, इनमें डिजीज नहीं हो सकता, ये कैपिटल ए कैपिटल ए हो, तो ये हो सकता है हेटेरोजाइगस। यानी यह यहाँ सब में जीनोटाइप के अकॉर्डिंग हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, ऑटोसोमल रिसेसिव, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा third. In the following human pedigree which one progeny is oldest, यानी सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी लेफ्ट टू राइट चेक करना है, यानी एज जो है वो सबसे बड़ी, यानी 4 वाली, यानी इसकी एज अगर 25 है, इसकी 20 होगी, इसकी 15 होगी और इसकी 10 साल होगी, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा 4। Okay, the genotype of mother and son, mother और सन का जीनोटाइप है, तो मदर का जीनोटाइप है IAIB और सन जो है उसका जीनोटाइप है IA small I, यानी यहाँ पर ब्लड ग्रुप है AP और यहाँ पर ब्लड ग्रुप है A। तो फादर का पूछा है, तो फादर, अब आप लोग देखें कि इस तरफ से जो है वो A आ गया, अब हमें फादर की तरफ से स्मॉल आई चाहिए, तो स्मॉल आई एक तो इस वजह से हो सकता है IA small I, एक इस वजह से हो सकता है आई बी स्मॉल आई, और एक ओ की वजह से हो सकता है स्मॉल I small आई। तो देखो कि इधर से आई ए ये वाली कंडीशन में ये स्मॉल आई आ गया, इधर से आई ए ये वाली कंडीशन, इधर से स्मॉल आई आ गया, इधर से आई ए ये वाली कंडीशन, इधर से स्मॉल आई आ गया। ए बी लेंगे, ए बी लेंगे तो फिर स्मॉल आई कहां से आएगा, यानी 3 तो फिनोटाइप होंगे और 3 जीनोटाइप। तो ये ऐसा ऑप्शन देखो, 3 जीनोटाइप और 3 फिनोटाइप, आंसर हो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, okay. If colour blind man marries a woman who is carrier for colour blindness, the proportion of son being colour blind. देखिए कलर ब्लाइंड मैन इसकी marriage a woman who is carrier, carrier है, ओके, तो यहाँ पर 2 गेमेट ये, इधर 2 गेमेट ये देखो X X capital C capital C और एक्स कैपिटल सी और एक्स वाई कैपिटल सी और मतलब सी और ये वाला वाई। अब देखें कि क्या पूछा है, if colour blind man, ये कलर ब्लाइंड मैन दो गेमेट बने और क्या है, वो is colour blind man where is a woman who is carrier for colour blindness, और वुमेन कैरियर है तो ये दो गेमेट ले लिए। Then the probability of their son being colour blind, केवल सन की बात हुई है तो 50% सन जो है वो कलर ब्लाइंड है और 50% जो वो नॉर्मल है, यानी 50% यानी 0.5 भी ले सकते हैं हम लोग, तो आंसर हो जाएगा second. Okay, select and incorrect match with respect to Mendelian disorder. Okay, myotonic dystrophy autosomal dominant होती है, मतलब अगर ऑटोसोम पर जीन है डोमिनेंट फॉर्म में, प्रोटीन बनी तो डिजीज हो जाएगी। फिर हीमोफीलिया सेक्स लिंक्ड रिसेसिव है, अगर एक्स क्रोमोसोम पर जीन वर्क नहीं कर रहा है, प्रोटीन नहीं बन रही है तो डिजीज होगी, ये भी सही है। फिनाइल कीटोन्यूरिया ऑटोसोमल रिसेसिव है, यानी ऑटोसोम पर जीन वर्क नहीं करेगा, प्रोटीन नहीं बनेगी, डिजीज होगी। और फिर एल्बिनिज्म ऑटोसोमल रिसेसिव होता है, डोमिनेंट नहीं होता, तो आंसर हो जाएगा आपका 4। Okay, in a random mating population Hardy Weinberg वाला है ना, the frequency of recessive allele यानी Q की वैल्यू दी है 0.4, then what will be the frequency of recessive phenotype, यानी आपको पता है कि एलील की फ्रीक्वेंसी Q है तो रिसेसिव फिनोटाइप की यानी Q का स्क्वायर कर दो, यानी 0.4 का स्क्वायर यानी 0.16 आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा थर्ड। ठीक है, फिर देखें Turner syndrome and Klinefelter syndrome can be easily studied by, तो ये भी एनसीईआरटी ने लास्ट के अंदर डिसऑर्डर में दिया है, उनके जो क्रोमोसोम है उनके कैरियोटाइप का एनालिसिस किया जाएगा, तो टर्नर सिंड्रोम में पता लग जाएगा ये वाली कंडीशन है, और क्लाइनफेल्टर में पता लग जाएगा कि ये वाली कंडीशन है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। ओके, तो ये अपना सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हो गया। मैंने पूरा प्रयास किया है कि जेनेटिक्स के सारे कॉन्सेप्ट जो हैं उनको अपने 90 क्वेश्चन के अंदर लपेटते हुए और कोई भी क्वेश्चन को रिपीट ना करते हुए जो है डिस्कशन किया जाए, और पूरी कोशिश की गई है NCERT based exam oriented paper रखने की, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों ने इसका काफ़ी बेनिफिट लिया है और मैंने पूरा एफर्ट लगाया है इसके सॉल्यूशन में भी, तो आप लोग इसका पूरा बेनिफिट उठाएं, ठीक है। तो अभी ये अपने जो है कंप्लीट हो गए कौन से 90 क्वेश्चन। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे आगे किसकी, इवोल्यूशन 91 से पूरे 180 तक, ठीक है।